हेलो बच्चों, क्या हाल है सबके? क्या हाल चाल है? Welcome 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 back, welcome back to the channel PW Foundation channel में आप सभी लोगों का स्वागत है बच्चों। Welcome back. क्यों लेट ओपी कर रहे हो, क्यों लेट ओपी कर रहे हो यार? ऑन टाइम हूँ, भागा दौड़ी मचा के आए, ऐसा मत कहो यार। क्या हाल है? साउंड क्लियर है कि नहीं? मैं साफ साफ दिख रही हूँ कि नहीं दिख रही हूँ? बेटा ज्यादा चैप्टर्स तो है नहीं, पाँच चैप्टर्स हैं। पहले बताओ, पहले ये बताओ कि क्या साउंड क्लियर है, वीडियो क्लियर आ रही है कि नहीं आ रही है, ये पहले बताइए कमेंट सेक्शन में। क्या हाल चाल है? कैसी चली लास्ट क्लास, कैसी रही History वाली क्लास? क्या क्या किसने किसने पढ़ी है भाई? कैसी रही है लास्ट क्लास? क्लियर है, चलो बढ़िया है। तो आज हम लोग क्या करने जा रहे हैं, आज Civics का पोर्शन कवर होगा बेटा। आपके ICSE batch में Civics में फाइव चैप्टर्स दिए हुए हैं, लेकिन फाइव चैप्टर्स क्या रिक्वायर करते हैं? कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी रिक्वायर करते हैं, ठीक है। तो वही पाँच चैप्टर्स लेके आई हूं आज आपके लिए। और बेटा मोस्ट प्रॉब्ली देखना इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जितने भी मैं करवाऊंगी एग्जाम में टकराने वाले हैं, ठीक है। तो बताओ, पहले बताओ कि बच्चे कमेंट सेक्शन में ये बताएं कि Civics कैसी लगती है, Civics एज अ सब्जेक्ट कैसा लगता है, पहले ये बताओ यार, कमेंट सेक्शन में मुझे ये जानना है। <clears throat> कैसी लगती है Civics? History Civics किसका फेवरेट सब्जेक्ट है ये बताओ यार। History Civics किसका फेवरेट सब्जेक्ट है बेटा, कमेंट सेक्शन में बताइए। <clears throat> बेकार, बोरिंग लगता है, अच्छा लगता है, बोरिंग, वाहियात लगता है, <laughs> बहुत अच्छा लगता है। अच्छा इजी है बोल रहे हैं बच्चे, इजी है बट we need revision, ठीक है। मैं सच बताऊं, मैं सच बताऊं यार, मतलब इसलिए नहीं कि मैं History Civics पढ़ाती हूँ तो मैं उसको पूरी तरह से बता दूं कि यार बेस्ट है, मैं झूठ नहीं बोलूंगी। देखो स्कूल टाइम में, स्कूल टाइम में अगर मेरे सबसे कम नंबर आए हैं तो वो History Civics में ही आए हैं। और आप बच्चों को यकीन नहीं होगा कि Civics में मेरे बहुत ही ज्यादा कम नंबर आते थे। पूछो क्यों? क्योंकि क्या है ना बेटा, एक माइंडसेट बन जाता है कि यार बोरिंग सब्जेक्ट है, बहुत ही बेकार है, ये क्या है। लेकिन एक्चुअल में क्या होता है ना, मैं आपको अपना लाइफ एक्सपीरियंस बताती हूँ। स्कूल में बोरिंग लगता था, बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया। हुआ क्या, क्लास ट्वेल्थ के बाद जब एंट्रेंस एग्जाम्स की तैयारी करी, जब कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी करी, तो पता ये चला कि ये जो सब्जेक्ट है ना बेटा, ये जो सब्जेक्ट है ये मैक्सिमम रिक्वायरमेंट होती है इसके, इससे मैक्सिमम क्वेश्चंस पूछे जाते हैं एग्जाम में। ये तो पता ही नहीं था क्योंकि स्कूल टाइम में तो पढ़ा ही नहीं, बिल्कुल नहीं पढ़ा, तो पूरा नए तरीके से पढ़ना पड़ा। तो इसका होता क्या है ना बेटा, होता ये है कि ये बाद में क्या वैल्यू होती है ना सब्जेक्ट की, ये बाद में पता चलता है। तो Civics में मेरे सबसे ज्यादा कम नंबर आते थे और Civics ही मेरा फेवरेट सब्जेक्ट बन गया, फेवरेट सब्जेक्ट बन गया तैयारी के बाद। Civics पोर्शन जो था ये मेरा फेवरेट बन गया क्योंकि इतना बढ़िया है। आपको अपनी कंट्री के बारे में, अपने गवर्नमेंट सेटअप के बारे में इतनी अच्छी अच्छी चीजें पता चलती है ना बेटा कि आपको उससे प्यार हो जाता है। एटलीस्ट मुझे तो हो गया, अभी नहीं तो आने वाली स्टेजेस में, क्योंकि बेटा आजकल क्या है ना, हर एक कॉलेज में, हर एक स्कूल, हर एक कॉलेज कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स का कल्चर इतना ज्यादा बढ़ गया है ना बेटा कि हो ना हो आपको कहीं ना कहीं तो इसको पढ़ना पड़ेगा ही पड़ेगा, चाहे खुशी से पढ़ो चाहे मजबूरी में पढ़ो, तो पढ़ना तो पड़ जाता है बेटा। तो Civics की वैल्यू क्या है ना, ये मुझे लेटर स्टेज पे पता चली, लेटर स्टेज पे ये पता चला। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो ये समझ लो बेटा, आने वाले टाइम में, ये तो इसरा मैम गारंटी ले रही है कि आने वाले टाइम में ना ये तुम सबसे ज्यादा सब्जेक्ट पढ़ने वाले हो तो वो यही सब्जेक्ट है। ये क्या है? Civics है। Political structure of your country, political structure of the government, किस तरह से कंट्री रूल करती है, किस तरह से जो पॉलिटिकल स्ट्रक्चर है उस तरह से किस तरह से लोगों को गवर्न किया जाता है उस पॉलिटिकल स्ट्रक्चर के थ्रू, ये सारी चीजें हम लोग Civics में पढ़ते हैं, ये सारी चीजें हम लोग पॉलिटिक्स में पढ़ते हैं। पॉलिटिकल साइंस जो सब्जेक्ट होता है ना उसमें भी यही सब पढ़ते हैं। अब जो बच्चे, जो बच्चे ये कमेंट सेक्शन में पूछ रहे हैं ना कि क्या सीबीएसई से, अ, सीबीएसई वाले पढ़ सकते हैं कि नहीं, बिल्कुल पढ़ सकते हो बेटा, बेसिक चीजें हैं इसमें भी। तो without any further ado lecture शुरू करते हैं और देखते हैं किस तरह से हम लोग कवर करते हैं इस सब्जेक्ट को, ठीक है। तो जैसा कि हम सब जानते हैं Civics 1 Shot है, कवर कर लेंगे आज, पांचों चैप्टर धुआं धुआं कर देंगे, ठीक है।
होने क्या वाला है, किस तरह से करेंगे, सेम अप्रोच रहेगा जैसा हमारा History का अप्रोच रहा है। All chapters summary, summary notes provide करूंगी, लेकिन इस बार, इस बार जो है ये डिटेल्ड नोट्स होंगे, ठीक है। These will be your detailed notes, ठीक है। थोड़ा डिटेल में हम लोग इसको पढ़ने वाले हैं। साथ ही साथ to the point explanations, exam oriented approach, इसमें मेरा हमेशा फोकस रहता है बेटा, मैं कभी भी डिविएट नहीं होती हूँ। उसके बाद important targeted topics and answer writing tips. पहला चैप्टर क्या है? What is the first chapter? पहला चैप्टर क्या है? The union parliament. क्या है? The union parliament. क्या जानते हो यूनियन पार्लियामेंट से? What do you understand by union parliament? क्या होता है पार्लियामेंट? अरे बुलडोजर तिवारी आ गया और कह रहा है, डिमांड कर रहा है कि तीन घंटे में खत्म कर देना। अरे गजब बेटा, कुछ नहीं बता सकती कितना टाइम लगेगा, कुछ नहीं बता सकती, ठीक है। शुरू करते हैं। देखो, union parliament the main legislative organ of our country, इतना समझ लेना। लेजिस्लेटिव ऑर्गन का मतलब क्या है? जो एक्ट्स पास करते, बिल्स पास करते हैं, एक्ट बनाते हैं, लॉ बनाते हैं, ठीक है। क्या क्या करते हैं? Law making organ is the legislature. Clear? चलो आगे बढ़ते हैं। अब इस चैप्टर को बेटा शुरू करने से पहले, इस चैप्टर को शुरू करने से पहले हम लोग एक कॉन्सेप्ट के बारे में जानेंगे। क्या कॉन्सेप्ट है वो? आइए इस कॉन्सेप्ट के बारे में जानें। इस कॉन्सेप्ट के बारे में पढ़ते हैं बेटा। क्या है ये कॉन्सेप्ट? क्या है ये concept? Federalism. What does federalism say? Federalism का मतलब क्या होता है? फेडरलिज्म का बेटा मतलब ये होता है the division of power, the division of power between the centre and the states. क्या होता है? Division of power between the centre and states, इसको कहते हैं हम लोग federalism. Federalism, federal structure. Clear? तो फेडरलिज्म को जानने के लिए आपको डेफिनेशन चाहिए है कि नहीं? पहले ये बताओ, डेफिनेशन चाहिए है कि नहीं? डेफिनेशन बता दो जल्दी से, पहले चाहिए है कि नहीं? फेडरलिज्म की definition, the powers When the powers of the government are constitutionally, constitutionally divided between, divided between the center and the states, it is known as federalism. ना सेंटर पावरफुल है और ना स्टेट पावरफुल है, ना सेंटर स्टेट के सबऑर्डिनेट है, ना स्टेट सेंटर के सबऑर्डिनेट है। दोनों पावर्स डिवाइडेड हैं, दोनों इक्वली काम करते हैं। Neither is subordinate, neither is subordinate, powers are divided, the powers are divided. समझ में आ रहा है कि नहीं? समझ में आ रहा है कि नहीं? जब पावर डिवाइडेड होती है, जब पावर डिवाइडेड होती है और जब कोई किसी के सबऑर्डिनेट नहीं होता है, वहां पे उस कंट्री में आप देखोगे वहां पे फेडरलिज्म फॉलो होता है। ना सेंटर गवर्नमेंट पावरफुल होती है, ना स्टेट गवर्नमेंट पावरफुल होती है। तो हमारे ने, हमारी कंट्री ने क्या अडॉप्ट किया? वी अडॉप्टेड फेडरलिज्म, ठीक है, वी अडॉप्टेड फेडरलिज्म। लेकिन एक बात समझ लेना, डिटेल में नहीं बता रही हूं, समझाने के पर्सपेक्टिव से बता रही हूं। हमारी कंट्री में क्या है ना, हमारी कंट्री में सेंटर जो है ना वो थोड़ा सा ज्यादा पावरफुल है, थोड़ा सा ज्यादा पावरफुल हमारा सेंटर है, ठीक है, इतना समझ के चलना। कोई किसी के सबऑर्डिनेट नहीं होता और पावर्स डिवाइडेड होती हैं। अब आओ, इंपॉर्टेंस क्या है, क्या जरूरत क्या पड़ी मैम फेडरल स्ट्रक्चर की, क्या जरूरत पड़ी? जरूरत इसलिए पड़ी कि यूनिटी और इंटीग्रिटी हमारी कंट्री की मेंटेन रहे। कैसे मेंटेन रहेगी? देखो हमारे पास कितने स्टेट्स हैं, पहले स्टेट्स बताओ फिर लिखूंगी। स्टेट्स यूटीज बताओ, स्टेट्स और यूटीज बताओ, कम ऑन, स्टेट्स और यूटीज बताइए। फेडरलिज्म समझ में नहीं आया बेटा? कुछ नहीं, इतना समझ लो, जब पावर डिवाइडेड होती है, किस चीज की पावर? रूल करने की पावर, स्टेट के पास अपनी पावर है, सेंटर उसमें इंटरफेयर नहीं करेगा, सेंटर की अपनी पावर है, स्टेट उसमें इंटरफेयर नहीं करेगा। उस कंट्री में मान लेना कि फेडरलिज्म फॉलो होता है। आगे बढ़ो, पहले ये बताओ कि कितनी 29 स्टेट्स हैं, 29 स्टेट्स हैं। बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया बेटा, गजब कर दिया।
28 states, there are 28 states and 8 union territories. 28 states and 8 union territories. कुछ नहीं पता है तुम लोगों को, कुछ नहीं पता है, ठीक है। 28 states and 8 union territories. Unity and integrity maintain रहे ताकि जो ये 28 स्टेट्स हैं, ये जो 8 यूनियन टेरिटरीज हैं, ये एक यूनियन फॉर्म करके रखें। India is what? India is a union of states. India क्या है? India is a union of states. State ये नहीं चाहे कि हमें अलग होना है, बंटवारा कर दो, नहीं हो सकता, ठीक है। इससे क्या होगा? यूनिटी और इंटीग्रिटी हमारी कंट्री की मेंटेन रहेगी, ठीक है। तो इसका कारण क्या है? यहाँ पे states, state should not separate. Clear? State should not separate from our country. Next, preventing fragmentation. Fragmentation का क्या मतलब है? फ्रैगमेंटेशन का मतलब यह है बेटा कि कोई कंट्री आए और हमारे ऊपर कैप्चर, जैसा हम लोगों ने देखा ब्रिटिशर्स के साथ, आते हैं कैप्चर कर लेते हैं, उससे क्या होता है, प्रिंसली स्टेट्स फॉर्म होने लगे। प्रिंसली स्टेट्स अपने इंडिविजुअल, चलो वो तो पहले से ही फॉर्म थे, लेकिन क्या होता है ना, सेपरेटिस्ट फोर्स कहा जाता है इनको, सेपरेटिस्ट फोर्स, जो, जो फोर्सेस दूसरी कंट्री से आती हैं और जो यूनिटी है हमारी कंट्री की वो बिगाड़ना चाहे, इसीलिए फेडरलिज्म होता है ताकि स्टेट्स के पास अपनी पावर हो, सेंटर के पास अपनी पावर हो, कोई भी सेपरेटिस्ट फोर्स आके हमारी यूनिटी और इंटीग्रिटी को डिस्टर्ब ना करे। क्लियर? क्लियर है कि नहीं? अब देखो next point, division of power. Division of power I think सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है बच्चों, अगर आप बात करो फेडरलिज्म में। कैसे स्टेट्स के पास अगर आप ये पावर ही नहीं दोगे कि आप ये लॉ बना लो, आप अपने स्टेट में अपने लोगों के लिए, मान के चलो यूपी के, यूपी स्टेट के जो लोग हैं, अगर उत्तर प्रदेश की सरकार उनके लिए स्कीम्स ना बना पाए, लॉ लेके ना आ पाए, अगर यूपी सरकार की अपनी खुद की पुलिस ना हो, तो आप देखो कि लोगों को गवर्न करने में कितनी ज्यादा डिफिकल्टी होगी। तो इसीलिए ये पावर दी गई है, फेडरलिज्म लेके आए हैं ताकि स्टेट्स के पास अपनी पावर हो, ये नहीं कि सेंटर अपनी पावर को इतना ज्यादा एक्सीड कर दे, सेंटर अपनी पावर को इतना ज्यादा एक्सीड कर दे कि स्टेट की अपने खुद को गवर्न करने की पावर ही खत्म हो जाए। क्या है ये? फेडरलिज्म का एसेंस है। एसेंस क्या है कि सेंटर इतनी ज्यादा अपनी पावर को एक्सीड कर जाए कि स्टेट की अपने खुद को गवर्न करने की पावर खत्म हो जाए। सेंटर को इतना पावरफुल हम नहीं होने देंगे। हमने एक बार ब्रिटिशर्स को सारी पावर दे दी है, अब हम नहीं दे सकते हैं। ये डर था, ये डर था हमारे, अ, कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स के अंदर कि हम अब ब्रिटिशर्स की तरह पावर किसी के हाथ में नहीं दे सकते, इसीलिए हम अपने स्टेट्स को भी पावर देंगे, हम सेंटर को भी पावर देंगे बराबरी से। क्लियर है?
चलो बिल्कुल है सिलेबस में। तुम लोग बहुत बात करते हो और पढ़ाई कम करते हो। फेडरलिज्म, फेडरलिज्म सबसे पहला पॉइंट है, फेडरलिज्म तो सबसे पहला पॉइंट है जो पूछा जाएगा और एग्जाम में भी आएगा। जो नॉट इन सिलेबस कह रहे हैं ना, वो सबसे पहले फेडरलिज्म वाला सवाल छोड़ेंगे और जो सबसे ज्यादा स्कोरिंग है। हद कर दी तुम लोगों ने यार, नॉट इन सिलेबस लो। तुम लोग ऐसा करो, तुम लोग icse में पहले अपना अपना जो, जो तुम लोग का अपना अलग अलग सिलेबस है ना, वो तुम, तुम लोग icse वालों को व्हाट्सएप कर दो या इंस्टा पे भेज दो कि भाई मेरा ये सिलेबस है, इसी से क्वेश्चन पेपर बनाना। ये नहीं पूछेगा तो क्या पूछेगा? तुम्हें पता ही नहीं तुम्हारे गवर्नमेंट का स्ट्रक्चर क्या है तुम्हारी कंट्री में, तो तुम क्या जानोगे बताओ। हद है यार, कुछ नहीं आता। ठीक है, आनंद ने ठीक बोला था भाई, 28 स्टेट हैं और 8 यूटीज हैं। ठीक है, चलो आगे बढ़े। डिवीजन ऑफ पावर समझ में आ गया? तो डिवीजन ऑफ पावर की कितनी लिस्ट हैं, पावर किस तरह से डिवाइडेड है, पावर किस तरह से डिवाइडेड है बताओ। डिवीजन ऑफ पावर जिसको प-, जिसको जो कह रहा है कि सिलेबस में नहीं है, बताओ क्या है, कैसे होता है division of power? Division of power, law making power भी डिवाइडेड है, लॉ मेकिंग पावर भी डिवाइडेड है। एडमिनिस्ट्रेटिव पावर्स मतलब क्या है? देखो, लॉ मेकिंग पावर, जितना भी लॉ बनाना है यूपी गवर्नमेंट अपनी बनाए, आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट अपनी बनाए, महाराष्ट्र गवर्नमेंट अपनी बनाए, और वो लॉ आपके स्टेट में वैलिड होगा। और एडमिनिस्ट्रेटिव पावर्स, पुलिस, पुलिस की पावर, कर्मचारियों की पावर, उस, उस स्टेट के पास ये सारी पावर्स होती हैं। आगे बढ़ो, बाय कैमरल लेजिस्लेचर, हमारी कंट्री में क्या है? बाय कैमरल लेजिस्लेचर है। और क्या दो डिविजन्स हैं बाय कैमरल लेजिस्लेचर? दो क्या बाय कैमरल लेजिस्लेचर्स हैं बताइए? Lok Sabha, Lok Sabha and Rajya Sabha, clear? Lok Sabha and Rajya Sabha. Bicameral legislature का मतलब क्या होता है? जहां पे दो मतलब डिवीजन हो जाए अगर लेजिस्लेचर में, लोकसभा है सॉरी और राज्यसभा है, ठीक है। साथ ही साथ एडिक्वेट फाइनेंशियल रिसोर्सेज, जहां पे दोनों state as well as centre के पास एडिक्वेट फाइनेंशियल रिसोर्सेज हो अपनी अपनी यूनिट्स को गवर्न करने के लिए, ठीक है। क्लियर हो गया? चलो आगे बढ़ते हैं। अब आ जाओ बेटा यूनियन पार्लियामेंट पे। ये क्या है? ये थियोरेटिकल एस्पेक्ट हो गया आपका, पूरा पूरा बेटा फैक्चुअल, पूरा पूरा फैक्चुअल है ये, ठीक है। अब इसमें क्या है, इसमें समझने की चीजें आ जाती हैं। अब सबसे पहले ये बताओ, सबसे पहले तो ये बताओ कि यूनियन पार्लियामेंट को आप किस तरह से डिवाइड करोगे। यूनियन पार्लियामेंट को हमेशा ये समझ लेना कि तुम्हें क्या लगता है यूनियन पार्लियामेंट में सिर्फ लोकसभा और राज्यसभा होता है, क्या ये सच है? कितने यूनिट्स हैं यूनियन पार्लियामेंट को, कौन-कौन सी, अ, चीजें हैं जो कंप्राइज करती हैं, ये बताओ क्या-क्या आ जाता है यूनियन पार्लियामेंट में।
बता दो जल्दी से पहले क्या क्या आता है यूनियन पार्लियामेंट में, बिना किताब में देखे बताना, बिना किताब में देखे बताना, मैं तो बता रही हूं। देखो सबसे ऊपर क्या होता है, सबसे ऊपर क्या मिलेगा आपको? सबसे ऊपर मिलेगा आपको प्रेसिडेंट। सबसे ऊपर क्या मिलेगा आपको? प्रेसिडेंट। उसके बाद, उसके बाद नहीं, हाँ ये सही बताया अंकित ने, सही बताया, ठीक है। उसके बाद आपको क्या मिलेगा? उसके बाद आपको मिलेगा Lok Sabha, that is the lower house, and the Rajya Sabha, and the Rajya Sabha, this is that, that is the upper house of the, of the parliament. इतनी बात क्लियर हुई? ये डिवीजन है, ये डिवीजन है, ठीक है, क्लियर हो गया। तो प्रेसिडेंट हेड होगा पार्लियामेंट में, president will be the head and it will be divided in the Lok Sabha and the Rajya Sabha, which is the upper house and the lower house of the parliament. आगे बढ़ते हैं। अब देखो, अभी हमने समझ लिया कि प्रेसिडेंट जो है वो हेड करेगा, प्रेसिडेंट हेड पे हो गया। अब यहाँ पे एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेचर दोनों का हेड है। पार्लियामेंट का तो हम लोगों ने देख लिया, इसको हम लोग आगे देखेंगे। अभी हम लोग स्पेसिफिकली पार्लियामेंट से डील करेंगे। तो यहाँ पे क्योंकि प्रेसिडेंट हेड होता है तो लोकसभा और राज्यसभा दोनों प्रेसिडेंट के अंडर ही आते हैं। अब यहाँ पे डिवीजन बता दिया है, ये हम लोग बेटा डिटेल में करने वाले हैं। लोकसभा राज्यसभा मेंबर्स बता दिए हैं कहाँ से इलेक्ट होंगे। ये चार्ट मैंने आप लोगों के लिए स्पेसिफिकली लिखा है, मेंशन किया है ताकि आप लोग रिवीजन कर सको। राज्यसभा 250 members, 12 nominated by the president, not more than 238 representatives of the states and the UTs. आगे बढ़े, आ जाओ। अब आ जाते हैं लोकसभा में डिटेल में। अब बता दो, रुक जाएं, रुक जाएं, नहीं है सिलेबस में, बता दो लोकसभा भी ना पढ़ाऊं, बता दे, बता दो बेटा लोकसभा भी ना पढ़ाऊं। क्या कहा जाता है लोकसभा को? It is the lower house, lower house of the parliament, lower house of the parliament. और क्या कहा जाता है? It is the house, house of the people, people's representatives, people's representatives. अभी सवाल पूछूंगी, जो बोल रहा है ना कि ये चीज सिलेबस में नहीं है मैम, ये सिलेबस में नहीं है, तुम लोगों से सवाल पूछूंगी और अगर जवाब नहीं दे पाए तब तुम लोग देखना, घर तक आ जाऊंगी, घर तक आ जाऊंगी तुम लोगों के।
अब बताओ यहाँ पे क्या होता है बेटा? यहाँ पे बेटा डायरेक्टली इलेक्टेड मेंबर्स होते हैं। यहाँ पे जो बैठने वाले लोकसभा में जो बैठते हैं सदस्य, वो डायरेक्टली इलेक्टेड होते हैं बाय द पीपल। लिखो directly elected by the, directly elected by the people. ठीक है, क्या समझा हम लोगों ने? प्रेसिडेंट हेड कर रहा है, जहाँ पे अब हम लोग लोकसभा पे आ गए, इस पे आए हैं। ठीक है, लोकसभा आ जाओ आगे। टर्म, अब टर्म बताओ बेटा, सवाल बताओ जल्दी से, टर्म कितना होता है लोकसभा का? What is the term of Lok Sabha और कहाँ पे मेंशन्ड है? क्या ये रूल्स में है, क्या ये कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन्ड है, क्या लोकसभा के लिए कोई और लॉ बना है? It is specifically mentioned in the constitution, it is mentioned in the constitution. ठीक है, और टर्म क्या होगा बच्चों? टर्म होगा फाइव इयर्स का। फाइव इयर्स का टर्म होता है लोकसभा का। करेंटली कौन सी लोकसभा है? करेंटली कौन सी लोकसभा है? बिना गूगल करिए बताना, कौन सी लोकसभा चल रही है? कौन सी लोकसभा चल रही है बेटा? कौन सी लोकसभा चल रही है? Currently it is the seventeenth Lok Sabha, seventeenth Lok Sabha चल रही है करेंटली। ठीक है, लिख सकते हो एग्जाम में, याद रखना। करेंटली सेवनटीन्थ लोकसभा चल रही है और पांच साल के लिए ये फॉर्म करी जाती है। Very good, very good, very good, जो जो बता रहे हैं ना, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। ठीक है, एक तो ये बात हो गई। अब एक सवाल का जवाब दो, क्या लोकसभा को डिसॉल्व किया जाता है? क्या लोकसभा को डिसॉल्व किया जा सकता है? क्या लोकसभा को बेटा डिसॉल्व कर, किया जा सकता है? Is it possible to dissolve the Lok Sabha? बिल्कुल किया जा सकता है, लेकिन ये कौन कर सकता है? ये कौन कर सकता है? डिसोल्यूशन लोकसभा का कौन कर सकता है? It can be done, can be done only by the, only by the president. Okay, it can only be done by the president. No no no, वाह, करा जा सकता है बेटा, करा जा सकता है, आप कंफ्यूज हो रहे हो। इट कैन बी डन, बिल्कुल किया जा सकता है। ठीक है, और बेसिकली ये आप समझ लो, ये आप समझ लो होता यूजुअली कब है, ये प्रोक्लेमेशन, प्रोक्लेमेशन ऑफ इमरजेंसी के टाइम पे होता है। प्रोक्लेमेशन ऑफ इमरजेंसी के टाइम पे यूजुअली ये होता है। क्या समझे? पांच साल के लिए फॉर्म होती है लोकसभा, करेंटली सत्तर सेवनटीन्थ चल रही है, प्रेसिडेंट ही डिसॉल्व कर सकता है, और ये यूजुअली होता है जब आपकी प्रोक्लेमेशन ऑफ इमरजेंसी होती है। क्लियर हो गया इतनी बात? क्लियर हो गई इतनी बात बच्चों? इतनी बात क्लियर है? थम्स अप दो पहले, थम्स अप दो। First I want a thumbs up अगर समझ में आ गया है।
सबसे पहले तो बच्चों थम्स अप दो, ठीक है। सब बताऊंगी, नो कॉन्फिडेंस मोशन, सारी चीजें, सारी चीजें हम लोग कवर करेंगे बेटा, सब कुछ कवर होने वाला है। इतना समझ में आ गया? चलो आगे बढ़ते हैं। Very good, very good, very good. अब देखो कॉम्पोजिशन, कितने मेंबर्स होते हैं, मैक्सिमम स्ट्रेंथ क्या है बच्चों, what is the maximum strength of Lok Sabha? Maximum strength की अगर हम लोग बात करें, इससे पहले मेरे बच्चे कहें कि मैम पेन की विड्थ कम कर लीजिए, मैंने पहले ही से कम कर ली, ठीक है। मैक्सिमम स्ट्रेंथ क्या है? Maximum strength is according to the constitution, according to the constitution 550। Very good, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। नॉट मोर देन 550 बेटा, नॉट मोर देन 550, ठीक है, नॉट मोर देन 550। और इसमें, इसमें भी बेटा बाइफर्केशन है, राइट, इसमें भी बाइफर्केशन है, याद रखना। सबसे पहले एग्जाम में क्या लिखोगे, मैक्सिमम स्ट्रेंथ कॉम्पोजिशन में maximum strength is 550 and not more than 530 members from the states. क्या? Not more than 530 members, not more than 530 members from the, from the states. इतनी बात क्लियर हो गई। 530 मेंबर्स से ज्यादा स्टेट से नहीं मिलेंगे आपको मेंबर्स लोकसभा में। और, और अगर बात करी जाए यूनियन टेरिटरीज की, if you talk about the union territories then not more than 20 members shall represent the union territories. क्या? Not more than, not more than 20 members from the, from the UTs. Clear? Clear हो गया? वेरी गुड, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, सही है, ठीक है। मैम आज का <laughs> मैम आज आपका मूड अच्छा नहीं है। नहीं नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है। बहुत बढ़िया है मूड, बहुत ही बढ़िया है मूड बेटा। अच्छा एक बात बताओ, मूड और अच्छा हो जाएगा, सही जवाब देना, लेकिन इन सब, इन सारे जो टॉपिक्स है ना, इनमें से मुझे सही जवाब चाहिए, ठीक है। अच्छा वाइट हैट कह रहा है I love you ma'am, my heart is beating if for you, please stop. पता नहीं क्या बोला है उसने, जो भी बोला है। ऐसे मत बोलो यार, ICSE इन सीबीएसई आउट, ऐसे क्यों बोल रहे हो यार, ऐसे क्यों बोल रहे हो यार।
<laughs> ऐसे नहीं बोलते हैं। नहीं नहीं यार, मूड ठीक है बेटा। अच्छा सवाल का जवाब दो। हाँ सवाल का जवाब ये दो कि लोकसभा में सबसे ज्यादा मेंबर्स कौन से स्टेट से होते हैं, बताओ। सबसे ज्यादा मेंबर्स बच्चों कौन से स्टेट से होते हैं, ये बताओ पहले तुम। सबसे पहले तो ये जवाब दो। अच्छा और एक बात और बताना, दो यूटीज हैं जिनका मर्जर हुआ है, दो यूटीज हैं जिनका मर्जर हो गया है, मर्जर मिक्स हो गई हैं दोनों आपस में, बताओ कौन सी यूटीज हैं? बहुत बढ़िया, अरे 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 बहुत ही बढ़िया जवाब मिल गया भाई। UP, UP is the state जिसमें से मैक्सिमम आप मेंबर्स पाओगे, मैक्सिमम मेंबर्स पाओगे लोकसभा में यूपी। और याद रखना बेटा, दामन एंड दीव और दादर एंड नगर हवेली, इन दोनों का हो गया है मर्जर 26 जनवरी 2020, ठीक है, 26 जनवरी 2020 किसका हुआ है? Dadra and Nagar Haveli and Daman and Diu, remember it, Dadra and Nagar Haveli plus Daman and Diu, इनका हो गया मर्जर। इसीलिए तो आप देखोगे ना चेंज हुआ यूटीज में, क्लियर है कि नहीं? वेरी गुड। यूपी जो है मैक्सिमम, मैक्सिमम मेंबर्स आपको यूपी से ही मिलेंगे इन द लोकसभा। एक बात इतनी क्लियर हो गई, क्या सिलेबस में नहीं है? अब मैं पता है, अब मैं ध्यान ही नहीं दूंगी बच्चों को जो बोल रहे हैं ये सिलेबस में नहीं है, ये ठीक है। मेरे प्यारे बच्चे जो ये कह रहे हैं ना कि मैम आप फोकस ही मत करो, सब है मैम आप जाने दो, वो सही बच्चे हैं। अब देखो 104th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 2020 in the provision nomination of Anglo Indians to the Lok Sabha, ये जो है ना ये अमेंडमेंट एक्ट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एंग्लो इंडियन से रिलेटेड जो अमेंडमेंट था वो एक सौ वन जीरो फोर्थ अमेंडमेंट था, ये याद रखना है, ये याद रखना है बच्चों। साथ ही साथ जो बेसिकली अगर आप देखोगे ना वेरियस स्टेट्स, स्टेट्स को जो सीट अलॉटमेंट होता है इन द लोकसभा, ये कैसे होता है? On the basis of population. एक ये बात याद रखना। तो ये दोनों चीजें जो हैं इनके साथ आपको मेंशन करनी है इस आंसर में, अगर लोकसभा से रिलेटेड आता है। आगे बढ़ो, अब आ जाओ बेटा क्वालिफिकेशन पे, बड़ा ही इंटरेस्टिंग। सभी को लोकसभा का मेंबर बनना होगा। हमारे वहां यहाँ पे जो बैठे हैं बच्चे, सभी को लोकसभा का मेंबर बनना होगा। लेकिन जो बच्चा यहाँ पे युगांडा का होगा ना, वो मेंबर नहीं बन पाएगा। जो बच्चा यहाँ पे युगांडा का होगा वो मेंबर नहीं बन पाएगा, क्योंकि यहाँ पे रिक्वायरमेंट क्या होती है? यहाँ पे रिक्वायरमेंट होती है कि आपको भारत का नागरिक होना पड़ेगा। बताओ किसका दोस्त जो है वो युगांडा को बिलोंग करता है? ठीक है, एज बता दो भाई, एज बता दो, एज बता दो। अच्छा कोई भी लोकसभा का मेंबर नहीं बन सकता है। वेरी सॉरी, वेरी सॉरी, <laughs> इस टाइम पे तो कोई भी नहीं बन सकता है। अच्छा, एक तो हो गया सिटीजन ऑफ इंडिया, एक हो गया आपका एज, एक ये इंपॉर्टेंट आपका क्वालिफिकेशन है कि आपको अपने स्टेट के इलेक्टोरल रोल्स में आपका नाम होना चाहिए, ठीक है। Name in the, name in the, in the electoral rolls बेटा, इलेक्टोरल, इलेक्टोरल रोल्स, ठीक है। एक तो ये बात हो गई, समझ में आ रहा है कि नहीं? अब देखो इलेक्टोरल रोल्स में नाम होना चाहिए। अब अपने दिमाग से सोचो, कॉमन सेंस, इसमें रटने की क्या बात है भाई। आप सिटीजन होगे तभी तो आपको लोकसभा का मेंबर बनाएँगे। आपको रिप्रेजेंटेटिव ऑफ पीपल क्यों बनाएँगे अगर आप सिटीजन ही नहीं हो? आप हमारे भारत के नागरिकों के लिए काम ही नहीं कर पाओगे। साथ ही साथ एज, एक स्पेसिफिक माइंड होना चाहिए ना कि आपको गवर्न करना है अगर सिटीजन्स को, तो इसीलिए 25 साल की एज रखिए क्वालिफिकेशन। साथ ही साथ अगर आपको इलेक्टोरल रोल्स में नाम ही नहीं होगा तो भाई इलेक्टोरल रोल्स का भी एक सिस्टम होता है, आप कोई क्रिमिनल एक्टिविटी में ना हो, आपके ऊपर कोई केस ना चल रहा हो, ठीक है, इसीलिए इलेक्टोरल रोल की क्वालिफिकेशन। अब क्या हो सकता है, अब आप इंसॉल्वेंट तो नहीं हो, कहीं आप इंसॉल्वेंट तो नहीं हो, है ना। एक ये बड़ी इंपॉर्टेंट, अ, क्वालिफिकेशन है, he should not be an insolvent, पैसा ही नहीं है, पैसा ही नहीं है। साथ ही साथ नॉट एन इंसॉल्वेंट, साथ ही साथ आपके ऊपर कहीं कोई क्रिमिनल एक्टिविटी का केस तो नहीं चल रहा है, कहीं कोई क्रिमिनल एक्टिविटी का केस तो नहीं चल रहा है, कहीं आप क्रिमिनल तो नहीं प्रोक्लेम्ड हो, ठीक है। He should not be, not be a criminal. क्या ये सच है, ये बताओ पहले, क्या ये सच है कि नहीं? <laughs> बिल्कुल सही, बिल्कुल सही बेटा, करेक्ट है, करेक्ट है, करेक्ट है, ठीक है। He should not be a criminal. साथ ही साथ कोई और ऑफिस ऑफ प्रॉफिट तो नहीं है। बढ़िया, आप मस्ती से कहीं के चेयरमैन बने हुए हैं सरकार में और आप मेंबर भी बनना चाह रहे हैं लोकसभा के, तो ये चेक करा जाएगा कि कहीं कोई ऑफिस ऑफ प्रॉफिट तो नहीं है, तभी आप बनोगे। और अगर बन गया कहीं, अगर कहीं बन गया तो वहाँ से माना जाएगा कि उसी टाइम आपकी पोस्ट जीरो हो गई, आपकी सीट वहाँ पे तुरंत ही वेकेट कर जाएगी, कोई ऑप्शन ऑप्शन नहीं मिलेगा। आपने क्यों, अ, मेंबर के लिए अप्लाई करा, why did you want to be a member जब आपकी ऑफिस ऑफ प्रॉफिट है? तो अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो फिर आपकी वाली सीट तुरंत ही वेकेट कर जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे क्या लिखोगे, no office of profit, नो ऑफिस ऑफ प्रॉफिट, कोई ऐसा ऑफिस नहीं आप होल्ड कर सकते हो जहां से आपको प्रॉफिट कमा रहे हो, ठीक है। साथ ही साथ, साथ ही साथ नॉट ऑफ अनसाउंड माइंड, ठीक है। अनसाउंड माइंड का बेटा जो डेफिनेशन है ना, अनसाउंड माइंड का डेफिनेशन बहुत वाइड है, ठीक है। एक तो बात ये हो गई कि सही चीज को समझने की, सही करने की क्षमता ही नहीं है, वो भी अनसाउंड माइंड की कैटेगरी में आ जाएगा। या अगर कोई पूरी तरह से इल है फिजिकली, मेंटली, वो सारी चीजें आपकी अनसाउंड माइंड की कैटेगरी में आ जाएंगी। क्लियर है? बहुत वाइड है अनसाउंड माइंड की डेफिनेशन जो है वो बहुत ही ज्यादा वाइड है। क्लियर है? अब देखो, अब इतना हम लोगों ने समझ लिया, क्वालिफिकेशन तक आ गए हैं to be the member of Lok Sabha. आ जाओ पार्लियामेंट्री प्रोसीजर्स पे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। क्या क्या पार्लियामेंट्री प्रोसीजर्स हैं, पहले मतलब समझो बच्चों, पहले मतलब समझना पार्लियामेंट्री प्रोसीजर का मतलब क्या होता है बेटा, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। पार्लियामेंट्री प्रोसीजर का मतलब ये होता है, ये हम लोग ने जान लिया भाई पार्लियामेंट को हेड करता है प्रेसिडेंट, लोकसभा होता है, राज्यसभा होता है। अब किस तरह से जो प्रोसीजर है पार्लियामेंट का वो चल रहा होता है, क्या वो मेथड्स हैं, क्या वो आइटम्स इंस्ट्रूमेंट्स हैं, क्या उनके तरीके हैं पार्लियामेंट में बैठे मेंबर्स के जिससे वो अपनी पार्लियामेंट की फंक्शनिंग को जारी करते हैं। देखो हम तुम्हें बताएं बेटा, Civics में जो वर्ड्स हैं ना उनके ऊपर मत जाना, क्योंकि मतलब उसका बड़ा ही आसान होगा, बहुत आसान मतलब होगा। तो बड़े-बड़े शब्द जो है ना उनको एक बार गूगल कर लिया करो और उसको अपनी लैंग्वेज में इंटरप्रेट करके अपना आंसर बना के लिख लिया करो, दो मिनट में समझ में आ जाएगा। ठीक है, इतना समझ में आया बेटा? थैंक यू बेटा, थैंक्स अ लॉट। ठीक है, तो पढ़ाई करो बेटा, पहले पढ़ाई करते हैं उसके बाद हम लोग बातें करेंगे। पहले पढ़ाई करते हैं, सबसे पहले पार्लियामेंट्री प्रोसीजर्स, सबसे पहले पार्लियामेंट का प्रोसेस कैसे गवर्न होता है, it is done through sessions. Sessions के थ्रू होता है। पार्लियामेंट में सेशंस ऑर्गेनाइज होते हैं बिल को डिस्कस करने के लिए, किसी स्कीम को डिस्कस करने के लिए, सरकार के ऊपर सवाल उठाने के लिए, या सरकार अपनी कोई स्कीम सामने रखेगी, सरकार कोई बहुत बड़ा अगर कोई मेजर चेंज हो गया कंट्री में, कोई मेजर इश्यू हो गया है, कोई इंटरनेशनल डिस्प्यूट हो गया है, कोई इंटरनेशनल पॉइंट ऑफ कंसर्न है, वो सब इन सेशंस में डिस्कस होता है। समझ में आया? कोरम, कितने मेंबर्स होने चाहिए हैं, कितने मेंबर्स होने चाहिए हैं, ये सारी चीजें हम लोग देखेंगे। इंटरपेलेशन क्या होता है, जीरो आवर क्या होता है, लेजिस्लेटिव प्रोसीजर्स क्या-क्या है पार्लियामेंट के, मोशंस, एडजर्नमेंट, नो कॉन्फिडेंस क्या होता है, और एडजर्नमेंट और प्रोरोगेशन बेटा ये तो होता है जो प्रेसिडेंट के द्वारा किया जाता है। एडजर्न करना है अगर पार्लियामेंट को, या अगर किसी भी हाउस को एडजर्न करना है या प्रोरोगेशन करना है, सस्पेंशन करना है उसका, ये करता है कौन? This is done by the president. आ जाओ, सबसे पहले सवाल, who shall summon, who shall summon the house, who shall summon the house? कौन करता है ये, कौन बुलाता है सेशन को? Who does do it? It is done by the president of India. It is done by the president, done by the president of India. Very important. क्या पॉइंट लिखोगे अगर सेशन में आएगा? पूछते हो ना मैम लिखें क्या, लिखो आप। प्रेसिडेंट करता है, ठीक है, प्रेसिडेंट करता है। और एक important point, each house, each house shall meet at least twice a year. जितनी बार तुम किताब खोलते हो ना उतनी बार तो कम से कम मिलेगा ही हाउस, ठीक है। ईच हाउस शुड मीट, क्या मिला? At least twice a year, at least <laughs> twice a year. जितनी बार किताबें खोलते हो ना तुम लोग, इतनी बार किताबें खोलते हो, इतनी बार प्रेसिडेंट, इतनी बार सेशन भी समन होता है। आया समझ में? ये समझ लो तुम। दो बार खोलता है, देखो बता दिया उसने, बता दिया संस्कार ने, दो बार खोलते हैं हम भी। <laughs> ठीक है। अच्छा ये जो है, और एक बात और, एक बात और सुनो, ये जब तुम किताब खोलते हो ना, किताब खोलने में छह महीने का तो फर्क होता ही है, उसी तरह यहाँ पे भी है, सिक्स मंथ्स, सिक्स मंथ्स का जो है गैप होना चाहिए मेरे प्यारे बच्चों की किताब खोलने में, गैप होना चाहिए। वही इसी में सेशंस में भी बेटा यही है सेम, तो टेंशन मत लेना, तुम्हारा साथी है, ठीक है। <clears throat> हाँ देखो देखो क्रिमिनल पे आ गया, मैंने <laughs> एक बार भी नहीं खोली, गजब बेइज्जती है जानवी, क्या बताएं बेटा, अब यही हालत ही है। अब क्या इंस्टाग्राम से फुर्सत मिल जाए, व्हाट्सएप से फुर्सत मिल जाए, पिक्चर्स क्लिक करने से फुर्सत मिल जाए, रील्स को शेयर करने से फुर्सत मिल जाए, तब ना पढ़ोगी यार, तब ना किताब खुलेगी। आ जाओ बेटा सेशन देखते हैं, मजाक कर रही हूँ, नहीं नहीं यार सीरियसली बहुत सारे बच्चे हैं जो द-, अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे बच्चे पढ़ ही तो रहे हैं यार, पढ़ ही तो रहे हैं, मजाक कर रही हूँ मैं, लेकिन, अ, जो है मजाक करती हूँ, झूठ भी बोलती हूँ, समझ लेना तुम लोग जो भी है। <laughs> सेशंस देखो बच्चों, सेशंस देखो, कितने सेशंस होते हैं, कितने सेशंस होते हैं ये बता दो। अच्छा कमेंट सेक्शन में पढ़ते हो तो बता दो सेशंस कितने होते हैं बच्चों। सबसे पहला सेशन बता देना, टेक्स्ट क्लियर है कि नहीं। बजट सेशन, मॉनसून सेशन और विंटर सेशन, ठीक है।
ये तीन सेशंस हो गए आपके। तो क्या समझे सेशन से ये बताओ। सेशन अभी बेटा करेंगे, क्वेश्चन आवर भी करेंगे बेटा, क्वेश्चन आवर भी करेंगे, डोंट वरी, ठीक है। तो ये तीन सेशंस हो गए, क्लियर हो गया ना सेशंस बेटा? तीन सेशंस हो गए, बजट सेशंस जिसमें बजट का डिस्कशन होता है, उसके बाद आपको मानसून सेशन और फिर आपको नवंबर दिसंबर में होता है विंटर सेशन। आगे बढ़ो बेटा, आ जाओ बेटा। अब देखो कोरम, कितना कोरम होता है बेटा, कितना कोरम होना चाहिए ये बताइए। अच्छा पहले तो मतलब समझ लो, इसका मतलब क्या होता है। मतलब ये होता है बेटा, the minimum number of members, minimum number of members required to be present, to be present in the house, in the house, यही मेंटेन करता है कोरम। बिल्कुल सही, करेक्ट है। समझ में आई क्या होता है कोरम? आया समझ में बच्चों? तो मिनिमम नंबर ऑफ मेंबर्स मतलब अगर इससे कम हो गए मेंबर्स, इससे कम हो गए मेंबर्स तो मीटिंग नहीं हो पाएगी, सेशन नहीं हेल्ड हो पाएगा। और इससे एक, एक आपको, अ, एक मार्क्स का क्वेश्चन मिलेगा, एक मार्क्स का क्वेश्चन मिलेगा ही मिलेगा। ये समझ लो बच्चों, मैं जब बना रही थी लेक्चर तब भी मुझे समझ आ रहा था सेशंस में से एक सवाल आने वाला है, कोरम में से एक सवाल आने वाला है, आगे जो हम लोग करेंगे question hour, no confidence motion, सवाल आएगा ही आएगा, है कि नहीं ये बताओ? क्या प्रीवियसली पूछा गया है कि नहीं पूछा गया है? बिल्कुल। अच्छा एक बात बताओ, कमेंट सेक्शन में ये बताओ मुझे कि Civics का कितना पार्ट है, कितने मार्क्स का Civics पूछा जाता है, कितने मार्क्स का? थोड़ा ही डिफरेंस होता है History और Civics के मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन में थोड़ा ही डिफरेंस होता है। और Civics जिसने कर ली उसका परसेंटेज कहाँ पहुंच जाएगा? यूजुअली बच्चों को समझ नहीं आती है बेटा, Civics इजीली समझ में नहीं आती है, नहीं लिख पाता है। यहाँ पे मैं बता रही हूं आपको कि ये पॉइंट लिख देना, और अगर वो पॉइंट लिख दिया तो टीचर मार्क्स देने में मजबूर हो जाएगा। घुमाने फिराने की जरूरत ही क्या है जब मैं खड़े होकर बता रही हूँ। टीचर मजबूर हो जाएगा कि वो तुम्हें एक में एक दे दे, तीन में तीन दे दे, पांच में पांच दे दे और दस में नौ दे दे। समझ में आ रहा है? बिल्कुल। तो अब यहां पे सोच लो, अगर तुम तीस में से, अगर तुमने तीस में से सत्ताईस नंबर स्कोर कर लिए, अगर तुमने तीस में से फ्री फंड के, तुम हम सच बताएं बेटा, तुम ये वाला जो मेरा लेक्चर होगा ना, इसको तुम लोग रिवाइज भी करने के लिए एग्जाम से पहले एक दिन देख सकते हो, ठीक है। तो इसमें क्या होगा ना बेटा, आपके सारे जो कॉन्सेप्ट्स हैं वो ब्रश अप हो जाएंगे। अगर उस टाइम पे एग्जामिनेशन के टाइम पे कुछ अगर डेफिनेशन रटी भी नहीं होगी तो भी अपनी लैंग्वेज में लिख लोगे। क्लियर है?
हाँ, ठीक है, तो इसीलिए बेटा ये हो जाता है इंपॉर्टेंट बहुत ज्यादा, ठीक है, तो इसीलिए बेटा ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब आ जाओ, कितना होना चाहिए, कितना होना चाहिए, वन टेंथ, वन टेंथ नंबर या one tenth members, one tenth members should be present, should be present, ठीक है, they should be present to conduct the session of the house, ठीक है बेटा आनंद बेटा, ठीक है, it's great if you get the marks, अच्छे परसेंटेज लाओ, और क्या चाहिए है, और क्या चाहिए यार टीचर को आपकी, ठीक है। और यहाँ पे एक बात और याद रखना बेटा, यहाँ पे एक बात और याद रखना, मेन रोल जो कोरम के प्रोसेस में कि मेंटेन हो रहा है कि नहीं हो रहा है, यहाँ पे हो जाता है स्पीकर का। Speaker plays the main role in maintaining the quorum and in investigating कि भाई कोरम मेंटेन है कि नहीं है, सारे मेंबर्स प्रेजेंट हैं कि नहीं है। ये हो गई बात, क्लियर। आ जाओ आगे, अब आ जाओ बेटा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आवर पे। क्वेश्चन आवर में बेटा आपको ये समझना है कि लोकसभा में जो पहला आवर होता है, the first hour of every working day of Lok Sabha is the question hour. क्या होता है question hour? The first hour, it is the first hour, बस इतना समझ लो, the first hour of Lok Sabha, हर एक वर्किंग डे पे जो पहला आवर होता है, पहला घंटा जो होता है ना बेटा, पहला घंटा जो होता है वही होता है आपका क्वेश्चन आवर। और ये यूजुअली शुरू होता है बेटा, ये यूजुअली शुरू होता है मान के चलो ग्यारह बजे, जब तुम सो के उठते हो, जब तुम सो के उठते हो तब पार्लियामेंट में जो है लोकसभा में क्वेश्चन आवर चल रहा होता है। सोचो, करेक्ट है श्रेयस, करेक्ट। तो जब तुम सो के उठते हो तो क्वेश्चन आवर चल रहा होता है, और वहां पे क्या होता है, वहां पे गवर्नमेंट की जितनी पॉलिसीज हैं वो ओपन स्क्रूटनी में होती हैं। गवर्नमेंट पॉलिसीज ओपन स्क्रूटनी में होती हैं। ओपन स्क्रूटनी का मतलब क्या है? ओपन स्क्रूटनी का मतलब ये है बेटा कि जितने भी मेंबर्स वहां पे प्रेजेंट हैं वो जो सवाल उठाना चाहें गवर्नमेंट की उस पॉलिसी पे, उस स्कीम पे सवाल उठा सकते हैं। ये मेंबर्स के लिए ओपन होता है, उनकी राइट होती है, ठीक है, ये उनकी राइट होती है पब्लिक इंटरेस्ट में पूछना, ठीक है। और पब्लिक इंटरेस्ट में जो सवाल पूछा जाता है ना, जो पब्लिक इंटरेस्ट में पब्लिक इंटरेस्ट में जो सवाल पूछा जाता है उसको कहा जाता है बेटा इंटरपेलेशन। क्या कहा जाता है? इंटरपेलेशन। क्या कहा जाता है? जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं ये एज अ राइट पूछे जाते हैं कि क्या वो पब्लिक इंटरेस्ट के लिए हैं, क्या आपने अपने हित में काम किया है, इतने सारे फंड्स लगा दिए, क्या एक्चुअली पब्लिक को उससे कुछ बेनिफिट हुआ है। इसी को हम लोग कहते हैं बेटा, इसी को हम लोग कहते हैं इंटरपेलेशन, इसी को हम लोग कहते हैं इंटरपोलेशन। ठीक है, सारे क्वेश्चंस जो हैं वो क्वेश्चन आवर में पूछे जाते हैं। अब ये तीन डिवीजन है, पूरे आंसर को आप इसी स्लाइड में देख सकते हो। ये तीन आप देखोगे टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस है। कौन कौन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं? स्टार्ड क्वेश्चंस, अनस्टार्ड क्वेश्चंस और शॉर्ट नोटिस क्वेश्चंस। स्टार्ड क्वेश्चंस में क्या होता है, इसमें मिनिस्टर से ओरली क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इससे आंसर्स जनरल होते हैं और इससे ओरली आंसर्स पूछे जाते हैं। किसमें? स्टार्ट क्वेश्चंस में। ठीक है, ओरली आंसर्स पूछे जाते हैं। ठीक है, और इसमें क्या है, इसमें सप्लीमेंट्री क्वेश्चंस भी पूछ सकते हैं, ओरल होता है ये, इतना समझना, दिस इज ओरल। अनस्टार्ड क्वेश्चंस क्या होते हैं? अनस्टार्ड रिटन फॉर्म के क्वेश्चंस होते हैं। अनस्टार्ड क्वेश्चंस याद रखना, अनस्टार्ड क्वेश्चंस आर रिटन। और इसमें कोई सप्लीमेंट्री क्वेश्चन, सप्लीमेंट्री का मतलब क्या है, मान के चलो कोई सवाल मैंने मिनिस्टर से पूछा कि भाई आपकी ये स्कीम है और इससे कोई भी बेनिफिट हम लोगों को नहीं हुआ है, या इससे हम लोगों, या ये स्कीम फर्जी है और आपने कहा कि हमको इससे बेनिफिट मिलेगा, हम तो इसमें अप्लाई नहीं कर पा रहे हैं और हम पूरी तरह से क्वालिफाई कर रहे हैं इसमें अप्लाई करने के लिए। तो स्टार्ट क्वेश्चन आपने मान के चलो स्टार्ट क्वेश्चन पूछा, उसने ओरली जवाब दिया, तो उसमें आपको ऑप्शन मिलेगा सप्लीमेंट्री क्वेश्चन पूछने का, उनको काट के उसके बाद उसी स्कीम से रिलेटेड और सवाल पूछ सकते हो। ठीक है, लेकिन अगर आपने अनस्टार्ड क्वेश्चन पूछा और आपने रिटन फॉर्म में पूछा है तो वहां पे आप सप्लीमेंट्री क्वेश्चन नहीं पूछ सकते हो उस मेंबर से कि भाई क्यों नहीं हुआ ये। ठीक है, तो ये डिफरेंस हो गई। और आ गया आपका शॉर्ट नोटिस क्वेश्चंस, जिसमें बेटा अर्जेंट इंपॉर्टेंस के, यहाँ पे अर्जेंटली अगर कोई सवाल पूछना है आपको, अर्जेंटली अगर कोई सवाल पूछना है वो आपको शॉर्ट नोटिस क्वेश्चंस में उसका जवाब मिलेगा। क्लियर हो गया? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। ठीक है, क्लियर हो गया। आ जाओ आगे, आ जाओ जीरो आवर पे आ जाओ बेटा। जीरो आवर में बेटा दो ही पॉइंट हैं जो आपको याद रखने हैं। एक तो ये हो गया कि ये क्वेश्चन आवर के बाद शुरू होता है, begins after, after question hour. और दूसरी बात, यूजुअली, यूजुअली ये बेटा होता है बारह बजे। ठीक है, 12 पीएम पे ये बेसिकली शुरू होता है, ठीक है। 12 ओ क्लॉक में शुरुआत होती है इसकी, और जितने भी क्वेश्चन है ना इसमें कोई प्रायर परमिशन की जरूरत नहीं होती है, ठीक है। क्वेश्चन इसमें आपके जीरो आवर में कोई प्रायर, अ, परमिशन की जरूरत नहीं होती है। और बेसिकली यही दो इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं, ये बिगिंस आफ्टर क्वेश्चन आवर और 12 ओ क्लॉक, ठीक है, 12 ओ क्लॉक या 12 नून लिख लो, 12 ओ क्लॉक, क्लियर। आगे बढ़ते हैं, अब आ जाओ मोशंस पे, बहुत इंपॉर्टेंट है। अच्छा पहले तो ये समझो मोशन होता क्या है, मोशन का मतलब क्या होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा। ये एक फॉर्मल प्रपोजल होता है, ठीक है। मोशन क्या होता है, it is a formal proposal made by, made by the members. Members ये प्रपोजल करते हैं किसी भी मैटर पे। अगर कोई, अगर कोई मोशन पास करते हैं तो किसी मैटर पे ये लोग पर्टिकुलर मैटर पब्लिक इंपॉर्टेंस का है ना, उस पे ये सरकार का अटेंशन लाना चाहते हैं तो उस पे मोशन पास करते हैं कि भाई उस पे डिस्कशन हो, ठीक है। इजी लैंग्वेज में समझो, देखो उसको मोशन क्या होता है, कोई मोशन पास होता है, वो वाला मोशन नहीं, वॉशरूम वाला मोशन, ये पार्लियामेंट वाला मोशन है, ठीक है। तो इसमें होता क्या है, यहाँ पे बेटा कोई पब्लिक इंपॉर्टेंस का क्वेश्चन है, ठीक है, पब्लिक इंपॉर्टेंस का क्वेश्चन है, और यहाँ पे इतना समझ लो बेटा बस कि सरकार का अटेंशन ड्रॉ करना है, सरकार को थोड़ा एक्टिव करना है बेटा उस पॉइंट पे, तो उस पे मोशन पास करता है, कोई मेंबर को करना है तो वो उस पे मोशन पास करता है। क्लियर है? अब यहाँ पे इतना समझ में आ गया ना कि सरकार को एक्टिव करने के लिए होता है। अब आ जाओ एडजर्नमेंट मोशन पे। एडजर्नमेंट मोशन क्या होता है, ये ये एडजर्नमेंट मोशन क्या होता है बेटा? एडजर्नमेंट मोशन होता है कि कोई अर्जेंट इंपॉर्टेंस का मैटर है, अर्जेंट इंपॉर्टेंस का कोई मैटर है जिसमें बहुत तेजी में जवाब चाहिए इनको, तुरंत ही तुरंत जवाब दे दो, बस तुरंत ही तुरंत जवाब दे दो, बोर्ड में कोई बताने नहीं वाला। इंग्लिश का 1 Shot कल से मांगा जा रहा है। It is a formal proposal made by a member, correct है, करेक्ट है, करेक्ट है, ठीक है। अरे बुलडोजर कितनी स्पीड में चलूं? बुलडोजर मैं तुम्हारी स्पीड से चल रही हूँ, कितनी स्पीड में चलूं? छोड़ दूं सब? तुम्हें समझ में तुम्हारा सब तैयार है, मेरे बाकी बच्चों का थोड़ा ना तैयार है। मैं तो रिवीजन करवाऊंगी ना, कितनी स्पीड में चलूं ये बताओ। आ जाऊं सबसे लास्ट, लास्ट स्लाइड पे आ जाऊं? क्या बात करते हो यार तुम भी यार। बुलडोजर ट्रैक्टर कहाँ है तुम्हारा ये बताओ पहले, ट्रैक्टर कहाँ है?
ठीक है। अब देखो यहाँ पे अर्जेंट इंपॉर्टेंस का मैटर देखते हैं, और मतलब ऐसा एडजर्नमेंट मोशन के थ्रू ये पब्लिक इंपॉर्टेंस का कोई ऐसा मैटर सामने लाना चाहते हैं और कै-, और वहां पे हाउस से कहते हैं कि बाकी सारे मोशंस को रोक दीजिए, पहले आप ये मैटर हम लोग देखेंगे, ठीक है। अर्जेंट इंपॉर्टेंस का मैटर होता है कोई बहुत गंभीर मैटर। अब इसके एग्जाम्पल्स देख लो, कोई नेचुरल कलामिटी हो गई, any natural calamity, natural calamity हो गई बेटा, या किसी भी पर्सन की, कोई रिनाउंड पर्सन है, किसी की डेथ हो गई, ठीक है, डेथ हो गई अननेचुरल सर्कमस्टांसेस पे, अननेचुरल, अननेचुरल सर्कमस्टांस में किसी की डेथ हो गई, नेचुरल कलामिटी अराइज हो गई, ठीक है। साथ ही साथ कोई डकैती हो गई, कोई बहुत बड़ी डकैती, बिग डकैती, तो ये सारे क्या मैटर्स हैं, ये इसके एग्जाम्पल्स हैं। अब ये सब ना लिखना एग्जाम में, बस जल्दी करा दीजिए मैम, सब एग्जाम्पल्स हैं इसके, इसको मेंशन करना है, ठीक है। देखो पारुल यादव क्या कह रही है, ये देखो पारुल यादव क्या कह रही है, देखो पारुल यादव, पारुल इज सेइंग कि मैम फिर से पढ़ाना स्टार्ट करिए, फिर से शुरू करने के लिए कह रही है। बताओ अब, बताओ तुम क्या किया जाए, मार दिया जाए या छोड़ दिया जाए? अब इसमें क्या होता है, जितने भी मैटर्स हैं उनको आप ले असाइड करिए, याद रखना बेटा, इसीलिए लिख रही हूँ, एंड इस मैटर को जल्दी से आप उठाइए, ठीक है, क्लियर है? ऋषित कहाँ मैं इग्नोर कर रही हूँ, क्या, क्या इग्नोर, क्या इग्नोर कर रही हूँ? <laughs> क्या इग्नोर कर रही हूँ बताओ, सवाल पूछो ना मुझसे। <laughs> अरे नहीं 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 यार, अरे नहीं, हाँ बेटा सीबीएसई वाले बिल्कुल कर सकते हैं इसको, बिल्कुल कर सकते हैं। नहीं बेटा देखो, मैंने ज़्यादा अभी तक नहीं कराया है, मैंने अभी तक ज़्यादा नहीं कराया है। हम लोग यूनियन पार्लियामेंट पढ़ रहे हैं और यूनियन पार्लियामेंट में हम लोग एडजर्नमेंट मोशन पढ़ रहे हैं, ठीक है, एडजर्नमेंट मोशन पढ़ रहे हैं। बढ़िया है जकी, वेरी नाइस। जकी का भाई अटेंडेंस मार्क हो गया है, Zaki is present, Zaki present है। ऑर्डिनेंस भी कवर करेंगे बेटा, हम लोग ऑर्डिनेंस भी कवर करने वाले हैं। <laughs> नहीं नहीं बेटा, Chemistry का भी 1 Shot आएगा, अभी तक बहुत सारे वन शॉट्स हो गए हैं, Geography कवर हो गया है, Economics, History कवर हो गया है, आपका Physics कवर हो गया है, बहुत ही। हाँ बताओ, तुम लोग सवाल तो पूछो। Thank you बेटा, थैंक यू सो मच। <laughs> कोरम बेटा one tenth, one tenth of the members should be present to conduct a session. उसको हम लोग क्या कहते हैं? कोरम कहते हैं। कुछ नहीं आता बेटा, आ जाएगा। आप, आप करोगे, पढ़ाई करोगे, ध्यान दोगे तो आ जाएगा, बिल्कुल कर सकते हो। एडजर्नमेंट मोशन ही तो कर रहे हैं बेटा, एडजर्नमेंट मोशन ही तो कर रहे हैं। वेरी नाइस, बहुत बढ़िया। क्या सिलेबस में नहीं है? सब सिलेबस में है। Unitary government, unitary form of government बेटा, यूनिटरी तो स्पेसिफिकली मैंने नहीं मेंशन किया इसीलिए कि क्या वो फीचर्स हैं जो यूनिटरी फॉर्म के हैं जो हमारी कंट्री में हैं। अब ये, अब सोचो जब मैं फेडरलिज्म पढ़ा रही हूँ तो बच्चे कह रहे हैं कि सिलेबस में नहीं है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। सैयद, डार्क, आकाश, सोनू, अभिषेक, सचिन, सामिया, नवदीप, समर्थ, बहुत बढ़िया। <laughs> सब कवर करेंगे बेटा, सब कवर करेंगे, ठीक है। आप लोगों की इजाजत हो तो मैं आगे बढ़ूं। सब कवर करेंगे बेटा। बेटा जीरो आवर, ये देखो जीरो आवर क्वेश्चन आवर के बाद शुरू होता है, यूजुअली एट ट्वेल्व ओ क्लॉक, ठीक है। टेंशन नॉट, कोई टेंशन नहीं लेनी है। <laughs> सब्जेक्ट कौन सा है तुम लोग का फेवरेट, ये बताओ कौन सा फेवरेट सब्जेक्ट है? Siddhi, Nancy, Janvi, Sujeet, Meenakshi, Sakshi, hello hello hello, Irshad, hi, Khushi, Bugatti, अरे बाप रे, आयुष, आयुष, आयुष ने कहा मैम दो बार आयुष बोलो, आयुष, आयुष। कहाँ ये जो बच्चे बोल रहे हैं ना इग्नोरिंग, ये तुम लोग स्पैम कर रहे हो मुझे, मैं इग्नोर नहीं कर रही हूँ, इतनी देर से चैट पढ़ रही हूँ। मोहम्मद अजबार, आराध्य, प्रणव, नाइन्टी परसेंट लेके आओगे, बहुत बढ़िया। खुशी का ठिकाना, लड्डू भी खिला, खिलाना मुझे लाके। मैथ्स, मैथ्स फेवरेट है, very good. Geography, physics, history, very nice. Hello hello Jannat, no issues, no issues बेटा, नो इश्यूज, आप कंटिन्यू कर सकते हो। आ, maths, bio, awesome awesome, maths बहुत फेवरेट है, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। हेलो हेलो बेटा, hi Adnan, Saumya, hello. Computer favourite है, बहुत बढ़िया। अच्छा क्या ऑप्शन है बेटा आप लोगों के पास अभी ऑप्ट करने का? class 10th में क्या सीन चल रहा है? ICSE में बहुत सारे चेंजेस हो गए हैं ना, बहुत सारे। जब हम लोगों ने किया था अपना class 10th, मेरा पास आउट class ट्वेल्थ मेरा दो हज़ार बारह में है, तो दो हज़ार दस में मैंने दिया हुआ है class 10th। तो उसमें उस टाइम पे बेटा क्या होता था ना, ये दो सेमेस्टर्स जो होते हैं ना, सेशंस, ये नहीं होते थे, एक ही बार होता था, एनुअल एग्जाम्स होते थे, बाकी हाफ ईयरलीज हुआ करते थे। तो अब तो बहुत सारी चीज़ें हो गई हैं।
बहुत सारी चीजें हो गई बेटा। Civics इजी, इजी वे में होगा, ये डेफिनेटली है, इजी वे में होगा। जब तुम ये वाला लेक्चर जो है टू एक्स में करके देखोगे रिविजन, तब तुम्हें समझ आएगा बेटा। बहुत ही इजी वे में हम लोग करने वाले हैं, बहुत बढ़िया। हाँ, तो ये ऐसी चीजें होती थी। तो मैंने क्या ऑप्ट किया था class 10th में, मैंने हिंदी ऑप्ट किया था और मैंने कंप्यूटर्स नहीं लिया था, मैंने लिया था आर्ट का ऑप्शन होता था, तो आर्ट में मेरे बड़े बड़े अच्छे नंबर आए थे और अच्छा ओवरऑल स्कोर भी बढ़िया रहा था, लेकिन आर्ट से बहुत फ़ायदा हो गया था। कंप्यूटर्स मैंने नहीं लिया था और बहुत सारे लोगों को कंप्यूटर्स बहुत पसंद है और आजकल आई थिंक स्कोप भी बहुत है कंप्यूटर्स का। मेरी सिस्टर ने भी कंप्यूटर्स लिया हुआ है। अच्छा, हिंदी इंग्लिश Geography कंपलसरी होती है। आसिम सर के वजह से History फेवरेट है, बहुत ही बढ़िया। ठीक है, तो अब जो है अब शुरू करते हैं, अब शुरू करते हैं और नो कॉन्फिडेंस मोशन पे आ जाते हैं। एडजर्नमेंट मोशन कंप्लीट हो गया, नो कॉन्फिडेंस मोशन पे आ जाओ। तो नो कॉन्फिडेंस मोशन से समझ में क्या आ रहा है पहले ये बताओ, पहले ये बता दो कि नो कॉन्फिडेंस मोशन से क्या समझ आ रहा है। ये वो कॉन्फिडेंस, ये नो कॉन्फिडेंस मोशन के थ्रू अगर आपको मिनिस्ट्री जो है, जो सरकार रूल कर रही है आपको, आपको उससे, उसके ऊपर से ट्रस्ट हट गया है, आपको उसके ऊपर से कॉन्फिडेंस ही नहीं रहा है, तो आप कौन सा मोशन लेके आओगे? आप नो कॉन्फिडेंस मोशन लेके आओगे। ठीक है, सरकार के ऊपर से ट्रस्ट ही हट गया है। अब देखो नो कॉन्फिडेंस मोशन के थ्रू आप ये समझ लो, when the ministry loses the confidence, when the ministry loses the confidence, ऐसा प्रपोजल जो लैक ऑफ कॉन्फिडेंस लेके आए मिनिस्ट्री के अंदर, ऐसा प्रपोजल जो लैक ऑफ कॉन्फिडेंस को एक्सप्रेस करे, या इस तरह से लिख लो बच्चों, तुम, मैं बताऊं तुम्हें इजी वे में इतना समझ लो क्या होता है no confidence motion. It is a, it is a proposal expressing, expressing lack of confidence, lack of confidence. Clear? It is a proposal expect, uh, uh, proposal expressing lack of confidence. Clear है? अब यहां पे होता क्या है, ये यूजुअली कौन पास करता है? ये ऑपोजिशन पार्टी पास करती है।
ये ऑपोजिशन पार्टी के द्वारा पास किया जाता है नो कॉन्फिडेंस मोशन। आप जानते ही हो ऑपोजिशन ऑपोजिशन पार्टी को हमेशा कोई ना कोई दिक्कत रहती है, हमेशा। अब सबसे ज्यादा ऑपोजिशन पार्टी कौन सी है इंडिया में जिसको दिक्कत रहती है सरकार से, बताओ। अच्छा, दो तीन फैक्ट्स हैं बेटा। अब जैसे ये जो नो कॉन्फिडेंस मोशन है ना, इसको सपोर्ट भी होना चाहिए, एटलीस्ट पचास मेंबर्स का सपोर्ट होना चाहिए है। It should be supported supported by at least fifty members. Clear? तो बताओ कौन सी वो ऑपोजिशन पार्टी है? <laughs> भर गया, अरे बाप रे, अरे भर गया चैट बॉक्स। सही सही सही, मैं कमेंट नहीं कर सकती इस बात पे तो भाई। ठीक है, ये हो गया। अब देखो, अब ये यहाँ पे आप ये देखो, जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होते हैं, ये हमेशा याद रखना, जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होते हैं ना बेटा, ये डायरेक्टली रिस्पॉन्सिबल होते हैं, directly responsible to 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 the Lok Sabha, they are directly responsible to the Lok Sabha. अब कोई ऐसी एक्टिविटी, कोई ऐसी एक्टिविटी जो सरकार ने कर दी जिसपे ऑपोजिशन ने आवाज उठा दी, तो उस कारण नो कॉन्फिडेंस मोशन कर दिया जाता है पास। समझ में आ रहा है? और ये हुआ था, ये एक बार हुआ था जब नो कॉन्फिडेंस मोशन पास हुआ था। और ये कब हुआ, ये कब हुआ था बच्चों? ये हुआ था ट्वेल्थ लोकसभा में। ट्वेल्थ लोकसभा में ऐसा हुआ। किसकी सरकार थी उस टाइम पे? ट्वेल्थ लोकसभा किसकी सरकार थी उस टाइम पे? किसकी सरकार थी उस टाइम पे? उस टाइम पे थी अटल बिहारी वाजपेयी। अटल बिहारी वाजपेयी जी की सरकार में ट्वेल्थ लोकसभा में नो कॉन्फिडेंस मोशन जो है वो पास किया गया था। समझ में आ रहा है कि नहीं? प्रोसीजर क्या है जानना है कि आगे बढ़ूं, ये बता दो। इसका प्रोसीजर क्या है वो जानना है कि आगे बढ़ूं कि ओरली बता दूं, ये बता दो खाली जल्दी से, जल्दी बता दो बेटा। देखो प्रोसीजर बता ही देती हूं। सबसे पहले क्या होता है, लीव ग्रांट होती है, लीव ग्रांट की जाती है to pass the no confidence motion. उसके बाद टेन डेज का टाइम पीरियड होता है बेटा, टेन डेज का टाइम पीरियड होता है बेटा। डिस्कशन होता है बेटा टेन डेज के टाइम पीरियड के बाद।
क्या होता है? डिस्कशन होता है on the no no confidence motion. No confidence motion के ऊपर होता है डिस्कशन होता है बेटा, डिस्कशन होता है। और उसके बाद बेटा, उसके बाद वोटिंग होती है, वोटिंग कंडक्ट करवाता है स्पीकर। वोटिंग कंडक्टेड कौन करवाता है? कौन करवाता है? स्पीकर वोटिंग कंडक्ट करवाता है। क्लियर हो गई बात? स्पीकर वोटिंग कंडक्ट करवाता है, स्पीकर वोटिंग कंडक्ट कराता है। और बेटा उसके बाद अगर, अगर, अगर मोशन पास हो गया, इनकेस मोशन पास हो जाता है वोटिंग में, इस वोटिंग में, इस वोटिंग में बेटा अगर मोशन पास हो जाता है, if the motion, right, if the motion is passed, the government, the government falls to the ground. Clear हो गई बात? ये क्या है? ये क्या है? ये प्रोसीजर है। एक बच्चा कमेंट सेक्शन में कह रहा है कि मैं दंगे कराऊंगी। मैम आप तो दंगे कराएंगे, एक बात बताओ बेटा, तुम क्या पढ़ रहे हो? गवर्नमेंट का सेटअप पढ़ रहे हो, पॉलिटिकल स्ट्रक्चर पढ़ रहे हो, कोई सरकार, कोई सरकार जो है वो रूल कर रही है, क्या किसी, क्या ऑपोजिशन को ऑपोजिशन नहीं आना चाहेगी पावर में? उसको तो प्रॉब्लम होगी ही। तो ये तो बट ऑब्वियस है बच्चों, this is but obvious that opposition is having the problem with the party ruling. It is no, मतलब हर एक public, even the public has a problem with the, with the, uh, government, और देयर आर वेरियस थिंग्स, बहुत सारी चीजें, कुछ पब्लिक खुश होती है, it is normal, it is normal, ठीक है। तो इसमें ऐसी कोई बहुत बड़ी चीज नहीं है, ठीक है। ऑपोजिशन को प्रॉब्लम होना, पब्लिक का खुश होना, जो सरकार रूल करती है उसका पब्लिक का खुश होना भी अच्छी बात है। तो it is very but obvious. Clear है? इतना समझ में आ गया? डन हो गया। Procedure of, of no confidence motion, NCM, not non cooperation movement. Clear है? आ जाओ, ठीक है बेटा, आ जाओ बेटा। इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट, अ, जो है पार्ट पे आ रहे हैं। बहुत बढ़िया ज्ञानी बॉय ने जो है शायरी लिखी है। गुमनामी के अंधेरे में था एक पहचान, क्या में था एक पहचान, नहीं मिस कर दे रही हूँ बेटा, बहुत तेज चैट चल रही है। एक शायरी, शायरी तो बेटा शायरी भाई देखो बच्चा क्या कह रहा है, 80% लाओ केटीएम मिलेगी, केटीएम मिलेगी, बढ़िया है बेटा। और क्या, और क्या, कोई आईफोन लेता है, कोई केटीएम लेता है, कुछ बच्चे हैं प्यारे बच्चे हैं जो, अ, किताबें लेते हैं। हम जैसे बच्चों को तो class 10th ट्वेल्थ में तो कुछ भी नहीं, बस मिल गए, परसेंटेज आ गई, बढ़िया है, और ग्यारहवीं की तैयारी करो, बारहवीं के बाद एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी करो, ये होता था। सुनो, शायरी के लिए सिर्फ एक ही शख्स है, सिर्फ एक ही इंसान है जो शायरी के लिए है, और वो कौन है वो तुम लोगों से बेहतर कोई नहीं जानता है। बी, बी एम डब्ल्यू मिलेगी यार, एक हाथ मुझे भी दे देना। <laughs> मजाक कर रही हूँ, मजाक कर रही हूँ बेटा। शायरी के लिए तो मैं क्या बताऊँ, शायरी के लिए तो अगर मैं शायरी बोल भी दूंगी ना तो मेरे खिलाफ नो कॉन्फिडेंस मोशन पास हो जाएगा। अगर मैंने कोई शायरी बोल दी ना, तुम ही लोग मेरे खिलाफ नो कॉन्फिडेंस मोशन पास करोगे, है कि नहीं है? सेल्फ डेवलपमेंट बुक्स लूंगा, बहुत बढ़िया, कॉमिक्स बुक्स बहुत बढ़िया। <laughs> खाने में क्या अच्छा लगता है? कोई बच्चा कमेंट कर रहा है मीठा पान। मैंने देखो खाना वाना नहीं खाया है, और खाने की डिशेस बढ़िया सी भर दो चैट बॉक्स में, मुंह में पैसिफिक ओशन हो जाए मेरे, इतनी सारी तुम डिशेस भरो, भर दो। आसिम सर ने मैम को मना किया है, आसिम सर ने क्या मैम को मना किया है बेटा, मैम को आता ही नहीं है। अरे चा-, तुम लोग पहले खाने की डिशेस भरो, भर देना बढ़िया बढ़िया डिशेस। गुलाब जामुन मीठा नहीं, <laughs> मोदक, मीठा पान, मीठा पान कौन खाएगा गाइस? राजमा चावल, पिज्जा, बिरयानी, छोले भटूरे, टूट, अरे यार <clears throat> रसमलाई, शायरी प्लीज सुनाओ, रगड़ा पैटीज, भाई साहब बेटा 28 एज नहीं है मेरी, बहुत तुम आगे बढ़ गए। मोमो, पानीपुरी, चिकन लॉलीपॉप, बो-, बोलो जुबा केसरी, ये तुम खाओ, ये तुम खाओ। आ जाओ स्पीकर पे, स्पीकर पे आ जाओ पहले, जल्दी से स्पीकर पे आ जाओ। शुरू करूं? बटर नान। इस टाइम बताऊं मैं क्या खाने का दिल चाह रहा है? सच बताऊं मैं, सच बताऊं, फ्रूट्स खाने का दिल कर रहा है, फ्रूट्स खाने का दिल कर रहा है। आ जाओ, आ जाओ बेटा स्पीकर पे। कौन होता है स्पीकर? स्पीकर कौन होता है? Who is the speaker?
स्पीक, अरे बेटा Civics में क्या चीज तुम्हें देखो याद करने की चीज नहीं है, एक बात ये भी याद रखना, civics is not about learning, it is about understanding. तुम्हारी जो कॉन्सेप्ट है ना, अगर तुम्हें पता चल जाए, अच्छा स्पीकर का ये अथॉरिटी है, लोकसभा में स्पीकर हेड होता है, ये लोकसभा का प्रिसाइडिंग ऑफिसर होता है। अगर तुम्हें ये पता चल जाए कि he is the presiding officer, presiding officer का मतलब क्या है? He heads the Lok Sabha, speaker heads the Lok Sabha. साथ ही साथ ये क्या करता है? ये डिसिप्लिन मेंटेन करता है। अगर तुम्हें ये पता चल जाए कि डिसिप्लिन मेंटेन हो जाए, हमारी पार्लियामेंट में क्या होता है ये बताओ, डिसिप्लिन मेंटेन करता है, कुर्सी वुर्सी भी उड़ जाती है, सर पे कुर्सी फेंक दी जाती है, माइक फेंका जाता है, माइक उतार उतार के फेंक दिया जाता है, सर बचाते हैं लोग, बचाते फिरते हैं, ये सब होता है। तो डिसिप्लिन कौन मेंटेन करता है? डिसिप्लिन कौन मेंटेन करता है? स्पीकर करता है, ठीक है। और एक बहुत बढ़िया जलवे की बात यह है कि किसी को आंसरेबल नहीं होता है, not answerable, not answerable except to the house. मतलब क्या है इसका? इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है बच्चों, देखो इसका मतलब यह है कि अपने कंडक्ट में मान के चलो अगर कोई बिल पास करने से रोक लगा दी, अगर डिसिप्लिन मेंटेन करने में एक लिमिट क्रॉस कर दी, या कुछ भी ऐसा कंडक्ट जो हाउस जिस पे क्वेश्चन उठा सकता है, तो वो सिर्फ हाउस की ही पावर है और कोई अथॉरिटी नहीं है पूरी कंट्री में जो स्पीकर की एक्टिविटी के ऊपर आवाज उठाए। और ये पावर है इसकी, ये ओहदा दिया गया है स्पीकर को लोकसभा में। ये सोचो, रिप्रेजेंटेटिव्स ऑफ पीपल, जितने भी मेंबर्स लोकसभा में बैठ रहे हैं, बहुत बड़ी बात है लोकसभा का मेंबर होना, और उसके बाद उसको हेड करने वाली जो अथॉरिटी है वो स्पीकर की है, उसके डिसीजंस को कोई क्वेश्चन नहीं कर सकता है। समझ में आ रहा है? समझ में आ रहा है? इसकी रैंक क्या होती है? स्पीकर की रैंक क्या होती है? इतना लिख देना, rank higher than, higher than, higher than the cabinet ministers. अभी कैबिनेट मिनिस्टर्स के बारे में बेटा हम लोग आगे लेक्चर में देखने वाले हैं। क्लियर हो गई बात? क्लियर हो गई? क्लियर हो गई बात? तो ये हो गई बात स्पीकर की। अब आगे आ जाओ। अब यहाँ पे जो जो बच्चों को चीजें याद नहीं हो रही हैं, आप देखो पॉइंट वाइज है। इलेक्शन कैसे होता है स्पीकर का? क्वेश्चन अराइज होता है कि मैम स्पीकर को कैसे इलेक्ट किया जाता है। देखो हमेशा ये देखना, अभी सेवनटीन्थ लोकसभा चल रही है। अच्छा हाँ, ये तो भूल ही गई, कौन है current, current speaker? Current speaker बताओ, ओम बिरला, याद रखना, स्पीकर पे सवाल आ जाए मेरे प्यारे बच्चों, ओम बिरला का नाम लिख देना, कहना हेड करता है, प्रिसाइडिंग ऑफिसर होता है, डिसिप्लिन मेंटेन करता है। अभी सेवनटीन्थ लोकसभा का जो हेड है, स्पीकर है, वो है ओम बिरला जी, लिख देना, ठीक है। आ जाओ। अब अगर ये देखा जाए how is the speaker elected, तो मान के चलो सेवनटीन्थ लोकसभा ऑर्गेनाइज हो गई, इलेक्शंस हुए और लोकसभा का गठन हो गया, ठीक है। तो होता क्या है कि कैसे इलेक्शन होता है, it is done among the members, आपस में ही जितने भी मेंबर्स होते हैं लोकसभा के उन्हीं में से इलेक्शन हो जाता है स्पीकर का, ठीक है। और ये कब होता है, न्यूली इलेक्टेड लोकसभा। अगर इलेक्शन के बारे में सवाल आता है स्पीकर के, तो तुम सेवनटीन्थ लोकसभा का एग्जाम्पल देके ये लिख देना, ठीक है, क्लियर है। अब बताओ, अच्छा अब ये बात बताओ कि वेकेशन ऑफ सीट से तुम्हें क्या समझ में आता है? वेकेशन ऑफ सीट सबसे पहली बार आया लेक्चर में। वेकेशन ऑफ सीट से मतलब ये होता है कि कोई ऐसी सर्कमस्टांस हो गई जहां पे उसको उसकी जो पोस्ट है वो छोड़नी पड़ जाए, वेकेट हो जाए उसकी पोस्ट। तो ऐसे में क्या होता है बच्चों, वेकेशन अगर आप स्पीकर के बारे में बात करो तो जब तक कि एक नया स्पीकर इलेक्ट नहीं होता है तब तक कि स्पीकर अपनी पोस्ट को नहीं छोड़ता है, ठीक है, अनटिल न्यू स्पीकर या इसका सक्सेसर जो है इज इलेक्टेड। क्लियर है? तो यहां पे कैसे होता है, इट इज इलेक्टेड, यहां पे इट इज नहीं, sorry, he is, he is elected among the members, elected among the members of the newly elected Lok Sabha. कोई ब्रेक नहीं मिलने वाला है। बुलडोजर देखो पहले आया, पहले आता है और बोलता है कि मैम जल्दी पढ़ा दो, अभी ब्रेक मांग रहे हो। बुलडोजर पढ़ लो बेटा, पढ़ लो, पढ़ लो, पढ़ लो बेटा, ठीक है। हाँ समर वेकेशन बता रहा है, बताओ समर वेकेशन, ठीक है, ये हो गया। और टर्म क्या होता है, टर्म कॉमन सेंस में बताओ क्या होगा टर्म। भाई लोकसभा का टर्म कितना है, जो लोकसभा का टर्म होगा वही स्पीकर का टर्म होगा, जो लोकसभा का टर्म वो स्पीकर का टर्म। लेकिन यहां पे ये भी है, अगर नई लोकसभा इलेक्ट हो गई है लेकिन स्पीकर को इलेक्ट नहीं करा गया है तो वो पुराना ही स्पीकर रहेगा, तो वो पुराना ही स्पीकर रहेगा बेटा। समझ में आ रहा है? क्या री इलेक्शन हो सकता है स्पीकर का? क्या स्पीकर को री इलेक्ट कर सकते हैं? क्या स्पीकर को री इलेक्ट कर सकते हैं? देखो कह रहा है Civics हमारी इतनी बेवफा, रात को पढ़ी सुबह सफा। हो ही नहीं सकता है। अगर तुमने रात को पढ़ के कॉन्सेप्ट क्लियर करे होंगे तो सुबह सफा नहीं हो सकती। अब ये वाली तो तुम्हारी सफा नहीं होगी, इसकी गारंटी लेती हूं मैं। आगे आ जाओ, री इलेक्शन यस, यस तो नहीं लिखूंगी, Any number of times, any number of times इसका री इलेक्शन हो सकता है। आगे आ जाओ। अब क्या है, रेजिग्नेशन किसको देगा स्पीकर? रेजिग्नेशन किसको देता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इससे एक नंबर का सवाल बनेगा, इससे एक नंबर का सवाल बनने वाला है, चाहे फिल इन द ब्लैंक्स में चाहे वन वर्ड में। इंपॉर्टेंट। रेजिग्नेशन किसको देता है? रेजिग्नेशन ये देता है डेप्यूटी स्पीकर को। डेप्यूटी, डेप्यूटी स्पीकर का एक बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन यही है कि भाई स्पीकर उनको अपना रेजिग्नेशन देते हैं। क्लियर हो गई बात? अच्छा, रिमूवल कैसे होता है? रिमूवल रेजोल्यूशन के द्वारा होता है जो उसके मेंबर्स पास करते हैं, ठीक है। Resolution passed by, passed by members. समझ में आ गया? तुम लोगों ने खाना खा लिया है कि नहीं ये बताओ, तुम लोगों ने खाना खा लिया है कि नहीं खाया है ये बता दो मुझे। खाना वाना खाया है कि नहीं? और खाना खा लिया है तो क्या क्या खाया है ये बता दो। <clears throat> मोबाइल डिस्चार्ज हो गया, break, mobile discharge. Of course you can attend this lecture. चलो आ जाओ। अब देखो बहुत ही इंपॉर्टेंट बात शुरू होने जा रही है बेटा। अब ये तुम्हारे ऊपर है, समझना है समझो, नहीं समझना है मत समझो, तुम्हारा ही नुकसान है। सबसे पहले अभी तक हम लोग का वही वाला चैप्टर चल रहा है, फर्स्ट चैप्टर चल रहा है बेटा, फर्स्ट चैप्टर। खाना नहीं खाया है अभी तक तो खाना खा लो यार, चिकन बन रहा है, वाह बहुत बढ़िया। कढ़ी चावल, अरे गजब भाई साहब। <laughs> Business of the house, business of the house कैसे भाई साहब स्पीकर का बिजनेस ऑफ द हाउस में किस तरह से रोल रहता है, क्या देख रहे हैं? रोल ऑफ द स्पीकर, जो बेसिकली आप देखो लोकसभा का प्रिसाइडिंग ऑफिसर होता है, सारे डिबेट डिस्कशन इसी, इसी को एड्रेस किए जाते हैं, सारे बिल्स जो होते हैं वो भी, उसमें भी बहुत मेजर रोल रहता है स्पीकर का। बेसिकली साइन जो होता है वो स्पीकर का ही होता है। क्लियर है? अब देखो यहाँ पे कोई भी क्वेश्चन लाना है अगर, यहाँ पे इतना समझो, इतना समझो ना, इजीली समझ लो। जितने भी क्वेश्चंस आते हैं मोशंस होते हैं ना, it should be passed, passed by him, ये स्पीकर ही पास करता है, ठीक है। अगर आप ये बात करो, अगर आप स्पीकर ये डिसाइड करेगा, सबसे इंपॉर्टेंट फंक्शन जो है, सबसे इंपॉर्टेंट फंक्शन बच्चों, सबसे इंपॉर्टेंट फंक्शन ये है कि एक मनी बिल, मनी बिल के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। Money bill is a money bill और नॉट, बहुत ही वेग सी बात लगेगी लेकिन एक्चुअली ये होता है। तो मनी बिल क्या एक मनी बिल है या नहीं है, ये कौन डिटरमाइन करता है? ये स्पीकर का बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है। सिर्फ और सिर्फ ये पावर स्पीकर के पास है कि क्या एक मनी बिल मनी बिल है या नहीं है, ये स्पीकर की ही पावर होती है। क्लियर? इतनी बात क्लियर हो गई। आ जाओ नेक्स्ट, एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शंस। जितने भी डॉक्यूमेंट्स पिटिशंस होते हैं इसी के नाम पे होते हैं। जितने भी विजिटर्स आते हैं, जो भी विजिटर्स होते हैं लोकसभा में, इसी का काम होता है देखने का, चेक करने का। तो ये एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शंस हो गए इसके। साथ ही साथ डिसिप्लिनरी फंक्शंस जो होते हैं ना, तो ये मैंने आपको शुरुआत में ही बता दिया था। तो हाउस का जो डिसिप्लिन होता है उसको मेंटेन करने का फंक्शन होता है स्पीकर का, बहुत ही इंपॉर्टेंट फंक्शन होता है। साथ ही साथ बेसिकली डिसाइड करता है एंटी डिफेक्शन लॉज में, एंटी डिफेक्शन लॉज में कौन-कौन से मेंबर्स जा रहे हैं और उसका जो डिसीजन होता है वो फाइनल डिसीजन होता है। एंटी डिफेक्शन लॉज के बाद भी ये याद रखना, डिसिप्लिनरी फंक्शंस में anti defection laws, anti defection laws में जो भी मेंबर जा रहे होते हैं ये देखना, डिसिप्लिन मेंटेन करता है हाउस का, maintains the discipline of the house, discipline maintain करता है स्पीकर, ठीक है। ही डिसाइड कि कोई मेंबर डिस्क्वालीफाई हो रहा है, ठीक है, साथ ही साथ कि हाउस का कंटेम्प्ट है कि नहीं, ये भी डिसिप्लिनरी फंक्शन में आता है, ठीक है। तो कंटेम्प्ट क्लियर, कंटेम्प्ट की जो भी बात है वो भी इसके डिसिप्लिनरी फंक्शंस में आ जाएगा। ये बात हो गई। अच्छा, कई बार क्या होता है ना, लैंग्वेज जो होती है बहुत ही इनडिसेंट लैंग्वेज होती है, और अभी तो मोस्ट रिसेंटली मैंने देखा कि एक लिस्ट आई है कि उसमें ये सारे शब्द नहीं होंगे, और इतने बेकार शब्द थे, मतलब शब्द कह रही हूँ, वर्ड्स इतने घटिया थे उसमें कि कुछ भी, मतलब उसमें पूरी लिस्ट प्रिपेयर्ड थी कि कुछ, कि ये सारे जो शब्द हैं ये बोले नहीं जाएंगे हाउस में ड्यूरिंग द प्रोसीडिंग, उस पर रोक लगाई गई थी। तो इनडिसेंट वर्ड्स पे भी रोक लगाने का काम होता है। Indecent words, indecent words, ठीक है, ये सारे पॉइंट्स याद रखना। क्लियर हो गया? और बेसिकली मिसलेनियस फंक्शंस की बात अगर करी जाए बेटा, तो जॉइंट सेशन में जॉइंट सिटिंग जो होती है उसमें प्रिसाइड करता है। जितने भी बेटा डेलीगेशंस होते हैं पार्लियामेंट्री डेलीगेशंस, उसको स्पीकर ही हेड करता है। अच्छा, पार्लियामेंट्री कमिटीज होती हैं, ठीक है, पार्लियामेंट्री कमिटीज का भी ये एक्स ऑफिशियो चेयरमैन होता है। क्या लिखोगे? Ex officio chairman, he is the ex officio chairman, ठीक है। एक्स ऑफिशियो चेयरमैन होता है, मतलब क्या होता है कि जितनी भी पार्लियामेंट्री कमिटीज होती हैं जिसको स्पीकर हेड कर रहा होता है, वो ऑटोमेटिकली माना जाता है कि ये पोजीशन होल्ड करी जाएगी बाय द स्पीकर। आगे बढ़ते हैं बेटा, अब देखो, अब हम लोग नए सिरे से शुरुआत करने जा रहे हैं, एक नए पार्ट की शुरुआत करने जा रहे हैं बेटा, नए पार्ट की शुरुआत करने जा रहे हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट, आ जाओ बेटा, वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट। पानी वानी पी लिया जाए, तुम लोग भी अपनी कॉफी वॉफी बना लाओ। राइट एनी फोर मिस हो गया बेटा, क्या फंक्शंस? अरे no confidence motion, confidence motion कहाँ से आ जाएगा? What is confidence motion? ओम बेटा, नो कॉन्फिडेंस मोशन हम लोगों ने पढ़ा है। कॉन्फिडेंस, अगर किसी को मिनिस्ट्री में कॉन्फिडेंस है ही, अगर ट्रस्ट है ही, तो वो क्यों कोई मोशन लेके आएगा? मतलब वो खुश है मिनिस्ट्री से। एक्सप्लेन डिस्काउंट, डिस्काउंट तो सबसे ज्यादा अट्रैक्टिंग चीज है, डिस्काउंट के अलावा तो कुछ है ही नहीं। There should be discount in everything. Discount है तो हम लोग हैं, लेडीज, लेडीज को सबसे अच्छा तो डिस्काउंट ही लगता है। अब कौन सा डिस्काउंट मैथ्स वैथ्स में पूछ रहे हो डिस्काउंट, तो, तो मैम नहीं बता पाएँगी बिल्कुल। शुरू करा जाए कि नहीं? Thumbs up in the comment section, जल्दी से thumbs up in the comment section, come on, आ जाओ, शुरू करा जाए बेटा। आई थिंक सबसे पहले, सबसे पहले upper chamber, upper chamber, it is the upper chamber या द अपर हाउस। क्लियर? आ जाओ। अच्छा, कई बार इसको हाउस ऑफ एल्डरली पीपल भी कहा जाता है, हाउस ऑफ एल्डरली पीपल। क्या पता ऑप्शंस दे के एमसीक्यू में क्या पूछ ले, क्या पता एमसीक्यूज में क्या पूछ ले।
चलो आगे आ जाओ बेटा। सबसे पहले हम लोग देखेंगे बेटा, सबसे पहले हम लोग देखेंगे इसका कॉम्पोजिशन। सबसे पहले बेटा कॉम्पोजिशन देखेंगे, कितने मेंबर्स होते हैं इलेक्टेड और कितने नॉमिनेटेड मेंबर्स होते हैं। कितने इलेक्टेड मेंबर्स होते हैं? 238 इलेक्टेड मेंबर्स, 238 इलेक्टेड मेंबर्स बेटा, एंड 12 नॉमिनेटेड मेंबर्स, 12 नॉमिनेटेड मेंबर्स होते हैं और तीन, दो सौ अड़तीस, 238 इलेक्टेड मेंबर्स होते हैं। ठीक है, इतनी बात क्लियर हो गई। अब ये जो इलेक्टेड मेंबर्स होते हैं और ये जो नॉमिनेटेड मेंबर्स होते हैं, अब इसमें नॉमिनेट कौन करता है बेटा? It is nominated by the 12 members are nominated by the president. और बेटा प्रेसिडेंट इनको नॉमिनेट करता है क्योंकि इनके पास स्पेशलाइज्ड स्किल्ड होती हैं, they are skilled, they have specialised, specialised knowledge, इनके पास स्पेशलाइज्ड नॉलेज होती है लिटरेचर, लिटरेचर में, आर्ट में, साइंस में, सोशल साइंस में, लिटरेचर, आर्ट, सोशल साइंस, ठीक है, इन सारे सब्जेक्ट्स में जिसके पास स्पेशलाइज्ड नॉलेज होती है उसमें से 12 मेंबर्स को, अ, नॉमिनेट करते हैं द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। आ जाओ इलेक्टेड मेंबर्स पे, इलेक्टेड मेंबर्स पे आ जाओ बेटा। यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे बेटा आपके population wise, population wise members are elected, population wise यहाँ पे मेंबर्स इलेक्ट होते हैं। और यहाँ पे एक बात और है बेटा कि यहाँ पे अनइक्वल रिप्रेजेंटेशन होता है। There is no equal representation here, there is unequal representation, ठीक है, अनइक्वल रिप्रेजेंटेशन कैसे अनइक्वल होता है? क्योंकि कुछ स्टेट्स में से ज्यादा लोग रिप्रेजेंट करते हैं और कुछ स्टेट में कम लोग रिप्रेजेंट करते हैं, क्योंकि ये पॉपुला-, पॉपुलेशन वाइज होता है और ये पॉपुलेशन वाइज होता है, इसीलिए ये अनइक्वल रिप्रेजेंटेशन आपको देखने को मिलता है। क्लियर बेटा? जॉइंट सेशन, जॉइंट सेशन की बात करी है, जॉइंट सेशन अगर हम लोग बात करें, बढ़िया बात कर ली है इसने, तो आ जाओ फिर इसी बात पे सेशंस पे। यहाँ पे जॉइंट सेशन बेटा, जॉइंट सेशन जो होता है ये यूजुअली होता है बेटा जब डेडलॉक होता है। अब बोलेंगे डेडलॉक क्या है? डेडलॉक होता जब है जब लोकसभा और राज्यसभा किसी मैटर में, किसी मैटर पे कंक्लूजन पे नहीं अराइज कर पा रहे हैं, ठीक है, कंक्लूड, कंक्लूड नहीं कर पा रहे हैं या कोई सोल्यूशन नहीं फाइंड कर पा रहे हैं। लोकसभा और राज्यसभा जब कोई सोल्यूशन नहीं या कोई ऐसा मैटर है जो इन दोनों के, आ, मतलब इन दोनों के मैटर्स में नहीं आ रहा है, तो इस कारण क्या होता है, जॉइंट सेशन, अ, जो है उसको हेड करता है स्पीकर। स्पीकर बुलाता है जब डेडलॉक की सिचुएशन होती है, और यही होता है आपका जॉइंट सेशन। क्लियर? आ जाओ आगे। मेंबर्स पता चल गए बेटा, राज्यसभा के मेंबर्स क्लियर हो गए, ठीक है ना। अच्छा, इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे ये है एक बार मेंशन करने के लिए कि जो मेंबर्स होते हैं ना राज्यसभा के, जो राज्यसभा के मेंबर्स होते हैं कितने साल के लिए इलेक्ट होते हैं, कमेंट सेक्शन में बताइए जल्दी से। They are elected for how many years, how many years? बेटा इंग्लिश का, अ, जो one shot है ये इंग्लिश के लिए अरेंज किया जाएगा आप लोगों के लिए। एंटी डिफेक्शन लॉ क्या होता है? एंटी डिफेक्शन लॉ ये होता है कि अगर कोई एक मेंबर जो है, ये बेसिकली पार्टी से रिलेटेड होता है, पॉलिटिकल पार्टी से रिलेटेड होता है। अगर मान के चलो मैं एक्स वाई जेड पार्टी को बिलोंग करती हूँ और मैं उस पार्टी को डिच कर देती हूँ और दूसरी पार्टी ज्वाइन कर लेती हूँ, तो कुछ सर्कमस्टांसेस एंटी डिफेक्शन लॉज में पूरे लिस्ट बनी हुई है लॉज की कि यार अगर ये किसी, किसी भी मेंबर ने, किसी पार्टी के मेंबर ने, पार्टी के रिप्रेजेंटेटिव ने अगर उस पार्टी को डिच करा या कोई ऐसी सर्कमस्टांस हो गई कि वो दूसरी पार्टी की, तारीफें करने लग रहा है या उस पार्टी को ज्वाइन करना चाह रहा है, तो एंटी डिफेक्शन लॉज जो है वो लागू किए जाते हैं। ठीक है, करेक्ट है बेटा, करेक्ट है। Six, six years, six years के लिए जो है मेंबर्स जो हैं यहाँ पे इलेक्ट होते हैं, सिक्स इयर्स के लिए होते हैं। और एक इंपॉर्टेंट फैक्ट ये है कि one third of the members, of the members retire, retire after every, every dash year. बताओ, बताओ क्या है? Fill in the blank, fill in the blank बेटा।
ठीक है बेटा, नॉमिनेटेड मेंबर्स इलेक्टेड मेंबर्स हो गया है। अब बताइए आप पहले कि कितने इयर्स के बाद वन थर्ड मेंबर्स करेक्ट है। Very good, two years, every two years. ठीक है, इतनी बात क्लियर हो गई। और एक बात याद रखना, एक बात याद रखना कि major difference, major difference Lok Sabha, Lok Sabha और राज्यसभा के बीच में जो होता है, पता है क्या होता है? एक तो पावर से रिलेटेड भी होता है। लोकसभा हल्का सा ज्यादा पावरफुल होता है राज्यसभा से, लोकसभा पावरफुल होता है राज्यसभा से कुछ मैटर्स पे जिसको हम लोग डील करेंगे। पहले ये बताओ कि मेजर डिफरेंस क्या होता है, बताओ कमेंट सेक्शन में क्या होता है मेजर डिफरेंस। करेक्ट है जैनब रिजवी, एब्सोल्युटली करेक्ट। जब ऐसे जवाब आते हैं तो दिल खुश हो जाता है, because Rajya Sabha, Rajya Sabha is a permanent, permanent house, because Rajya Sabha is a permanent house. इसी का एक मेजर डिफरेंस आप मान सकते हो between the Lok Sabha and the Rajya Sabha. Permanent house होता है, Rajya Sabha is never subject to dissolution. अच्छा, एक सवाल और, एक सवाल और, पहला लोक, पहला राज्यसभा का इलेक्शन कौन से ईयर में हुआ था? Rajya Sabha never dissolve, absolutely correct. <clears throat> पहला, पहला राज्यसभा, अ, का इलेक्शंस कब हुए थे? फर्स्ट राज्यसभा इलेक्शन, अब सोचो जो फर्स्ट राज्यसभा इलेक्शंस हुए थे उसके बाद से अभी तक राज्यसभा परमानेंट हाउस है। मतलब आप उस, ये भी, यही तो मैं बताती हूँ, ब्यूटी है ये, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की ब्यूटी है, हमारा जो गवर्नमेंट का सेटअप है उसकी ब्यूटी है ये सारी चीजें। ये नहीं जानोगे तो क्या जानोगे। 1764 बहुत गजब, 2009 एपिक, ले, एक कह रहा है लेट हो गया है मैम, 1952 जवाब आ गया। Bulldozer Tiwari, very good, 1952 absolutely correct. तुमने पढ़ा है लग रहा है, तुमने कल वाली क्लास करी है, तुमने कल विक्ट्री बैच वाली क्लास करी है। 1952 बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। 1952 first Rajya Sabha election, first Rajya Sabha elections, clear. बढ़ूं आगे? चलो आगे बढ़ते हैं। ये सारे फैक्ट्स कर लिए, आ जाओ, ये क्लियर हो गया, आगे बढ़ते हैं। इलेक्शन पे आ जाओ, किस तरह से, किस प्रकार जो है वो इलेक्शन होता है। देखो सबसे पहले इतना समझ लो कि मेंबर्स जो हैं वो लेजिस्लेटिव असेंबली और ईच स्टेट की लेजिस्लेटिव असेंबली से इलेक्ट होते हैं। They are elected, by the legislative assemblies, by the legislative assemblies of each state. They are elected by the legislative assemblies of each state. बहुत बढ़िया। मैं लेट हो गया, अच्छा अच्छा अभिनव तुम लेट हो गए हो, कोई बात नहीं, चल पहला ही चैप्टर रहा है, पहला ही चैप्टर चल रहा है और बहुत ही बढ़िया हुआ है अभी तक। सोचो हम लोगों ने कितना कुछ कवर कर लिया है। लोकसभा डन हो गया है, स्पीकर डन हो गया है, हम लोगों ने मोशंस पढ़ लिए हैं, सेशंस पढ़ लिए हैं, साथ ही साथ हम लोगों ने पार्लियामेंट्री प्रोसीजर्स कवर हो गया है। ये सारी चीजें हम लोगों ने धुआँ धुआँ कर दी हैं। अब ये सब तुम रिवाइज कर लेना फिर अपना बैठ के बढ़िया चाय वाय पी के, ठीक है। They are elected by the elected, uh, members of legislative assemblies of each state. Clear हो गया इतनी बात। साथ ही साथ यहाँ पे क्या फॉलो होता है, यहाँ पे फॉलो होता है बेटा एक, uh, तरीका है, वोटिंग सिस्टम तरीका है। It is the system of single transferable vote, single transferable vote, single transferable vote, ठीक है। It is a system of single transferable vote, ठीक है। प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन कैसे होता है बेटा? Done by proportional representation, proportional representation, clear, ठीक है। इंपॉर्टेंट बात क्या है? इनडायरेक्टली, इनडायरेक्टली इलेक्टेड। और लोकसभा में क्या होता है? लोकसभा में क्या होता है बताओ, लोकसभा में क्या होता है? इतना समझ में आ गया। टर्म तो फुल टाइम होता है ये, फुल टाइम, फुल टाइम होता है ये, नेवर सब्जेक्ट टू डिसोल्यूशन। इतना इजी वे में, इतना इजी वे में छोटे छोटे, अब बताओ नॉमिनेटेड मेंबर्स, इलेक्टेड मेंबर्स के चार्ट बन गई, इलेक्शन टर्म की चार्ट बन गई, है ना। तो बेसिकली बहुत ही ज्यादा इजी वे में आपको समझ में आ सकती हैं चीजें। अच्छा, मेंबर्स का टर्म पीछे करवा दिया है, एक बार और लिख लो। मेंबर्स छह साल के लिए होते हैं, एक तिहाई members, one third retire Every two years. As simple as that, as simple as that. आ जाओ, qualification and disqualification. Qualification and disqualification की अगर बात करी जाए तो यहाँ पे क्या है बेटा, यहाँ पे लोकसभा से पूरी तरह से सेम होता है, ठीक है, लोकसभा से पूरी तरह से सेम होता है। एक चीज डिफरेंट होती है, एक चीज डिफरेंट होती है बच्चों, एक चीज डिफरेंट होती है। और डिफरेंस किस चीज में होती है? डिफरेंस होती है बच्चों एज में, एज में डिफरेंस होती है। कैसे डिफरेंस होती है? वहाँ पे 25 साल की उम्र, वहाँ पे मिनिमम एज क्या है, मिनिमम एज क्या है? 25 इयर्स इन लोकसभा। लोकसभा मेंबर बनने के लिए 25 साल की रिक्वायरमेंट है, लेकिन यहाँ पे 30 इयर्स ऑफ एज होना चाहिए है। बाकी सारी क्वालिफिकेशन सेम है, जैसे citizen of India, not being an insolvent, office of profit, no criminal charge against you, है ना, इंसॉल्वेंट नहीं होंगे आप, ऑफिस ऑफ प्रॉफिट डन। तो ये सारी चीजें क्लियर हैं। एज वाला जो फैक्टर है, एज वाले फैक्टर में यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ पे 30 इयर्स ऑफ एज ही होती है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत सही है बच्चों। जिसका जिसका क्लियर हो गया है ऑसम, ठीक है। एक बार बेटा, एक बार कमेंट सेक्शन में सारी क्वालिफिकेशंस लिख दो, सारी क्वालिफिकेशंस लिख दो बच्चों प्लीज एक बार। लोकसभा, तुम राज्यसभा की मत लिखो, राज्यसभा का तो क्लियर हो गया है। सारे बच्चे एक बार लिख दें कमेंट सेक्शन में, कमेंट सेक्शन में ओपी हो जाएगा बेटा फिर। बस एक बार तुम क्वालिफिकेशन लिख दो सारी, कम ऑन जल्दी से, ठीक है। इतना क्लियर हो गया बेटा, क्वालिफिकेशंस लिख दो, फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग, ठीक है, फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग। क्वालिफिकेशंस एक बार कमेंट सेक्शन में लिख दो, ठीक है। 25 साल की उम्र, कोई क्रिमिनल चार्ज नहीं होना चाहिए है, सिटीजन ऑफ इंडिया होना चाहिए है। करेक्ट है, करेक्ट है, करेक्ट है, बहुत बढ़िया, अमेजिंग, बहुत सही है, बहुत सही, बहुत सही, बहुत सही, बहुत सही। सारे लिखो बेटा, सारे, बहुत सही है। आराध्य, सारथी, आराध्य, विवेक, शिवम, आस्था, करेक्ट है। आशकिल्फा, सारथी, सुमैया, Very nice, code is fun, बाबा, ज्ञानी, निकी, कृति, बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया, ठीक है बेटा, सही है, आ रहा है बेटा तुम लोगों को, बहुत बढ़िया। ग्लिमरिंग वर्ल्ड, बहुत बढ़िया, अमेजिंग, ठीक है यार। अब ये याद रहेगा ना, याद रहेगा ना, याद रहेगा तो बहुत बढ़िया है। चलो आ जाओ, आगे बढ़ते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट कवर करने जा रहे हैं हम लोग, अब पता भी है कुछ, बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट कवर करेंगे अब हम लोग, बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट कवर करने जा रहे हैं अब हम लोग। आ जाओ शुरू करते हैं। देखो, powers and the functions of the parliament. Parliament में दोनों हाउसेस के रिस्पेक्टिव में, लोकसभा और राज्यसभा के रिस्पेक्टिव में हम लोग ये पार्ट जो है वो कवर करने वाले हैं। क्या मिल रहा है पावर्स एंड फंक्शंस में, क्या मिल रहा है? लेजिस्लेटिव फंक्शंस आ रहे हैं आपके, financial functions, executive functions, electoral functions, judicial functions और कॉन्स्टिट्यूशनल फंक्शंस। ये सारी चीजें बेटा, ये सारी चीजें एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हैं। अब बता दो पहले गुरुजी, तुम लोग, हम गुरु नहीं है, हम गुरु नहीं है, तुम लोग हो, बता दो कि पढ़ाऊं कि ना पढ़ाऊं। सारे इंपॉर्टेंट है और मैंने देखे हुए हैं, ये सारे मैंने चेक करे हुए हैं एक्चुअली। बता दो बेटा। चलो सबसे पहले, सबसे पहले लेजिस्लेटिव पावर्स में आ जाओ, लेजिस्लेटिव पावर्स में आ जाओ, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्या देख रहे हैं हम लोग? Matters in the union list. पहले तो लिस्ट का कॉन्सेप्ट समझ लो। देखो, लॉ मेकिंग पावर होती है, लॉ मेकिंग पावर होती है कि नहीं होती है? ठीक है, लॉ मेकिंग पावर किसकी होती है? ठीक है, ये होती है दो में डिवाइडेड, एक दो। पहला हो गया हमारा प्यारा सेंटर, दूसरा हमारा हो गया प्यारे स्टेट्स। सेंटर में हमारे पास कौन है बेटा? सेंटर में हमारे पास है पार्लियामेंट। सेंटर में हमारे पास क्या है? पार्लियामेंट है। स्टेट में हमारे पास क्या है? स्टेट में हमारे पास है state legislative, state legislative assemblies. Clear है? इतना क्लियर हो गया? क्लियर हो गया? सब बताएंगे ऑर्डिनेंस क्या है, पहले ये समझो, ठीक है। स्टेट में हमारे पास क्या है? स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज है। सेंटर में हमारे पास क्या है? पार्लियामेंट है। अब क्या है, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने हमें क्या दिया है? हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने कॉन्स्टिट्यूशन ने क्या किया? कॉन्स्टिट्यूशन ने कहा कि हम सातवें शेड्यूल के माध्यम से, सातवें शेड्यूल के माध्यम से हम क्या देंगे? हम अपने सेंटर को और स्टेट्स को लॉ बनाने की पावर देंगे। क्या देंगे? लॉ बनाने की पावर देंगे। और वो लॉ बनाने की पावर कहाँ लिखी होगी? तीन लिस्ट में लिखी होगी, थ्री गोल्डन लिस्ट। ये तीन गोल्डन लिस्ट में ये लॉ बनाने की पावर लिखी होगी। अब ये तीन गोल्डन लिस्ट में क्या होगा मैम? इसमें होगा एक यूनियन लिस्ट होगी, एक स्टेट लिस्ट होगी और एक होगी कॉन्करेंट, कॉन्करेंट लिस्ट। तीन लिस्ट बताओ कमेंट सेक्शन में, तीन लिस्ट बता दो जल्दी से पहले। आया समझ में? ये तीन लिस्ट हो गई। अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे गणित देखो तुम, पहले तुम खेल देखो यहाँ पे क्या हुआ है। हुआ ये यहाँ पे बेटा कि जो पार्लियामेंट है ना, पार्लियामेंट के पास पावर हो गई क्लियर कट यूनियन लिस्ट में लॉ बनाने की। स्टेट के पास क्या पावर आई? स्टेट के पास पावर आई कि भाई स्टेट लिस्ट में लॉ बनाएंगे, है कि नहीं है? स्टेट लिस्ट में लॉ बनाएंगे, ठीक है। अब क्या हुआ? अब कॉन्स्टिट्यूशन ने कहा नहीं नहीं नहीं, हम एक और लिस्ट देंगे। क्या दर्शाता है ये? ये सेपरेशन ऑफ पावर्स नहीं है, this is the division of power. Separation of power होता है बेटा एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेचर और जुडिशरी में। This is the law making power and this is the division of power. Clear है? This is the division of power. हमेशा याद रखना, हमेशा याद रखना, ठीक है। समझ में आई कि नहीं आई? सर दिख रही हूं मैं? कह रहा है मृदुल, कह रहा है sir can we use highlighter. Mridul पहले तो तुम ये बताओ कि मैं तुम्हें सर दिख रही हूं? <laughs> भाई साहब अपडेट हेल्प तुमने तो गजब कर दिया भाई। इतना समझ लो, अपडेट हेल्प बता देना तुम बेटा फिर मेरे बच्चों को। Union list, state list, concurrent list हो गया। कॉन्करेंट लिस्ट में कॉन्स्टिट्यूशन ने parliament as well as state legislative assemblies को ये पावर दी कि इस लिस्ट में जो भी है आप उस पर लॉ बना सकते हैं। थैंक यू बेटा, थैंक्स अ लॉट बेटा, थैंक्स अ लॉट। ठीक है, क्लियर है? चलो आगे बढ़ते हैं। लॉ मेकिंग पावर क्लियर हो गया तो अब तुम्हें ये सब समझने में प्रॉब्लम नहीं होगी। जो बच्चा कह रहा है कि ये सिलेबस में नहीं है, तुम ये क्या समझोगे? समझ में आ रहा है तुम्हारे? तो मैं ना पढ़ाऊं अभी, ये तुम्हें समझ में आएगा अगर तो मैं तुम्हें ना पढ़ाती यार।
तुम अगर if you are telling your teacher to teach how, you are telling your teacher how to teach, फिर क्या फायदा बच्चों। आ जाओ। तो मैटर्स जो हैं यूनियन लिस्ट में, तो पार्लियामेंट के पास पावर है इस पे लॉ बनाने की। क्लियर हो गया? पार्लियामेंट के पास पावर है लॉ बनाने की, और बड़े बड़े मैटर्स, डिफेंस से रिलेटेड मैटर्स, ये सारे मैटर्स जो हैं, बैंकिंग, कम्युनिकेशन, डिफेंस, ये सारे आते हैं यूनियन लिस्ट के अंदर। क्या है? डिफेंस, बैंकिंग, कम्युनिकेशन, ये सब आता है under the union list. Clear है? क्लियर है? अब देखो कॉन्करेंट लिस्ट की बात आती है, कॉन्करेंट लिस्ट की बात आती है तो यहां पे बेटा आपको देखने को मिलेगा एजुकेशन, एजुकेशन के जो मामले हैं ना, ट्रेड, फॉरेस्ट, एग्जाम्पल्स हैं ये, आ जाए लिस्ट, मैं कहती हूँ एग्जाम में आ जाए लिस्ट। थैंक यू बेटा, thanks a lot, thanks a lot बेटा। अगर देखो अपडेट हेल्प क्या कह रहा है, देखो अपडेट हेल्प क्या कह रहा है, अपडेट हेल्प इज सेइंग कि मेरे कैंडिड पब्लिकेशन बुक में ये नहीं है। तुम, मुझे लग रहा है अपडेट हेल्प शुरुआत से भी सेशन में जुड़े नहीं हो। देखो बेटा क्या होता है, देखो मैं एक एक बच्चे को यहाँ पे एड्रेस कर रही हूँ। होता क्या है प्यारा बच्चा, देखो आपको कुछ कॉन्सेप्ट ऐसे हैं जो आपको जानना ही जानना जरूरी है। अगर तुम दो मिनट दे के, अब तुम्हें ये चीज समझ में आई कि नहीं आई, ये चीज तुम्हारी क्लियर हो गई, तुम्हारे पास एक बार नोट्स हो गए, तुम्हें हमेशा तुम्हारे पास ये रहेगा, तुम्हें पता रहेगा, तुम्हें इन फ्यूचर हेल्प करेगा। जो भी तुम आज पढ़ रहे हो बेटा, I guarantee you civics, civics में तुम जो भी पढ़ रहे हो, देखो क्या होता है ना, सरकार, सोसाइटी, पॉलिटिक्स, ये सारी चीजें तुम अपनी लाइफ में हमेशा ही देखोगे, तो ये तुम्हें हमेशा बेनिफिट करेगा, हमेशा बेनिफिट करेगा। तुम्हें खुद की नॉलेज होगी, तुम कम से कम चार लोगों में बता तो पाओगे। अगर नहीं भी सिलेबस में है, वैसे कुछ ना कुछ रिलेटेड क्वेश्चन तो पूछा ही जाएगा, तुम्हें ये तुम्हारे आंसर राइटिंग में बेनिफिट करेगा। समझने की कोशिश करो बेटा, this will benefit you, anyhow it will benefit you. Clear है? चलो आ जाओ, कोई बात नहीं, अगर नहीं है कैंडिड पब्लिकेशन में तो तुम्हें मैंने बता दिया, तुम जान लो इतना, ठीक है। कॉन्करेंट लिस्ट समझ में आ गया। और कॉन्करेंट लिस्ट में कौन लॉ बनाएगा, जल्दी से बता दो, जल्दी से बता दो बेटा, कम ऑन। कॉन्करेंट लिस्ट में बनाएगा लॉ बेटा, ये सारे मैंने कॉन्करेंट लिस्ट के बताए हैं। डिफेंस, बैंकिंग, कम्युनिकेशन एक्सेट्रा जो पूछ रही है बच्ची जैनब जो पूछ रही है, ये बेटा मैंने बताए हैं आपको matters in the union list के। क्लियर हो गया? ठीक है। अब यहां पे मान के चलो, अच्छा एक और स्थिति अराइज होती है, मान के चलो कॉन्करेंट लिस्ट का मैटर है और कॉन्करेंट लिस्ट के मैटर में ये साहब भी लॉ बना देते हैं और ये साहब भी लॉ बना देते हैं, मतलब पार्लियामेंट भी बना देता है और स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज भी बना देती हैं। तो क्या होगा ऐसी स्थिति में, क्या होगा बेटा?
ऐसी स्थिति में बेटा जो पार्लियामेंट में, पार्लियामेंट ने जो लॉ बनाया है ना, वो बेसिकली हो जाएगा prevail over the law which has been made, कि जो लॉ बनाया है यूनियन लिस्ट ने वो लॉ प्रिवेल कर जाएगा स्टेट लिस्ट के ऊपर। ठीक है, आ जाओ नेक्स्ट पे। रेजिडुअरी पावर क्या होती है? मैं सब कुछ रोक दे रही हूं अभी, पहले कमेंट सेक्शन में मुझे ये बता दो कि रेजिडुअरी क्या, रेजिडुअरी पावर क्या होती है, ये कमेंट सेक्शन में मुझे बता दो। आ जाओ। कुछ कह रहा है बच्चा एक, क्या कह रहा है? मैम एक में एजुकेटर्स करके वो कहता है रिवीजन ऐसे नहीं होता। तो रिवीजन कैसे होता है? किताब लेके बैठ जाओ तुम बेटा, पांच चैप्टर हैं, आधी किताब है, पढ़ लो तुम, रिवीजन कर लो। उनसे कह दो, जो एजुकेटर है उनसे कह दीजिए सर ऐसे नहीं होता है तो कैसे होता है। अखिलेश कोई दिक्कत नहीं बेटा, तुम सेशन में बने रहो, तुम्हें बेनिफिट करेगा, don't worry, trust your teacher. ठीक है, आ जाओ जल्दी से पहले बताओ रेजिडुअरी पावर क्या होती है। Come on come on come on, जल्दी से बताओ बेटा। टेम्पररी लॉ कोई कह रहा है, टेम्पररी लॉ कोई कह रहा है, आ जाओ बेटा जल्दी से। क्या होता है? It can make laws in non mention state and concurrent list. बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। निकी ने जवाब दिया है, निकी ने जवाब दिया है। पावर वापस लेना गलत, निकी ने जवाब दिया, आई थिंक निकी ने सही जवाब दिया है। It is Nikki, Nikki OP हो गई भाई, बहुत बढ़िया। सब्जेक्ट वंश खरे की अटेंडेंस ले ली मैंने, निकी ने जवाब दिया है, बिल्कुल करेक्ट है। आरोही, आरोही, निकी, वेरी गुड, सारे बच्चे जवाब दे रहे हैं, ऑसम। यही होता है residuary, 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 the residue remaining, remaining power, remaining matter. Residuary power क्या होती है? जो मैटर ना तो यूनियन में है, ना तो स्टेट में है और ना ही कॉन्करेंट लिस्ट में है बेटा, वो रेसिडुअरी मैटर होता है। और रेसिडुअरी लॉ, रेसिडुअरी मैटर पे लॉ बनाने की पावर किसकी होती है बच्चों? It is parliament's power, parliament की पावर होती है। एक बात बता दूं मैं तुम्हें आज, ये जो बात तुम्हें मैंने बताई है ना अभी, ये बात बड़े लेवल पे लोगों को नहीं पता होती है कि रेजिडुअरी पावर पे लॉ बनाने की पावर, रेजिडुअरी मैटर पे लॉ बनाने की पावर किसकी होती है। ये बड़े बड़ों को नहीं पता होता है, ये बड़े बड़ों को नहीं पता। नरूटो पूछ रहा है how to write properly the answers, answer writing के बारे में सवाल पूछा है भाई।
आंसर राइटिंग क्या होती है पता है? आंसर राइटिंग एक आर्ट होती है, ठीक है। पहले तो भाईजान को मैं ये समझा दूं, आंसर राइटिंग एक आर्ट होती है। और एक पॉइंट यहाँ पे ये याद रखना है बेटा, देखो इजी इजी वे में बता दे रही हूँ, पता नहीं मिलूं ना मिलूं आप लोगों को, Civics का है आज लास्ट, है ना, तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से एक बात समझ लेना बेटा, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से एक बात समझ लेना। सबसे पहले देखना marks, marks allotted to the question, to the question देख लिया तुमने, तुमने देख लिया। सबसे ज्यादा बेनिफिट पता कहां से पाओगे? जो छोटे छोटे मार्क्स होते हैं, छोटे छोटे। देखो ICSE, अगर आप देखो ICSE में डिफरेंस कैसे क्रिएट होता है अदर बोर्ड से, दूसरे बोर्ड से डिफरेंस कैसे क्रिएट होता है। ICSE में लोग क्या करते हैं ना, छोटे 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 क्वेश्चंस पूछ लेते हैं। अगर दस मार्क का क्वेश्चन भी पूछ रहे हैं, दस मार्क्स में एक दो का बना देंगे, एक दो का बना देंगे और एक तीन का बना देंगे या एक और तीन का बना देंगे। इस तरह से मार्क्स डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। अब अगर तीन मार्क्स में बच्चे ने तीन पॉइंट भी लिखा है, दो मार्क्स में चार पॉइंट भी लिख देगा, तो भी एग्जामिनर मजबूर इस बात पे होगा कि वो डेढ़ ही नंबर दे और यहाँ पे ढाई नंबर दे। ये बात होती है। तो इसीलिए डिफिकल्टी लेवल जो होता है बेचारे ICSE वालों का वो बढ़ जाता है, क्योंकि क्या होता है, थोड़ा ज्यादा इलेबरेट होता है, डिटेल्ड होता है, और जो लेवल होता है ना, वो लेवल ये लोग एग्जामिनर एक्सपेक्ट करते हैं कि हाई हो। अब ट्रिक क्या है? ट्रिक ये देखो तुम बस, ट्रिक ये है कि क्वेश्चन से, क्वेश्चन से स्टिक रहो, stick to the question, stick to the question. सबसे पहला पॉइंट तुम्हें लिखना है। दूसरा तुम्हें देखना है कि मार्क्स कितने अलॉट करे गए हैं। मान के चलो दो नंबर का क्वेश्चन है, टू मार्क्स का क्वेश्चन है, ठीक है, क्विट इंडिया मूवमेंट से दो नंबर का सवाल पूछ लिया है और तीन नंबर से सवाल पूछा है आपके क्विट इंडिया मूवमेंट से रिलेशन में ही कुछ पूछ लिया कि और लोगों का क्या रोल रहा या महात्मा गांधी का क्या रोल रहा, क्या क्या चीजें हुई, रेजोल्यूशन कब पास किया गया, मान के चलो ये पूछ लिया तुमसे, ठीक है, तो ये मान के चलो तुमसे पूछ लिया कोई, बेटा ट्रस्ट करो, हर एक टीचर को करो, हर एक टीचर को ट्रस्ट करो। Put your trust in the school teachers, in your, जहां तुम कोचिंग ले रहे हो वहां, जहां तुम ऑफलाइन कोचिंग ले रहे हो वहां भी ट्रस्ट करो, बढ़िया नंबर लाओगे। मान के चलो तुम्हें, अब तुम्हें दो मार्क्स का ये जो क्वेश्चन है क्विट इंडिया मूवमेंट का, ये तुम्हें बहुत बढ़िया से आता है, लेकिन ये जो सवाल है ये तुम्हें नहीं आ रहा है। अब तुम सोच रहे हो कि यार भर दें इसको हम चार पॉइंट दस पॉइंट जितना आ रहा है उतना दो मार्क्स में लिख दें। अरे पाओगे तुम डेढ़ ही नंबर उसमें, तुम उसमें ज्यादा ज्यादा जितना बहुत अच्छा आंसर जो होगा वो भी डेढ़ ही नंबर पाएगा। तो फोकस क्या रहना है, attempt maximum questions, attempt all, ये तुम्हारा क्या रहना चाहिए, एम।
एम क्या होगा? अटेम्प्ट अटेम्प्ट ऑल क्वेश्चंस। सारे सारे सब्जेक्ट्स में ये लागू होगा बेटा, नॉट जस्ट History Civics. सबसे पहले तो सारे तुम क्वेश्चंस अटेम्प्ट करो, उसके बाद तुम चतुराई ये करो कि तुम देखो कौन से क्वेश्चन से क्या मार्क्स अलॉटेड है। अब एग्जाम देने से पहले एक दिन पहले जितना पढ़ लिया उतना पढ़ लिया, सुबह उठ के रिवीजन कर लिया, मस्त रहो, चंगे रहो। एग्जामिनेशन हॉल में जाओ, आराम से देखो कितना टाइम अलॉटेड है कित, और अटेम्प्ट सब कुछ करो। तुम्हें जितना पॉइंट वाइज आ रहा है बढ़िया से पॉइंट लिख दो। तुम ये नहीं देखना चाह रहा है एग्जामिनर, ये नहीं देखना चाह रहा है तुमने कितना पढ़ा, लेकिन एग्जामिनर ये जरूर देखना चाह रहा है कि जो उसने पूछा है क्या वो तुमने पढ़ा है कि नहीं पढ़ा, समझ रहे हो? तो एग्जामिनर जो है, चैप्टर नेम, कौन सा चैप्टर नेम बेटा, ये चैप्टर, ये तुम्हें ट्रिक बता रही हूँ, आंसर राइटिंग लिखा तो है, ये चैप्टर है लो। तो एग्जामिनर तुम्हारी नॉलेज नहीं टेस्ट कर रहा है, एग्जामिनर तुमसे ये नहीं पूछना चाह रहा है कि तुमने उसके उसके ऊपर क्विट इंडिया मूवमेंट पे तुमने रिसर्च करी है, तुम यूनियन पार्लियामेंट के खुद के मेंबर हो, तुम्हें क्या क्या पता है, नहीं पूछना चाह रहा है। Examiner just wants to ask कि क्या जो क्वेश्चन मैंने पूछा है तुम्हें आ रहा है, जो मैंने तुमसे सवाल पूछा है वो आ रहा है। तो you have to stick to the question and you will gain good marks, I assure you. ठीक है, चार मार्क्स के क्वेश्चन में बेटा फोकस ये करो कि एटलीस्ट चार पॉइंट्स लिखो ही लिखो और उनको इलेबोरेट करके लिखो। चार पॉइंट लिख रहे हो, आठ अगस्त को पास हुआ था, उसको मेंशन करो कि वो आठ अगस्त 1942 को पास हुआ था और क्विट इंडिया रेजोल्यूशन पास हुआ था जहां पे डू और डाई का स्लोगन दे दिया गया था। ये सारी चीजें आपको लिखनी है। एमसीक्यूज की हिंट बेटा, बिल्कुल एमसीक्यूज की हिंट मैं दे दूंगी आपको Civics के पोर्शन में एज वेल एज History के पोर्शन में दे दूंगी। एमसीक्यूज में बेटा वन वर्ड वाले जो क्वेश्चंस हैं, जैसे मैंने तुमको बताया जीरो आवर का क्वेश्चन, क्वेश्चन आवर का जो क्वेश्चन बन रहा है, सेशंस का क्वेश्चन बन रहा है, मेंबर जो है कितने साल में रिटायर होते हैं राज्यसभा के, क्या राज्यसभा एक परमानेंट बॉडी है या नहीं, लोकसभा कितने साल के लिए इलेक्ट होती है, कौन सी लोकसभा अभी करेंटली चल रही है और कौन सी लोकसभा के अगेंस्ट मोशन नो कॉन्फिडेंस का पास हुआ था। ये सारी चीजें जो है बेटा, ये सारी चीजें इंपॉर्टेंट हो रही हैं। समझ में आ गया इतना तुम्हें? इतना समझ में आ गया? आगे बढ़ो, ये हो गया ना, यहां पे थे हम लोग। अब स्टेट रेजिडुअरी पावर क्लियर हो गया। स्टेट लिस्ट के जो मैटर्स हैं तो इसमें स्टेट के पास होती है एक्सक्लूसिव पावर लॉ बनाने की। क्या क्या होता है बेटा, क्या क्या होता है इसमें, यहां पे तुम देखो एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर से रिलेटेड जो भी लॉज हैं, या एनिमल हस्बेंड्री हो गया, एनिमल हस्बेंड्री, ये सारे छोटे छोटे ये एग्जाम्पल्स मैं दे रही हूं। इन केस आ गया अगर लेजिस्लेटिव पावर तो ये सब आपको मेंशन करना है। Ordinance making, sorry, ordinance making power जब पार्लियामेंट सेशन में नहीं होती है तो प्रेसिडेंट के पास पावर होती है कि वो ऑर्डिनेंस को पास कर दे। और ऑर्डिनेंस किस तरह से काम करती है, ordinance act as a law, वो लॉ की तरह काम करती है, ठीक है। तो ये किसकी पावर होती है, ये प्रेसिडेंट की पावर होती है बेटा। This is president's power. Ordinance making power president की होती है जब क्या, जब पार्लियामेंट सेशन में नहीं होता है, पार्लियामेंट नॉट इन सेशन, मान के चलो पार्लियामेंट सेशन में नहीं है और कोई ऐसी ग्रेव सिचुएशन है जिसपे लॉ पास करना है, तो ये किसकी पावर हो जाएगी, ये प्रेसिडेंट की पावर हो जाएगी उस पे लॉ बनाने की। इमरजेंसी में बेटा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इमरजेंसी में ये पावर हो जाती है बेटा प्रेसिडेंट की, ये प्रेसिडेंट की पावर होती है। लेकिन इसमें जो है, इसमें कैबिनेट वर्ड आया है, कैबिनेट की रिकमेंडेशन होनी चाहिए। इतना क्लियर हो गया बच्चों, क्लियर हो गया इतना? आ जाओ बेटा आगे बढ़ते हैं। क्लियर? अब देखो फाइनेंशियल पावर्स पे आ जाओ, एक वर्ड में समझेंगे budget. Annual financial statement, annual financial statements जितने भी होते हैं बेटा ये पास होते हैं, ये पार्लियामेंट की यहाँ पे पार्लियामेंट में पास होते हैं, बजट यहाँ पे पास होता है। फाइनेंस मिनिस्टर का जो होता है बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। Who is the current finance minister बता दो, करंट एफएम कौन है। आगे बढ़ते हैं। सप्लीमेंट्री ग्रांट्स, जितना ग्रांट्स जिस जिस मिनिस्ट्री को, जिस भी डिपार्टमेंट को अलॉट होता है, अगर उससे ज्यादा ग्रांट्स की रिक्वायरमेंट होती है, अगर उससे ज्यादा ग्रांट्स की रिक्वायरमेंट होती है, सफिशिएंट, अगर more funds required, more funds required, तो उस टाइम पे बेटा सप्लीमेंट्री ग्रांट्स की मांग हो जाती है। Votes on account, votes on account भी बेटा बजट से रिलेटेड होता है, अगर वो बेसिकली पास नहीं हुआ है उस टाइम पे, तब वोट ऑन अकाउंट से budget, if budget is not passed, क्या होता है, budget is not passed, then बेटा then funds are taken, are taken from votes on account, VOA. Clear? आगे बढ़े बेटा। सैलरीज बहुत ही ज्यादा important, consolidated fund of India, जैसे बैंक में अकाउंट होता है ना, खाता, उसी तरह कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया है as well as consolidated fund of state है। क्या मिल रहा है आपको? Consolidated fund of India plus consolidated fund of state. लिख देना एग्जाम में, एग्जाम में लिख देना consolidated fund of India, consolidated fund of state, ठीक है। अब यहाँ पे पार्लियामेंट ही डिटरमाइन करता है। बात यह आती है कि यहाँ पे फाइनेंशियल पावर्स क्या होती हैं, ये सैलरीज जो होती हैं एमपीज की, एमएलएज की, ये सारी पार्लियामेंट के द्वारा ही डिसाइड होती हैं। टैक्सेस का परमिशन, कौन सा टैक्स इंपोज किया जाएगा, ये पार्लियामेंट का अप्रूवल रिक्वायर्ड होता है, अप्रूवल रिक्वायर्ड होता है। आगे बढ़ो, आ जाओ बेटा जुडिशियल पावर्स पे। अब बता दो तो करवाऊं, तीन पॉइंट्स हैं बेटा, सिर्फ तीन पॉइंट्स, सिर्फ तीन पॉइंट्स हैं। प्रेसिडेंट के इंपीचमेंट में, मतलब रिमूवल, रिमूवल वर्ड वैसे यूज नहीं किया जाता है प्रेसिडेंट के लिए, लेकिन मतलब समझा रही हूं, प्रोसीजर होता है, क्लियर। जजेस के रिमूवल पे, ठीक है, रिमूवल ऑफ जजेस, इसमें भी यही प्रोसीजर फॉलो होता है, क्लियर। और बेटा पनिशमेंट देने के लिए, बेटा पनिशमेंट देने के लिए अगर जैसे आप पार्लियामेंट के काम को ऑब्स्ट्रक्ट कर रहे हो, working of the parliament, civics में तीन क्वेश्चन मिक्स, क्या बेटा मिस हो गया तुम्हारा? कंसोलिडेटेड फंड क्या होता है बच्चे पूछ रहे हैं। कंसोलिडेटेड फंड का मतलब ये होता है बेटा, जो भी एक्सपेंसेस होते हैं, जो भी एक्सपेंडिचर होता है, वो उसमें से ही, उसी फंड में से होता है। हमारी कंट्री का एक फंड है, उसी में से होता है। बेटा Civics में से तो प्रॉपर पूरे पूरे क्वेश्चंस आएंगे, बड़े बड़े क्वेश्चंस, लेंथी क्वेश्चंस, और आपके शॉर्ट क्वेश्चंस अलग आएंगे, फिल इन द ब्लैंक्स, ये सारी चीजें अलग आएंगी। प्रिंस गुप्ता पूछ रहा है इंग्लिश का मैराथन होगा? बेटा मुझे सच बताऊं, मुझे कोई इस बारे में नॉलेज नहीं है, अगर होती है तो बिल्कुल अपडेट कर दिया जाएगा चैनल पे, डोंट वरी बेटा, ठीक है। वेरी नाइस बेटा, 97 मार्क्स मिले History Civics में, awesome Arpit, very nice, keep it up. आ जाओ, पनिशमेंट, अपनी पनिशमेंट जुडिशियल पावर होती है ये पार्लियामेंट की, कि अगर कोई कंटेम्प्ट हो रहा है, अगर कोई पार्लियामेंट का काम है, अगर उस पर रोक लगाई जा रही है तो उस पर पनिशमेंट दे सकता है। जुडिशियल बता रहे हो नहीं है तो हम भैया आगे बढ़ जा रहे हैं, हम क्या बताएं। आ जाओ बहुत ही खतरनाक चीज पे, ठीक है, खतरनाक चीज पे आ जाओ बेटा। कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक, बिल्कुल Civics के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स <clears throat> मैं सेशन के एंड में हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट एंड में मैं बताऊंगी, हंड्रेड परसेंट बताने वाली हूँ, ठीक है। सेशन एंड होगा उसके बाद बताती हूँ। आ जाओ बेटा, बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट देखने जा रहे हैं हम लोग, ठीक है, बहुत ज़रूरी पार्ट है ये। अमेंडमेंट से क्या समझते हो पहले ये बताओ, अमेंडमेंट से क्या समझ में आता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, ये ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
पहले बताओ अमेंडमेंट से क्या मतलब समझ में आता है? प्रोरूग, देखो प्रोरूग का मतलब होता है कि देखो या तो फिर डिसॉल्व कर दे, सस्पेंड कर देना, टेम्पररी सस्पेंशन। बेटा लाइफ का टाइम पीरियड अभी नहीं पता है, कैंसिल। अरे अमेंडमेंट का मतलब बताओ यार, <laughs> अमेंडमेंट का मतलब बताओ यार कमेंट सेक्शन में। नॉट इन सिलेबस, कौन कह रहा है not in syllabus? Change in the constitution, change in the constitution. Dates के चार्ट, डेट्स के चार्ट भी बेटा देख लूंगी मैं, प्रोवाइड अगर चाहिए है, मुझे पता नहीं है तुम्हें चाहिए अभी, फिर आप सोचोगे मैम ने दिया नहीं, I don't know you require it. If the person is more experienced than his age, can he join the parliament? Of course, age क्या, मोर एक्सपीरियंस कोई मैक्सिमम टर्म नहीं है बेटा, 25 साल से बड़ा होना चाहिए और राज्यसभा ज्वाइन करने के लिए 30 साल से बड़ा होना चाहिए। Change in the constitution, change, ठीक है, बच्चे कह रहे हैं चेंज, ठीक है। अमेंडमेंट का क्या मतलब होता है? कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड कर देना, उसकी प्रोविजंस को चेंज कर देना या डिलीट भी कर देना। चेंज और deleting the provisions of the constitution, इसको कहते हैं अमेंडमेंट। इतनी बात समझ में आ गई? अमेंडमेंट कौन से आर्टिकल में दिया गया है? आर्टिकल 368, 368 of the constitution, of the constitution of India provides for the procedure of amending the constitution. किस तरह से अमेंड करेंगे, क्या प्रोसीजर होगा, ये दिया है आर्टिकल 368 में। ये लिख दोगे हिल जाएगी टीचर, ये लिख दोगे हिल जाएगी टीचर, ठीक है। अब ये कैसे होता है, ये कैसे होता है बच्चों? ये किया जाता है by the both houses of the parliament. इसीलिए तो इसके, इस हेडिंग के अंडर पढ़ रहे हैं हम लोग, इसको इस हेडिंग के अंदर पढ़ रहे हैं। राज्यसभा और लोकसभा दोनों को मिला के क्या फंक्शन है? It is important to remember that the constitution amendment bill can be uh, introduced only in the parliament. सारे बेटा, सारे ही इंट्रोड्यूस किए जा सकते हैं, पार्लियामेंट में ही इंट्रोड्यूस किए जाते हैं। क्लियर है? अमेंडमेंट का समझ में आ गया? 42nd amendment act is known as the mini constitution. Indira Gandhi ji के टाइम पे हुआ था ये, ये इंदिरा गांधी के रिजाइम में हुआ था और इसको मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कहते हैं। इन्होंने हिला के रख दिया था कॉन्स्टिट्यूशन। कॉन्स्टिट्यूशन में बहुत सारे चेंजेस करे थे इंदिरा गांधी ने, बहुत सारे चेंजेस करे थे। समझ में आ रहा है? डेट चार्ट चाहिए अभी प्रिया कह रही है। फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट में बहुत सारे चेंजेस हुए थे बेटा।
अब देखो एक बात समझ लो, अमेंडमेंट में both houses of the parliament होते हैं, इतना समझ में आ गया। अब यहाँ पे क्या होता है, टोटल मेंबरशिप की मेजॉरिटी चाहिए होती है, साथ ही साथ majority of the two third member present and voting. Total membership, एक तो मतलब टोटल मेंबरशिप से क्या मतलब हुआ, पचास परसेंट होने चाहिए, साथ ही साथ two third members, two third members present and voting ये होने चाहिए। और इंपॉर्टेंट बात, सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि अगर कोई फेडरल प्रोविजन है, अगर कोई कॉन्स्टिट्यूशन का फेडरल प्रोविजन है, जैसे कि fundamental rights, centre state relations, इन सारे प्रोविजंस को अगर अमेंड करना है आपको, तो आपको क्या लाना होगा, आपको सारे स्टेट से, हाफ ऑफ द स्टेट से बेटा, हाफ ऑफ द स्टेट से आपको रैटिफिकेशन लाना होगा। You have to bring the ratification, उनका नाम, उनका साइन लाना होगा कि हम अग्री करते हैं कि आप ये फेडरल प्रोविजन को अमेंड कर दो। समझ में आ रहा है? तो फेडरल प्रोविजन अगर है कोई तो उसमें रैटिफिकेशन चाहिए है, रैटिफिकेशन ऑफ स्टेट्स। क्लियर हो गई इतनी बात? बात क्लियर हो गई बच्चों? प्यारे बच्चे पढ़ रहे हैं। क्या रिपीट करना है जल्दी से बताओ कुशाल सिंह, जल्दी से बताओ क्या रिपीट करना है। sst के एमसीक्यूज चाहिए, मानस भी कह रहा है रिपीट करना है। क्या रिपीट करना है? कुशाल कह रहा है, क्या बताओ तो ये रिपीट करना है पूरा। ठीक है, देखो अमेंडमेंट का मतलब क्या होता है, टू चेंज और टू डिलीट। ये जो बात पढ़ रहे हो ना आप, ये हमेशा एक चीज याद रखना, it is for the betterment, it is for the betterment of the constitution and finally the people of India. ठीक है, कैसे कहते हैं हम लोग, we the people of India having solemnly resolve to constitute India into, इस तरह से जो हमारा प्रियम्बल कहता है, तो ये किस लिए होना चाहिए, ये बेटरमेंट के लिए होना चाहिए। ठीक है, बेटरमेंट के लिए चेंज और डिलीट करते हो। साथ ही साथ कहां पे मेंशन्ड है, आर्टिकल 368 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन में ये मेंशन्ड है। और इसमें कौन भागीदारी लेता है, both houses of the parliament, जहां पे टोटल मेंबरशिप होनी चाहिए, दैट इज 50% और two third of the members present and voting. और अगर कोई फेडरल प्रोविजन अमेंड करना है तो वहां पे आपको रैटिफिकेशन चाहिए है स्टेट्स का। रैटिफिकेशन का मतलब ये होता है बेटा कि स्टेट्स इस चीज को अक्नॉलेज करें कि हाँ हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का ये फेडरल प्रोविजन अमेंड किया जा रहा है। ठीक है, चैप्टर खत्म होने वाला है बेटा, चैप्टर खत्म होने वाला है, आपको बने रहना है, बने रहना है बेटा, बस खत्म होने वाला है।
बहुत बढ़िया तरीके से तुम लोग ने पढ़ा है इसको, बहुत अच्छा है, बहुत ही बढ़िया है। अब देखो एग्जीक्यूटिव के ऊपर कंट्रोल कैसे होता है पार्लियामेंट का, क्या पढ़ने जा रहे हैं? पार्लियामेंट, ये बेटा सिलेबस में है, अब ये बोलो नहीं है। कंट्रोल्स द एग्जीक्यूटिव, अभी तक हम लोग पार्लियामेंट के बारे में पढ़ रहे थे, राइट? अब देखो किस तरह से करता है, आ जाओ, हम लोग पढ़ने जा रहे हैं बेटा कंट्रोल किस तरह से करता है। सबसे पहले बेटा, सबसे पहले इंटरपेलेशन किस तरह से करता है, यहाँ पे मेथड्स हैं बेटा। इंटरपेलेशन क्या होता है यहाँ पे? इंटरपेलेशन से एक चीज याद रखना बच्चों, ये क्वेश्चन से रिलेटेड है, इंटरपेलेशन क्वेश्चन से रिलेटेड है, क्वेश्चन आवर जहां पे बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं मिनिस्टर्स से, ठीक है, तो ये क्वेश्चन आवर से आप इसको लिंक कर लेना इंटरपेलेशन। साथ ही साथ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस किस तरह से होता है, कंट्रोल किस तरह से करता है, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस। अब ये क्या मतलब है, इसका मतलब समझ रहे हो? इसका मतलब बताओ पहले। Control over the executive, control over the executive का मतलब बता दो। कंट्रोल ओवर द एग्जीक्यूटिव मतलब बता दो बच्चों। कंट्रोल ओवर द एग्जीक्यूटिव, कौन एग्जीक्यूटिव के ऊपर कंट्रोल कर रहा है? अब इसको समझो, इन सारे मेथड्स के थ्रू, इसके थ्रू, इसके थ्रू पार्लियामेंट जो है एग्जीक्यूटिव के ऊपर कंट्रोल करता है। अब यहां पे ऑपोजिशन ला सकता है वोट, ऑपोजिशन ला सकता है वोट, ठीक है। साथ ही साथ एडजर्नमेंट मोशन, एडजर्नमेंट मोशन, सारे सारे टॉपिक्स हटा दो, इस टॉपिक पे बात करेंगे। एडजर्नमेंट मोशन लाया जाता है किसी बड़े पब्लिक इंपॉर्टेंस के मैटर पे, अभी हम लोग ने पढ़ा है इसको, एडजर्नमेंट मोशन, क्लियर? आ जाओ नेक्स्ट पॉइंट पे। Interpellation, vote of no confidence, adjournment motions और other monetary controls, other monetary controls. Control over executive कैसे होता है, ये सवाल बेटा आ गया। और अगर जवाब नहीं दिया तुम लोगों ने, अगर जवाब नहीं दिया तुम लोगों ने, तब देखना, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं बेटा, आगे बढ़ते हैं और आज आते हैं एक बहुत ही धमाकेदार टॉपिक पे। बहुत ही धमाकेदार टॉपिक है बेटा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत ही धमाकेदार है बेटा। इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सेशन के एंड में मैं बताऊंगी, डोंट वरी। इसके इंपॉर्टेंट सेशंस कमेंट से, अ, ने, अभी, अ, सेशन खत्म होते ही बताएंगे। आ जाओ बेटा, exclusive power of the Rajya Sabha. पहले बताओ आईएएस, आईएएस एग्जामिनेशन जो होता है ना, ये किसके अंडर आता है? ये all India, all India services के अंदर आता है, ठीक है, ऑल इंडिया सर्विसेज के अंदर आता है। तो इसमें अच्छा, एक्सक्लूसिव पावर का मतलब समझ लो। एक्सक्लूसिव पावर का मतलब ये होता है कि ये पावर सिर्फ और सिर्फ राज्यसभा के पास है और किसी के पास नहीं है। नो अदर पर्सन और नो अदर ऑर्गेनाइजेशन और no other organ of the government has the power except the Rajya Sabha, ठीक है, एक्सेप्ट द राज। क्या नहीं समझ में आया? पोक एक्वा कह रहा है, कुछ समझ नहीं आया, जल्दी से बताओ क्या नहीं समझ आया। Civil service examination, absolutely correct. तो ये क्या होता है, इसको क्रिएट करवाता है कौन? राज्यसभा एज ए एक्सक्लूसिव। लैग है, लैग लैग लैग, अब हुआ सही, ठीक है, चलो ठीक है। तो इमरजेंसी के टाइम पे क्या होता है? इमरजेंसी के टाइम पे भी यही होता है, राज्यसभा और, अ, राज्यसभा जो होती है वो जब लोकसभा सेशन में नहीं होती है तो it is the de jure, de jure parliament. Refresh हो गया बेटा, रिफ्रेश हो गया। अच्छा एक बार थम्स अप कर दो जल्दी से, जल्दी से थम्स अप कर दो बेटा। हेलो, थम्स अप कर दो। हाँ आ गया, आ गया, आ गया, ठीक है, समझ में आ गया। ये एक्सक्लूसिव पावर हो गई आपकी। अब यहाँ पे क्या है बेटा, नेशनल इंटरेस्ट पे ऑल इंडिया सर्विस वाला देख लिया हम लोगों ने। अगर लोकसभा डिसॉल्व होती है इमरजेंसी में, राज्यसभा हो जाती है। और आर्टिकल 249 में ये पावर कहाँ पे दी है, ये याद रख लेना बेटा। अगर, अगर एक्सक्लूसिव पावर पे क्वेश्चन आता है ना, तो यहाँ पे आर्टिकल 249 याद रखना। आर्टिकल 249 में ये जो पावर है ना नेशनल इंटरेस्ट पे, नेशनल इंटरेस्ट वाली जो पावर है, ये आर्टिकल क्या रिपीट करना है, चलो अच्छा अच्छा एक सेकेंड, देखो यहाँ पे हम लोग कर रहे थे कंट्रोल ऑफ द एग्जीक्यूटिव, ये कर लिया था। अब हम लोग आ गए exclusive power of the Rajya Sabha पे। एक्सक्लूसिव पावर क्या होती है मैम? एक्सक्लूसिव पावर का मतलब होता है एक ऐसी पावर जो कॉन्स्टिट्यूशन के माध्यम से सिर्फ और सिर्फ राज्यसभा को दी गई है, ना लोकसभा के पास है, ना प्राइम मिनिस्टर के पास है, ना प्रेसिडेंट के पास है, किसी के पास नहीं है, सिर्फ और सिर्फ राज्यसभा के ही पास है। इसमें सबसे पहले क्या है, आईएएस एग्जामिनेशन को कंडक्ट कराना, आर्टिकल 249 नेशनल इंटरेस्ट पे लॉ बनाना। किस पे नेशनल इंटरेस्ट पे लॉ बनाएगा, किस पे? स्टेट लिस्ट पे, स्टेट लिस्ट पे लॉ बना सकता है, लॉ बना सकता है स्टेट लिस्ट पे आर्टिकल 249 में। एक बात ये हो गई। साथ ही साथ जब इमरजेंसी डिक्लेयर करी हुई है आर्टिकल 352 में, जब नेशनल इमरजेंसी है, आपातकालीन की सिचुएशन है हमारी कंट्री में, आपातकालीन हो गया है हमारी कंट्री में, पूरी तरह से इमरजेंसी लगा दी गई है, फंडामेंटल राइट्स को सस्पेंड कर दिया है, तो लोकसभा अगर डिसॉल्व हो गई है तो वहां पे क्या होगा, राज्यसभा हो जाएगी। डी जूरे मैम, जेई किसके अंडर में आता है, जी किसके अंडर, क्या बोल रहे हो बेटा? बहुत बढ़िया। कुमुद दीक्षित का तुम देखो, कुमुद दीक्षित जैसा जो है वो होना चाहिए, कॉन्फिडेंस, जज्बा होना चाहिए। हाई जोश है इसका, जोश देख रहे हो, कह रहा है Civics आज पूरी पढ़ के जाऊंगा, चार बजे कोचिंग भी नहीं जाऊंगा। कोचिंग वाली मैम को बता दो कि मैम कल मैं कर लूंगा जो आप करवाओगी, आज मैं नहीं आ पाऊंगा। लव यू बेटा, थैंक यू बेटा, thank you, thank you, thank you, thank you. आप लोग हो, आप जैसे प्यारे बच्चे हो तभी तो हम लोग हैं। मैं तो हमेशा यही कहती हूँ, टीचर को टीचर, हम लोग तो आम, we are just common normal people, तुम लोग बनाते हो, किस बात की टेंशन है? सुमैया कह रही है, सुमैया पहली बात तो ये सुन लो, मेरी सिस्टर का नाम भी सुमैया है, तो बेटा टेंशन लेनी नहीं है, उसका भी एग्जाम चल रहे हैं, वो भी क्लास ट्वेल्थ में है, तुम लोग class 10th में हो, तो टेंशन वेंशन मत लो। जीशान खान हेलो, सुमन हाय, हाय बेटा, अर्चना को हाय बोल रही थी, ओहो। पुष्कर मैम पानी पी लीजिए, चक्कर आ सकता है, तो फिर हमको Civics कौन पढ़ाएगा? <laughs> बेटा you are the best, I am not the best, you guys are the best. किस बात की प्रॉब्लम हो रही बेटा, डोंट वरी, बढ़िया से हो जाएगा सब, सब सब कुछ हो जाएगा। sst चाहे सीबीएसई वाले हो चाहे icse वाले हो, सिर्फ रिवीजन कर लो। अब, अब क्या टाइम आ रहा है, अब नई चीजें मत पढ़ो, don't study new things. Exam अगर, मतलब ये मैं दस दिन पहले वालों के लिए नहीं कह रही हूँ, जिनके एग्जाम्स एक दो दिन बच रहे हैं, अब सिर्फ और सिर्फ देखो टारगेट क्या होना चाहिए। देखो ये मैं ये वाली जो स्लाइड्स है ना, ये मैं एंड में लगा दूंगी। एग्जाम टारगेट क्या होना चाहिए, एक छोटी सी टिप दे रही हूँ।
लिख इसलिए रही हूँ ताकि याद रहे कि मैम ने ये टिप दी थी। एग्जाम टिप ये है, अगर एग्जाम में देखो, एग्जाम मान के चलो दो तारीख को है, ठीक है, और आज इकतीस तारीख है, आज इकतीस तारीख है, तो थर्टी फर्स्ट को या थर्टीएथ है, अब इस टाइम पे तुम क्या करोगे? इस टाइम पे, इस टाइम पे बच्चा तुम्हें सिर्फ और सिर्फ रिवाइज करना है और डेयर मत कर लेना, don't dare to, dare to study new things. अगर तुम्हारा न्यूमेरिकल्स वाले सवाल हैं वो सब लगा सकते हो, वो सब लगा सकते हो। Don't dare to study new things, just revise. यहाँ पे क्या है, यहाँ पे क्या आ जाता है, revision, revision is the, is the key. बच्चों तुम लोगों ने पढ़ा सब कुछ है, ट्रस्ट मी सब कुछ पढ़ा है, एक एक बच्चे ने सब कुछ पढ़ा है बेटा, सब कुछ पढ़ा है आप लोगों ने, बस ये करना है आपको, ये करना है, रिवीजन इज द की। अब कुछ नहीं करना है। अगर इतना टाइम बचा है एक दो दिन का, तब तुम नई चीजें मत पढ़ो, लेकिन अगर टाइम बच रहा है तब पढ़ सकते हो। समझ में आ गई? ये समझ में आ गया जो बच्चों को नहीं आ रहा था? ये समझ में आ गया कि नहीं, ये बता दो। आ जाओ, ठीक है, बड़े आगे ना आगे बढ़ सकते हैं। एक्सक्लूसिव पावर राज्यसभा की कवर हो गई है बच्चों। बता दो मानस कहाँ रहते हो, बता दो, बता दो कहाँ रहते हो। डर गए हम यार, ऐसे बोल रहे हो, पता है आपको मैं कहाँ रहता हूँ, बताओ। लव यू बच्चों, love you, you are very sweet. सारे बच्चे बहुत अच्छे हैं यार, बहुत अच्छे हैं। हिंदी में भी sst पढ़ा लो, हिंदी में तो है बेटा, हिंदी में तो है बच्चों। चार दिन जिनका बचा है, तुम लोग ऐसा करो टाइम डिवाइड कर लो। देखो चौबीस घंटे हैं, ट्वेंटी फोर आवर्स हैं, ट्वेंटी फोर आवर्स में आठ घंटा हटा दो, आठ घंटा हटा दो स्लीप, इसको भी लिख ही देती हूँ ना, इसको भी लिख देते हैं आप लोगों के लिए। देखो ट्वेंटी फोर आवर्स हैं, ट्वेंटी फोर आवर्स में तुम्हारा हो गया आठ घंटा स्लीप, स्लीपिंग टाइम हो गया तुम्हारा, आठ घंटा सो लिए, आठ घंटा हटा दिया मैंने, ठीक है, आठ घंटा हटा दिया मैंने। अब देखो तुम आठ घंटे के स्लीप के बाद, आठ घंटे के स्लीप के बाद पूरे दिन में मैंने तुम्हारा तीन घंटा निकाल दिया, थ्री आवर्स निकाल दिया तुम्हारा, अ, फूड टाइम, फूड बेदिंग हाइजीन वाला टाइम हो गया, प्ले टाइम हो गया इसी में, ठीक है। तीन घंटे में करना है सब तुम्हें, ये तुम्हें तीन घंटे में करना है। अब तुम्हारे पास कितने बच रहे हैं? तुम्हारे पास बच रहे हैं ग्यारह घंटे। अब तुम क्या करो, अब तुम्हारे पास चार दिन जिनके बचे हैं पेपर के, चार दिन बचे हैं। अब देखो तुम क्या करो, अब तुम ग्यारह घंटे में पांच घंटे, फाइव आवर्स स्टडी कर सकते हो, स्टडी कर सकते हो, समझ में आ रहा है। लेकिन ये जो छह घंटे हैं ना, ये क्रूशियल छह घंटे हैं। इन सिक्स आवर्स में, इन सिक्स आवर्स में रिवाइज करो, और रिवाइज सिर्फ फर्स्ट पेपर मत करो, सेकेंड, थर्ड, फोर्थ जितने भी पेपर हैं उन सबको रिवाइज करो। सिक्स आवर्स में तुम रिवाइज करो। ये तुम्हारा टाइम होना चाहिए बेटा, ये तुम्हारा डिवीजन होना चाहिए, इस तरह से तुम्हारा डिवीजन होना चाहिए। क्लियर है? समझ में आ गया? अब इतना तो होना ही चाहिए, अगर ये नहीं हो रहा है, इतना नहीं हो रहा है, आई थिंक आठ घंटा बहुत होता है। ये इसको तुम अगर इसको चाहो तुम इसको सिक्स आवर्स करो, सिक्स आवर्स करो, लेकिन इसको कम मत करना। इसको मैं कम करने के लिए नहीं कहूंगी, इसको मैं करने के लिए नहीं कम कहूंगी, इसीलिए नहीं कहूंगी क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब आ जाओ, पढ़ लो बेटा यार, आ जाओ। हम लोग ने एक्सक्लूसिव पावर राज्यसभा की देख ली, हम लोग ने एक्सक्लूसिव पावर राज्यसभा की देख ली, आ जाओ आगे। अब लोकसभा पे आ जाओ। सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट, इससे पहले मैं बताऊं तुम लोग बता दो कमेंट सेक्शन में, सबसे इंपॉर्टेंट बेटा क्या है? सबसे इंपॉर्टेंट है बेटा जो नो कॉन्फिडेंस मोशन होते हैं, no confidence motions, no confidence motion can only be passed, can only be passed in the, in the Lok Sabha. सिर्फ यही हो सकता है, एक्सक्लूसिव पावर है ये लोकसभा की। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट पॉइंट बेटा, next point very very important, money bill. बच्चे रट रहे थे क्लास की शुरुआत होते ही, money bill, money bill, money bill, ले लो money bill. Money bill can only be introduced, only be introduced in the Lok Sabha, in the LS. और मनी बिल को एक बात ये बता दो गुरुजी, मनी बिल को कौन डिटरमाइन करता है कि ये मनी बिल है? कौन डिटरमाइन करता है? It is the speaker who determines that whether a bill is a money bill और नॉट। क्लियर हो गया?
आप देखो, आप देखो यहाँ पे तीसरा पॉइंट ये है कि जब डेडलॉक होता है, व्हेन देयर इज डेडलॉक, मैंने बताया, तब लोकसभा जो होता है, लोकसभा जो होता है वो पावरफुल होता है स्लाइटली, यही मैंने आपको शुरुआत में भी बताया था। क्लियर हो गया? डन, एक्सक्लूसिव पावर हो गई। आ जाओ आगे बढ़ते हैं। ये बताओ किसको किसको पता है आर्टिकल 370, आर्टिकल 370 और 35 ए के बारे में किसको किसको पता है ये बता दो जल्दी से। भर डालो कमेंट सेक्शन, भर डालो, इससे भर डालो, कम ऑन। देखो ओरिजिन कैसे हुआ 370 35 ए, जब ब्रिटिश रूल एंड हो जाता है इंडिया में और इंडिपेंडेंस मिल जाती है, तो 15 अगस्त 1947 को इंडियन, इंडिया को इंडिपेंडेंस मिलती है। जम्मू कश्मीर प्रिंसली स्टेट होता है, वो इंडिपेंडेंट हो जाता है, वो भी इंडिपेंडेंट हो जाता है, नहीं चूज करता है इंडियन यूनियन के साथ ज्वाइन करने को, नहीं चूज करता है। इसीलिए इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट जो है प्रिंसली स्टेट्स को ये पावर दे देता है, ये नहीं ज्वाइन करता है। अब वहाँ पे क्या होता है, एक इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन साइन करना रहता है उन सारे स्टेट्स को, उन सारे प्रिंसली स्टेट्स को। तो शुरुआत में क्या हुआ, जम्मू एंड कश्मीर के जो रूलर थे महाराजा हरि सिंह, कौन थे? महाराजा हरि सिंह, ये बेटा आपकी नॉलेज के लिए है, ठीक है। तो महाराजा हरि सिंह ये डिसाइड करते हैं कि या पाकिस्तान और इंडिया को नहीं ज्वाइन करेंगे और रिमेन करेंगे इंडिपेंडेंट, बट एक अटैक होता है कबाई, कबायली ट्राइब से, ठीक है, और इसको पाकिस्तान आर्मी के द्वारा करवाया जाता है। हरि सिंह इंडिया से हेल्प लेते हैं और ये इंडिया से ज्वाइन करना चाहते हैं, ये इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन साइन कर लेते हैं। तो इससे होता क्या है <coughs> बच्चों, होता ये है कि यहाँ पे इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन साइन हो जाता है और इंडिया के साथ ये ज्वाइन कर लेते हैं। लेकिन इंडिया क्या उस टाइम पे क्या होता है, इनको स्पेशल ट्रीटमेंट दिया जाता है जम्मू एंड कश्मीर को, इनको कुछ स्पेशल पावर्स दी रहती हैं, वही स्पेशल पावर्स जो हैं अब रिवोक कर ली गई हैं। क्या है स्पेशल पावर्स रिवोक्ड? क्लियर? तो इसके डिटेल में नहीं जाते हैं, बिल्कुल भी नहीं, आगे बढ़ते हैं। आ जाओ, पहले इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देख लो। दो मिनट के लिए ब्रेक नहीं दे रही हूं, यहीं पे बैठी हुई हूं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखो पहले, कहीं नहीं जा रही हूं, यहीं पे बैठी हुई हूं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बता दो। What do you understand by the term federalism? What do you understand by the term federalism? Important term है फेडरलिज्म, क्या कह, क्या समझते हो इससे? ये एक तो ये सवाल हो गया। What is the union parliament comprise of, who heads it? बड़ा ही इंपॉर्टेंट सवाल है, बड़ा ही इंपॉर्टेंट सवाल है।
अब देखो क्वालिफिकेशन क्या होती है लोकसभा का मेंबर बनने के लिए, साथ ही साथ एंटी डिफेक्शन लॉ क्या होता है, एंटी डिफेक्शन लॉ क्या होता है बता दो भाई, एंटी डिफेक्शन लॉ क्या होता है। ठीक है, ये सारे इंपॉर्टेंट हो गए आपके। इंपॉर्टेंट क्या है, ये चार क्वेश्चंस हैं जो तैयार कर ही लो, बढ़िया रहेंगे आपके लिए, ये तो तैयार कर ही लो। ठीक है, अब तो बेटा जो बच्चे पूछ रहे हैं और कितनी देर, अब तो पहला चैप्टर खत्म हुआ है, पहला चैप्टर अब तो खत्म हुआ है। आ जाओ बेटा, अब शुरू किया जाए, शुरू किया जाए बच्चों। चलो बेटा शुरू करते हैं, एक सेकेंड बस रुकना, एक सेकेंड बेटा। तो आवाज आ रही है बेटा? आवाज आ रही है बेटा? आवाज क्लियर है? ब्रेक बेटा कहाँ से मिल जाएगा, इतना थोड़ी ना पड़ा है जो ब्रेक मिल जाएगा तुम्हें। ब्रेक व्रेक नहीं मिलेगा, वेट कर रही हूँ यहीं पे, और ठीक दो मिनट तक वेट करूंगी, सिर्फ दो मिनट तक। आ जाओ जो लेके आना है, ठीक दो मिनट तक वेट करूंगी। थर्टी थ्री हो रहा है, थर्टी फाइव पे शुरू कर दूंगी लेक्चर में। चलो जल्दी जाओ, जल्दी आ जाओ बेटा। मेरा नाम है इसरा, मेरा नाम है इसरा और मैं आप लोगों को History Civics पढ़ा रही हूँ। स्लो क्या बेटा, स्लो क्या मानस, आप ब्रेक मांग रहे हो बेटा, मैं स्लो कहाँ हो गई, मैं शुरू कर दूंगी चैप्टर अभी। अच्छा, ये यूनियन पार्लियामेंट वाला चैप्टर पता है कितना बड़ा चैप्टर था? पूरा लोकसभा, स्पीकर, राज्यसभा, एक्सक्लूसिव फंक्शंस। तुम्हें क्या लग रहा है, फिर पढ़ा उड़ा दूंगी तो समझ में नहीं आएगा। इंपॉर्टेंट चैप्टर बता दें, पांचों चैप्टर इंपॉर्टेंट है बेटा, पांचों चैप्टर इंपॉर्टेंट। सब ऑर्डिनेट कोर्ट्स वाला जो है उसमें से आई थिंक लोक अदालत से सवाल पूछा जा सकता है, बाकी सारे चैप्टर्स जो हैं वो इंपॉर्टेंट है।
इंपॉर्टेंट चैप्टर सेशन के एंड में बताएंगे, History Civics दोनों के। तैंतीस हो रहा है, पैंतीस पे शुरू करेंगे, कोई ब्रेक नहीं मिल रहा है कुशाल, मैं दो मिनट के लिए ब्रेक दिए हूँ, बस दो मिनट में जो है मैं शुरू करूंगी। चौंतीस हो गया है, पैंतीस पे शुरू कर देंगे। बताओ तुम लोग, बताओ और बढ़िया से, क्या पहला पेपर कौन सा है ये बताओ, पहला पेपर कौन सा है? I am starting Adarsh, I am just waiting for two minutes. Fail हो गए हो अभी, एग्जाम हो गए क्या जो फेल हो गए हो आप? चलो ठीक है, हो गया है यार, शुरू करते हैं यार। नया चैप्टर है प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट। सबसे पहले बच्चे कुछ शुरुआत में सेपरेशन ऑफ पावर की बात कर रहे थे, कुछ बच्चे सेपरेशन ऑफ पावर की बात कर रहे थे, सेपरेशन ऑफ पावर की कुछ बच्चे बात कर रहे थे। बताओ क्या जानते हो बेटा, क्या जानते हो बेटा सेपरेशन ऑफ पावर के बारे में, क्या जानते हो? किन तीन विंग्स में जो है डिवीजन होता है, किन तीन विंग्स में डिवीजन होता है बेटा? सबसे पहले क्या आता है? एग्जीक्यूटिव। दूसरा क्या आता है? लेजिस्लेचर, अभी अभी पढ़ लिया है लेजिस्लेचर। फिर क्या आता है? जुडिशरी। क्या कोई चौथा पिलर भी है? क्या कोई चौथा विंग भी है बेटा? क्या कोई चौथा विंग भी है? Three wings, three wings pillars. क्या कोई चौथा विंग भी है ये बता दो। एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेचर और जुडिशरी। सबसे पहले एग्जीक्यूटिव, ऐसा कोई डिमार्केशन नहीं है। लेजिस्लेचर अभी अभी कवर किया है, जुडिशरी आगे देखने वाले हैं। अब हम लोग कहाँ आ रहे हैं? धीरे धीरे आ रहे हैं एग्जीक्यूटिव पे, उसके बाद आएंगे जुडिशरी पे। <clears throat> पार्लियामेंट कवर कर लिया हमने, लेजिस्लेचर, या अगर आप कह लो पार्लियामेंट कहना है तो पार्लियामेंट कह लो, पार्लियामेंट कवर कर लिया है अभी अभी, the union parliament just covered, ठीक है। अब देखो, अब यहां पे जो थर्ड फोर्थ पिलर की हम बात कर रहे हैं ना, फोर्थ पिलर अब आजकल जो मीडिया है ना, मीडिया को माना जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट रोल हो गया है मीडिया का। आगे बढ़े बेटा, सबसे पहले पिक्चर किसकी दिख रही है? कमेंट सेक्शन भर दो, भर दो कमेंट सेक्शन बेटा, किसकी पिक्चर दिख रही है? पिक्चर बता दो किसकी दिख रही है।
बहुत ही इंपॉर्टेंट हस्ती हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट हस्ती हैं बेटा, बहुत ही बड़ी हस्ती हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट हस्ती हैं बेटा। Correct, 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 absolutely correct. Fifteenth president of India, the very very famous, बहुत ही ज्यादा इनका जो, अ, इलेक्शन हुआ था बहुत ही फेमस रहा है, बहुत ही चर्चित रही हैं ये। She is a very big personality. किसकी बात कर रहे हैं हम लोग? We are talking about Draupadi, Draupadi Murmu. Why it is, why she is important? She is the second women president of India. Second women president of India. Very important. Who was the first women president of India? पहली women president कौन थी इंडिया की? She belongs to, she belongs to Odisha. She belongs to Odisha. और ये झारखंड की, झारखंड की, ये झारखंड की गवर्नर भी रही हैं, गवर्नर भी रही हैं झारखंड की, और बहुत ही इंपॉर्टेंट रही हैं क्योंकि she belongs to tribal community, tribal community. और बहुत अच्छा लगता है जब इस तरह से हमारा देश जो है वो प्रोग्रेस करता है। इससे ज्यादा हम लोगों को और क्या चाहिए, राइट? ठीक है, बहुत बढ़िया, भर दिया यार तुम लोगों ने, बहुत बढ़िया। ठीक है, तो प्रेसिडेंट शुरू होने जा रहा है बच्चों, प्रेसिडेंट शुरू होने जा रहा है। आओ देखते हैं प्रेसिडेंट के बारे में क्या-क्या जानते हैं हम लोग और आप लोग। सबसे पहले तो ये लिख लो बेटा, सबसे पहले तो ये लिख लो, executive power, executive head of the state, executive head of the state is the president. ये रही हमारी president, she is the president. Very good. Odisha को बिलोंग करते हैं, उड़ीसा को बिलोंग करते हैं। झारखंड की बेटा, ये झारखंड की भी गवर्नर रही हैं, ठीक है। और बताएँ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है बेटा, सुप्रीम कमांडर प्रेसिडेंट क्या होता है पता है? सुप्रीम कमांडर होता है बेटा of defence, of defence forces. पता भी है डिफेंस फोर्सेस का सुप्रीम कमांडर होता है। कौन कौन हो गए? एयरफोर्स, नेवी, मिलिट्री या आर्मी।
ये सुप्रीम कमांडर होता है, जो प्रेसिडेंट होता है, जो ऑर्डर कर दे वो ही करेगा। ये डिफेंस फोर्सेस जितनी भी है हमारी कंट्री की, समझ में आ रहा है? आ जाओ। अब ये जो होता है ना बेटा, ये जो प्रेसिडेंट होता है ना, प्रेसिडेंट क्या होता है? प्रेसिडेंट नॉमिनल हेड होता है। President is the nominal head. Why why question ये अराइज होता है, और ये क्वेश्चन अगर एग्जाम में नहीं आया तो फिर क्या ही पूछा जाएगा बेटा, क्या ही पूछा जाएगा बेटा। यहां पे पहले तो ये समझ लो नॉमिनल हेड क्यों होता है। नॉमिनल हेड का मतलब क्या होता है? सिर्फ नाम का हेड। प्रेसिडेंट हमारी कंट्री में पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है। क्या है? पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। और हमारे वहां जो प्रेसिडेंट है उसको नॉमिनल पावर्स दी गई हैं। रियल पावर क्या है? रियल पावर क्या है और किसके पास है? रियल पावर है council of ministers headed by the prime minister, उनके पास है। रियल पावर कहां गई? रियल पावर कहां है? प्राइम मिनिस्टर के पास है। पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में हमारे प्रेसिडेंट के पास, हमारे प्रेसिडेंट के पास जो है वो नॉमिनल पावर्स होती हैं। फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट आया था बेटा, forty seven forty second amendment आया था 1976 में। Forty seven, forty second amendment act आता है 1976 में, और यहां पे फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट में क्या हुआ था? होता क्या है बेटा, जो प्राइम मिनिस्टर है, prime minister council of ministers क्या करते हैं, प्रेसिडेंट से पूछते हैं, प्रेसिडेंट की एडवाइस लेते हैं। मान के चलो किसी मैटर में प्रेसिडेंट की एडवाइस ली, मान के चलो कोई लॉ पास होना है, या अगर कोई डिफेंस से रिलेटेड मैटर है, या अगर कोई भी मैटर पॉलिसी मेकिंग मैटर है, तो प्राइम मिनिस्टर कहता है कि प्रेसिडेंट से कि बताइए हम क्या करें। प्रेसिडेंट कहता है कि something which is against the prime minister, something which is against what prime minister was thinking. ठीक है, अब तुम यहां से क्या अंदाजा लगाओगे? यहां से तुम प्रेसिडेंट की पावर कितनी है उससे अंदाजा लगा लोगे। तो प्राइम मिनिस्टर के अगेंस्ट प्राइम मिनिस्टर कुछ और चाह रहा है, तो प्राइम मिनिस्टर इनसे एक बार कहेगा, इनसे एक बार कहेगा, इन इनसे एडवाइस मांगेगा। ये सारी चीजें तो डॉक्यूमेंटेशन, फोन कॉल, व्हाट्सएप पे थोड़ा ना होता है कि बताइए द्रौपदी मुर्मू जी क्या ये क्या कैसा रहेगा, तो द्रौपदी मुर्मू जी व्हाट्सएप पे रिप्लाई करनी, ये नहीं होता है, ऑफिशियली ऐसा नहीं होता है। तो ये एडवाइस भेज देते हैं अपनी प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट ने एडवाइस भेज दी, प्राइम मिनिस्टर देखता है, कहता है यार ये तो सही नहीं है। प्राइम मिनिस्टर क्या कहेगा, वो पेपर वापस रखेगा और वापस भेज देगा प्रेसिडेंट को।
प्रेसिडेंट को वापस भेज देता है। अब क्या होता है प्रेसिडेंट के पास? प्रेसिडेंट के पास कोई चारा नहीं होता है। कहता है, कॉन्स्टिट्यूशन कहता है कि प्रेसिडेंट को उस चीज को मानना ही मानना पड़ेगा, मानना ही मानना पड़ेगा। तो ये कंपलसरी हुआ president to act on the advice by the forty second amendment act. Compulsory कर दिया 1976 में कि एक्सेप्ट करना पड़ेगा प्रेसिडेंट को जो भी प्राइम मिनिस्टर ने कहा है। समझ में आया? समझ में आया कि नहीं आया? सुप्रीम कमांडर ऑफ इंडिया कौन है बता दो। चलो आगे बढ़ते हैं। क्वालिफिकेशन फॉर द इलेक्शंस, देखो कितने सारे दिल बना के लाई हूं, जितने दिल एडजस्ट हो सकते थे उतने एडजस्ट कर दिए मैंने। और ये किस लिए? ये सिर्फ तुम ही लोगों के लिए है। समझ में नहीं आ रहा है तुम लोगों को, लग रहा है प्यार जो है ना मेरा वो नहीं समझ आ रहा है तुम लोगों को। सारे दिल तुम ही लोगों के लिए बच्चों, सारे दिल तुम ही लोगों के लिए हैं, पता भी है। सबसे पहले क्या क्या आएगा? भारत का नागरिक। Qualification for the election of the post of president, citizen of India, citizen of India, citizen of India होना चाहिए है। साथ ही साथ बेटा, साथ ही साथ यहां पे एज क्या है? 35 years, 35 years plus, 35 years plus की एज होनी चाहिए है। और बेटा एक और एडिशनल क्वालिफिकेशन ये है कि he should be qualified to be a member of Lok Sabha, qualified to be a member. लिख रहे हो कि नहीं ये बता दो। अच्छा लिख रहे हो तो दिल खुश हो जाएगा क्योंकि मैं भी लिख रही हूं। बहुत सही है, वेरी गुड। सब पढ़ो, CBSE, UP, ICSE, state board, सब पढ़ो बेटा। द्रौपदी मुर्मू नाम था ना, बताया तो है मैंने, ये देखो द्रौपदी मुर्मू, श्री द्रौपदी मुर्मू जी, ठीक है, करेक्ट है बेटा। क्वालिफिकेशंस क्या हो गई? कमेंट सेक्शन में भर दो बेटा। क्वालिफिकेशंस क्या हो गई प्रेसिडेंट की qualifications? Come on, these things are not in text book, why you don't want to learn it? तुम्हें याद नहीं, रिवाइज नहीं करना है कि तीन है, है बेटा। इससे क्या होगा, ब्रश अप हो जाएंगी चीजें, ठीक है। कम ऑन, अब बताओ। अब यहां पे एक दो बातें और हैं, ठीक है, दो बातें रिस्ट्रिक्शन जिसमें लगाया गया है वो है office, office of profit, government of India, या गवर्नमेंट ऑफ स्टेट में। ये नहीं है कि प्रेसिडेंट जो अपने आप को खड़ा कर रहा है as the election of the president वो कहीं पे पोस्ट होल्ड किया हुआ है, और अगर होल्ड किया हुआ है तो जैसे ही किस्मत से उसको वो जगह मिल जाती है, प्रेसिडेंट की जगह मिल जाती है उसको, तब वहाँ पे बेटा, तब वहाँ पे उसकी वाली पोस्ट वेकेंट हो जाएगी। और अगर बेटा हम लोग री इलेक्शन की बात करें, if we talk about the re election of the president, re election बताओ हो पाता है कि नहीं हो पाता है? क्या री इलेक्शन होता है प्रेसिडेंट का? क्या री इलेक्शन होता है प्रेसिडेंट का? बिल्कुल होता है, it can be done, double tick. Clear हो गया बेटा? इतना क्लियर हो गया क्वालिफिकेशंस? आगे बढ़े, चलो आ जाओ बेटा। प्रेसिडेंट, देखो यहाँ पे इस चार्ट के माध्यम से ये समझो कि इसका इलेक्शन कैसे होता है। Election of president, election of president, yes लिख रहे हैं, लिख रहे हैं, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, very good, very good. Twice only, ऐसा कहाँ लिखा है? आप कितनी बार करोगे इलेक्ट, ये भी तो है ना। तो ये चार्ट के माध्यम से समझ में आ जाएगा पूरी तरह से। अब यहाँ पे ये देखो कि इलेक्टेड मेंबर्स आपके दोनों पार्लियामेंट के, आप देखोगे राज्यसभा और लोकसभा से हैं, साथ ही साथ आपको मिलेंगे elected members of the state legislative assemblies. तो राज्यसभा लोकसभा के मेंबर्स हो गए और यहाँ पे elected members of state legislative assemblies आपको मिलेंगे। क्लियर है बेटा? बहुत बढ़िया, भर दिया तुम लोगों ने कमेंट सेक्शन, ऑसम। ठीक है बेटा, बहुत सही है। ठीक है, तो ये क्या करते हैं, ये इलेक्ट करते हैं प्रेसिडेंट को। और ये इलेक्शन किस प्रकार का होता है बच्चों? It is an indirect, indirect election होता है। ठीक है, बहुत बढ़िया बेटा, आप सुबह से लिख रही हो तो बहुत ही अच्छा है। समझ में आ गई दो चीजें, राज्यसभा लोकसभा मेंबर। देखो यहाँ पे क्या है, अच्छा दो बातें याद रखना है, आगे बताती हूँ, ये चार्ट याद रखना। आगे बढ़ते हैं, कॉम्पोजिशन में आ जाओ, कौन इलेक्ट करता है सबसे पहले ये याद रखना। यहाँ पे क्या होता है, प्रेसिडेंट, देखो ये बच्चों तुम्हारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, अगर ये नहीं लिखोगे तो नंबर जरूर कट जाएँगे। President is elected by the, by the electoral, electoral college.
इलेक्टोरल कॉलेज के द्वारा इलेक्ट किया जाता है प्रेसिडेंट। किसका नाम लेना है? वंशिका बेटा पढ़ाई करो, कॉम्पोजिशन ऑफ इलेक्टोरल कॉलेज कर रहे हैं हम लोग, ठीक है। इलेक्टोरल कॉलेज इलेक्ट करता है, ये याद रख लेना। अब आ जाओ इलेक्टेड, ये इलेक्टोरल कॉलेज पे। तो इलेक्टोरल कॉलेज में कौन है? इलेक्टोरल कॉलेज में कौन है? अभी हम लोगों ने देखा members of each house of parliament, कौन आएगा इसमें? लोकसभा और राज्यसभा। क्लियर? क्लियर है? Elected members, elected members of state, state legislative, legislative assemblies. अब इसमें एक चीज तुम्हें कॉमन दिख रही होगी, क्या है वो चीज? क्या है वो चीज? एक चीज कॉमन ये है बेटा कि यहां पे क्या लिखा है? इलेक्टेड मेंबर्स। यहां पे क्या लिखा है? इलेक्टेड मेंबर्स। तो मिसिंग क्या हो रहा है? अगर आप इलेक्टेड मेंबर्स, इलेक्टेड मेंबर्स देख रहे हो तो मिस क्या हो रहा है? मिस हो रहा है, मैं बता रही हूँ क्या मिस हो रहा है। देखो, अगर सिर्फ इलेक्टेड मेंबर्स हो रहे हैं तो क्या नॉमिनेटेड मेंबर्स नहीं हो रहे हैं? ये तो सवाल पूछने वाला है ना, पूछने वाला है ना ये। तो यहां पे सिर्फ और सिर्फ कौन मिलेगा आपको? यहां पे सिर्फ और सिर्फ इलेक्टेड मेंबर्स मिलेंगे, सिर्फ इलेक्टेड मेंबर्स मिलेंगे। Nominated members are excluded. Nominated members लिख देना बेटा, ये, ये एक्सक्लूडेड होते हैं, नॉमिनेटेड मेंबर्स नहीं होते हैं प्रेसिडेंट के इलेक्शन में। क्लियर हो गई इतनी बात? ये याद रहेगा बच्चों, ये याद रहना चाहिए, ठीक है। इसरो मैम क्यों बोल रहे हो? चलो बोल दो यार, मे-, मैंने पता। अच्छा तुम लोगों ने वाली मूवी देखी है परमाणु, जॉन अब्राहम वाली? मेरा नाम इसरा रईस है, इसरा खान भी है, इसरा रईस खान भी है, इसरा भी है। पहले बताओ तुम लोग ने परमाणु मूवी देखी है? उसमें यार क्या ही मूवी है वो, मतलब इतना ज्यादा उसको अक्लेम नहीं किया गया आई थिंक, लेकिन बहुत बढ़िया है वो। तो हम लोग क्या देख रहे थे? हम लोग देख ये रहे थे बेटा, थैंक यू एटी गेमिंग कह रहा है ma'am you are looking very cute today, thank you.
चलो, तो कहने की बात क्या है कि अब ये मत कहना कि मैम आप बता नहीं रही हैं। हाँ, परमाणु मूवी जिसने नहीं देखी है ना, देखना जरूर, बहुत ही औसम है, औसम से भी औसम मूवी है वो, ये समझ लेना, ठीक है। नॉमिनेटेड मेंबर्स नहीं रहते हैं। एक और चीज, क्या यूनियन टेरिटरी का कोई रोल नहीं है प्रेसिडेंट के इलेक्शन में? क्या इस तरह से नकार दिया गया है यूनियन टेरिटरीज को? मैम पूछो तो सवाल ये बताओ जल्दी, यूनियन टेरिटरीज यहाँ पे कौन सी अलाउ करी गई हैं? दिल्ली और Puducherry, Delhi and Puducherry will participate in the presidential elections if we talk about the union territories. समझ में आ गया? क्लियर हो गई इतनी चीज? कॉम्पोजिशन ऑफ इलेक्टोरल रोल हो गया बेटा, आज पूरा कंप्लीट हो जाएगा Civics, बिल्कुल परेशान मत हो। तुम्हें पता नहीं है बेटा, आज, अ, जो है Civics पूरा कंप्लीट हो जाएगा। लास्ट चैप्टर हम लोग ने, अ, यूनियन पार्लियामेंट को पूरा कवर कर लिया, बहुत बड़ा चैप्टर है बेटा वो, वो कवर हो गया है, तो अब तो आई थिंक हो ही जाएगा, बहुत बढ़िया तरीके से हो जाएगा। अच्छे से समझ में आ रहा है ना? अच्छे से समझ में अगर आ रहा है, थोड़ा सा मैम को भी मोटिवेट कर दो और कमेंट सेक्शन को कर दो। I think colour I will choose pink, pink कर दो, कमेंट सेक्शन को पिंक इमोजी से फिल कर दो। Come on come on come on come on. फिर उसके बाद नेक्स्ट स्लाइड पे आते हैं। चलो जल्दी से भर दो। I want pink emojis before starting the session. Session तो वैसे शुरू ही है, नेक्स्ट स्लाइड पे जाने से पहले। Why there is indirect election for the president? Indirect election क्यों है? इनडायरेक्ट इलेक्शन बेटा, इसके लिए पूरा हम लोग के पास एक चार्ट है, वो हम लोग करने वाले हैं नेक्स्ट स्लाइड में, ठीक है? तो परेशान मत हो, नेक्स्ट स्लाइड में करेंगे इनडायरेक्ट इलेक्शन क्यों होता है, ठीक है। अच्छा ये याद रखना एक बात और, हाँ, सिंगल ट्रांसफरेबल वोट के थ्रू होता है ये, प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन, सिंगल, यहाँ पे खाली इतना लिख लो, सिंगल ट्रांसफरेबल वोट सिस्टम, ठीक है, क्लियर है? Very good very good very good very good very good. <laughs> वेरी गुड, वेरी गुड, अरे बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। मैंने कोई डांस नहीं किया है। Movie is awesome. Your welcome बेटा, योर वेलकम, योर वेलकम। चलो बहुत बढ़िया, ठीक है बेटा, बहुत बढ़िया है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब देखो, अब यहां पे क्या है बेटा, अब हम लोग आ जाते हैं बेटा रीजन फॉर इनडायरेक्ट इलेक्शन। क्यों भाई प्रेसिडेंट के इलेक्शन को इनडायरेक्ट करते हैं? देखो यहां पे आप देखोगे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स और पीएम, ठीक है, इलेक्शन कैसे होता है? डायरेक्ट, ठीक है। अब यहां पे कोई राइवलरी ना हो जाए, कोई राइवलरी ना हो जाए between the, uh, between, between the president and the prime minister and the council of ministers, इसीलिए बेटा पार्लियामेंट्री सिस्टम के, क्योंकि ये अगेंस्ट हो जाता है, अगर ये राइवलरी हो जाएगी तो ये अगेंस्ट हो जाएगा पार्लियामेंट्री सिस्टम, पार्लियामेंट्री सिस्टम के ये अगेंस्ट हो जाएगा। इसीलिए बेटा, इसीलिए जो है ये पावर नहीं दी गई है किसी और के हाथ में, ये पावर इसीलिए किसी और के हाथ में नहीं दी गई है और ये पूरे इलेक्टोरल कॉलेज के थ्रू होता ही होता है। साथ ही साथ प्रेसिडेंट जो है, प्रेसिडेंट नहीं माना जाता है कि किसी रूलिंग पार्टी के अंडर है, is not under any ruling party. Practice में क्या होता है वो अलग बात है, रूलिंग पार्टी के अंडर प्रेसिडेंट नहीं होना चाहिए, ये बात क्लियर है, ठीक है, ये बात क्लियर है। साथ ही साथ क्या है, यूनियन और स्टेट्स, यहां पे हम लोगों ने क्या देखा, यूनियन पार्लियामेंट और स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज में क्योंकि दोनों को भागीदारी दी गई है, इसीलिए इजी हो जाएगा प्रेसिडेंट के लिए to function, to function easily. और ये रोल किस तरह से होता है, ये होता है प्रेसिडेंट प्लस गवर्नर, प्रेसिडेंट और गवर्नर एक साथ, एक साथ ये रोल करते हैं। श्रेयश, श्रेयांश, श्रेयांश, हेलो श्रेयांश, क्लियर है? ठीक है बेटा, इनडायरेक्ट इलेक्शन के जिसने भी पूछा था ये हो गया है क्लियर। आ जाओ बेटा ओथ ऑफ ऑफिस पे, ओथ ऑफ ऑफिस पे बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखो यहां पे क्या होता है, ऐसा क्वेश्चन है बेटा जो तुम्हें मिलना ही मिलना है। ओथ किसके सामने लेता है प्रेसिडेंट, ओथ किसके सामने लेता है, जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताओ।
ओथ किसके सामने लेता है? Chief justice of India, of India, chief justice of India के सामने, के समक्ष के सामने ये ओथ ली जाती है। हमारा प्रेसिडेंट जो है ये ओथ लेता है कि हम सारे फंक्शंस को डिस्चार्ज करेंगे, फंक्शंस डिस्चार्ज करेंगे, ठीक है, फंक्शंस को डिस्चार्ज करने का शपथ लेता है। कॉन्स्टिट्यूशन को प्रिजर्व करेंगे, प्रोटेक्ट करेंगे, क्या करेंगे? Protect and preserve consti, clear. साथ ही साथ लोगों की सर्विस में अपने आप को डिवोट कर देंगे, डिवोट, ठीक है। ये हो गई ओथ प्रेसिडेंट की, ये हो गई ओथ प्रेसिडेंट की। सुहेल, हाय सुहेल, ठीक है। टर्म क्या रहेगा? टर्म ये बेसिकली आप इतना समझ लो, पांच साल का टर्म पीरियड होता है, फाइव इयर्स। और यहां पे अगर सक्सेसर आ जाता है और successor is elected, clear? Term clear हो गया बच्चा? टर्म क्लियर हो गया बच्चों? ठीक है। वेकेशन, वेकेशन का मतलब क्या हुआ बेटा? होता क्या है वेकेशन का मतलब? इसकी सीट कब एम्प्टी मानी जाएगी? तो ये दो सर्कमस्टांसेस में होती है, या तो भाई रिमूवल हो जाए इनका, या तो इनका रिमूवल हो जाए प्रेसिडेंट का, इंपीचमेंट हो जाए, या तो फिर, या तो फिर ये खुद रिजाइन कर जाए, है ना, या तो ये खुद रिजाइन कर जाएं। अब इन केस ये रिजाइन कर रहे हैं, इन केस अगर ये रिजाइन कर रहे हैं तो ये रेजिग्नेशन अपना किसको सबमिट करेंगे? किसको रेजिग्नेशन सबमिट करेंगे ये बताइए? रेजिग्नेशन किसको सबमिट करेंगे बेटा? रेजिग्नेशन किसको सबमिट करेंगे कमेंट सेक्शन में बता दो। अगर रिमूवल हो रहा है, रेजिग्नेशन हो रहा है, दो ही कंडीशंस हैं, दो ही कंडीशन में कंडीशंस हैं जिसमें इनकी सीट को वेकेंट माना जाएगा। रेजिग्नेशन किसको देगा? रेजिग्नेशन वाइस प्रेसिडेंट को देता है, रेजिग्नेशन वाइस प्रेसिडेंट को देता है। और रिमूवल कैसे होता है? Removal is through impeachment. Removal कैसे होता है? रिमूवल इंपीचमेंट के थ्रू होता है। ठीक है, इतना क्लियर हो गया है, बहुत बढ़िया। एटी गेमिंग कह रहा है यू टीच वेरी वेल, मुझे सब समझ आ गया। अब इससे ज्यादा मुझे कुछ नहीं सुनना है, अब इतना अच्छा सुन लिया है, अब क्या सुनूं बताओ। कैन यू से व्हाट किया किया कह दिया? तुम लोग पहेलियां बुझ बुझवा रहे हो मुझसे, है ना?
सब हो गया मैम, चलो आगे बढ़ते हैं फिर। सब हो गया है तो, सब हो गया है तो अब हम, मुझे क्या चाहिए है? आ जाओ इंपीचमेंट पे, आ जाओ इंपीचमेंट पे। जो भी बच्चा रट रहा था इंपीचमेंट इंपीचमेंट, आ जाओ, उड़ा देते हैं इंपीचमेंट। होता क्या है बेटा, देखो होता यह है कि either house of the parliament में प्रेसिडेंट के खिलाफ एक चार्ज अनाउंस हो जाता है, ठीक है। आइदर हाउस ऑफ पार्लियामेंट क्या होता है, चार्ज लेके आते हैं अगेंस्ट प्रेस, प्रेस के अगेंस्ट चार्ज लेके आते हैं कि हमें शिकायत है इनसे। अब यहां पे क्या होता है, यहां पे बेटा होता यह है कि चौदह दिन के नोटिस दिया जाता है, चौदह दिन का नोटिस दिया जाता है कि भाई आपके अगेंस्ट एक चार्ज लेवल अप हुआ है, इनको चौदह दिन का नोटिस दिया जाता है जो एक चौथाई मेंबर साइन करते हैं, प्रेसिडेंट को दिया जाता है, एक चौथाई मेंबर्स इसको साइन करते हैं। क्या भाई चार्ज अगेंस्ट हो गया है प्रेसिडेंट के अगेंस्ट। अब क्या होता है, चौदह दिन का नोटिस दिया जाता है और कहा जा, एक चौथाई मेंबर इसको साइन कर ले। आवाज आ रही है कि नहीं आ रही है? थम्स अप कर दो बच्चों अगर आवाज आ रही है तो, कोई इशू नहीं है अगर आवाज में, थम्स अप कर दो बेटा, ठीक है। अब क्या होता है बेटा, अब यहां पे चौदह दिन का नोटिस के बाद रेजोल्यूशन होता है, एक रेजोल्यूशन निकल के आता है जिसको पास करना होता है, पास करना होता है by two third, by not less than two third of the total membership. उस हाउस की रेजोल्यूशन पास होगा बाय टू थर्ड मेंबर्स। इजी है बेटा, इजी है, परेशान मत होना। चौदह दिन का नोटिस दोगे, उसके बाद रेजोल्यूशन पास होगा बाय टू दो तिहाई मेंबर्स। ये क्या, ऑफ दैट हाउस, जहां पे चार्ज इनिशिएट हुआ है, ऑफ दैट हाउस। अब क्या होगा, अब क्या होगा, अब होगा ये कि अब ये दूसरे हाउस भेजा जाएगा, अब इन्वेस्टिगेट करेगा दूसरा हाउस। बहुत कठिन होता है बेटा ये, इन्वेस्टिगेशन होता है बाय द अदर हाउस। अब मान के चलो अगर लोकसभा में ये लेवल, ये लेवल अप हुआ था चार्ज, अब यहाँ पे चौदह दिन के नोटिस के बाद रेजोल्यूशन पास किया जाएगा। अब ये राज्यसभा भी इन्वेस्टिगेट करेगा, ये राज्यसभा भी इन्वेस्टिगेट करेगा, ठीक है। और यहाँ पे प्रेसिडेंट के पास राइट होता है कि अपीयर करे, अपीयर करे और अपने आप को डिफेंड करे। भाई अदर पार्टी को भी तो अपॉर्चुनिटी दिए जाए, ठीक है। साथ ही साथ अब इसके बाद क्या होता है, अब यहां पे अगर यहां पे भी दो तिहाई मेंबर्स अगर ये पास हो जाए, if passed if passed by two third members of that house, दो तिहाई मेंबर्स इसको पास कर देते हैं राज्यसभा के, मान के चलो जो एग्जाम्पल हम लोग देख रहे थे, अगर यहाँ से पास कर दिया जाता है और वो चार्ज जो है उसके अगेंस्ट प्रूव कर दिया जाता है, अगर वो चार्ज जो है इसके अगेंस्ट प्रूव हो जाता है और सस्टेन कर जाता है, और सस्टेन कर जाता है, तब समझ लो प्रेसिडेंट वहीं से ही विल, उसकी पोजीशन जो है वो वेकेंट हो जाएगी and president will be removed. यहीं से समझ लो प्रेसिडेंट विल बी रिमूव्ड। क्या समझे अब बता दो, बता दो आप जल्दी से। क्या इश्की क्या कह रही हो बेटा तुम? मैम आप मेरे क्वेश्चन का रिप्लाई नहीं कर रहे हो बेटा, मैंने मिस कर दिया होगा। President has to resign, absolutely correct Arsh Khan, बहुत ही बढ़िया। समझ में आ गया बेटा, ये चीज समझ में आ गई? होपफुली समझ में आ गया होगा। इसको फिर से रिपीट तो नहीं करना है, ये बता दो बेटा, इसको फिर से तो रिपीट नहीं करना है, इतना बता दो खाली बेटा। सिंगल ट्रांसफरेबल वोट का मतलब एक सिस्टम होता है जिसको फॉलो किया जाता है, सिंगल ट्रांसफरेबल वोट सिस्टम होता है, ठीक है, ओपन बैलेट सिस्टम होता है, ये सारे सिस्टम्स हैं, ठीक है। तुम खाली इतना ही लिख के आना, इससे ज्यादा डिटेल में और कुछ नहीं आएगा, इजी है, ठीक है, बहुत बढ़िया। आगे बढ़ते हैं, अब आ जाओ पावर पे बेटा, बहुत ही तूफानी। अभी पहले जल्दी से कमेंट सेक्शन में ये बता दो कि कौन सी नहीं है, तुम लोग को ज्यादा पता है भाई, ICSE का सिलेबस तुम लोग ने बनाया है, मुझे तो पता है कि सारी हैं, तुम लोग बता दो कि कौन सी नहीं है, ये बता दो बस, ये बता दो खाली। सबसे पहले देखने जा रहे हैं हम लोग कौन सी पावर, पावर पहले डिवाइडेड देखो किसमें है, एग्जीक्यूटिव पावर है, एग्जीक्यूटिव पावर्स, उसके बाद लेजिस्लेटिव पावर्स, डिप्लोमेटिक पावर्स, उसके बाद डिस्क्रिशनरी पावर्स, उसके बाद ordinance making power, ordinance making power, ये तो आपकी लेजिस्लेटिव पावर में ही आ जाएगी, ये दोनों एक साथ हैं, है ना।
चलो रेउनिका कह रही है समझ में एक बार में आ गया, आप बताओ और क्या चाहिए मुझे। थैंक यू बेटा, thanks a lot. Legislative powers हो गई, ठीक है। तो सबसे पहले बेटा शुरू करते हैं एग्जीक्यूटिव पावर से। Let's start the, let's start with the executive power. Head of the union administration, ठीक है। क्या क्वालिटी क्या है? जितने भी ऑर्डर पास होते हैं इंटरनेशनली किसके नाम में पास होते हैं? All official activities in India are taken under, are taken under the name of, under the name of president. President के नाम में होती हैं सारी ऑफिशियल एक्टिविटीज, ठीक है। एक पावर्स दो मिनट में हो जाएंगी, दो मिनट में पावर्स हो जाएंगी, परेशान नहीं होना है, ठीक है। आ जाओ जल्दी से। यूनियन टेरिटरीज में एडमिनिस्ट्रेशन करेगा, कंट्रोल करेगा, क्या करेगा? एडमिनिस्ट्रेशन और कंट्रोल किसका जिम्मेदारी होती है? प्रेसिडेंट की जिम्मेदारी होती है। यूनियन टेरिटरीज को एग्जामिन करना है, एडमिनिस्टर करना है, कंट्रोल करना है, ठीक है। और स्टेट गवर्नमेंट पे कब कंट्रोल करता है प्रेसिडेंट? कमेंट सेक्शन में बताओ, स्टेट गवर्नमेंट पे कैसे कंट्रोल करता है? इमरजेंसी के टाइम पे बच्चों, इमरजेंसी, आपातकालीन कंडीशंस में, इमरजेंसी के टाइम पे ये जो है स्टेट गवर्नमेंट पे भी कंट्रोल करता है, क्योंकि स्टेट गवर्नमेंट खुद करता है, कहता है कि कर लीजिए आप ही, ठीक है। आ जाओ, अब यहां पे ये हम लोग देखने जा रहे हैं अपॉइंटमेंट, ठीक है। अपॉइंटमेंट जल्दी से देख लो किसका किसका अपॉइंटमेंट करता है, और यही एग्जीक्यूटिव पावर के अंडर भी आता है इसका, ठीक है। History tension is gone when ma'am's lecture is on, बहुत बढ़िया। सबसे पहले प्राइम मिनिस्टर को कौन करता है? प्रेसिडेंट। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स को प्रेसिडेंट, ठीक है। समन करता है leader of the majority group in the parliament, और इसी से कहता है कि आप गवर्नमेंट फॉर्म कर लो, ठीक है। चीफ जस्टिस को और जजेस of the supreme court and the high court, governor को, लेफ्टिनेंट गवर्नर्स को, अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया को, कैग को, comptroller and auditor general of India को, chairman and the members of union public service commission, union public service commission सबसे बड़ी अथॉरिटी जो है, इसके मेंबर्स को कौन, इसके चेयरमैन को कौन इलेक्ट करता है? प्रेसिडेंट को करता है। Chairman and the members of the planning commission, साथ ही साथ the chairman and the members of economic commission whenever appointed. Clear हो गया?
क्लियर हो गया बच्चों? एग्जीक्यूटिव पावर्स डन। आ जाओ डिप्लोमेटिक पावर्स पे। अपॉइंट करता है इंडियन एम्बेसडर्स को। बहुत सारे इंडियन एम्बेसडर्स होते हैं, कोई साउथ अफ्रीका जा रहा है, कोई आयरलैंड जा रहा है, कोई ऑस्ट्रेलिया जा रहा है। क्या काम, किसका काम होता है ये? प्रेसिडेंट का काम होता है बेटा। This is president's power to foreign nation भेजने के लिए एम्बेसडर्स को। और जो रिसीव करने की अथॉरिटी कौन होती है? कोई यार बाहर से आता है तो प्रेसिडेंट उसको ग्रीट करते हैं, उसको रिसीव करने के लिए जाते हैं, बाहर की कंट्रीज से जो आते हैं, ठीक है। ट्रीटीज और जितनी भी इंटरनेशनल अग्रीमेंट होते हैं सब में नाम होता है, नेम प्रेसिडेंट का होता है। ये फॉरेन नेशन से रिलेटेड है दोनों पॉइंट्स, ठीक है। Foreign nations clear. International conferences में भी बेटा ये सारी इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंसेस जितनी भी हमारी कंट्री में होती हैं, चाहे जितनी भी होती हैं, वो मैक्सिमम जो है वो प्रेसिडेंट ही इस पे हेड करता है, ठीक है। आगे बढ़ जाओ, लेजिस्लेटिव पावर्स पे आ जाओ। अब यहां से क्वेश्चन बनेगा, ये समझ लेना, ये इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। सारे बच्चे वापस आ जाएं, सारे बच्चे वापस आ जाएं, जल्दी से ज्वाइन करो सब लोग। लेजिस्लेटिव पावर्स करते हैं, come on come on let's join. Legislative powers, sessions को बेसिकली समन करने का both houses of the parliament address करता है। Both houses of the parliament जो मैसेजेस भेजते हैं पार्लियामेंट को, जितने भी मैसेजेस भेजे जाते हैं, कोई भी बिल है, कोई पेंडिंग बिल है, कोई मैटर है जिसको उठाना है, तो ये क्या करता है, मैसेजेस भेजता है पार्लियामेंट में। कौन? President. Summon and prorogue the houses, house को बुलाना, ठीक है। और यहाँ पे ये ध्यान रखना कि कोई गैप तो नहीं है, कहीं कहीं गैप तो नहीं हो रहा है, कहीं दोनों सेशंस कंप्लीट हुए हैं कि नहीं हुए हैं, तीन बार जो सेशन है, budget session, winter session, monsoon session, ये कंप्लीट हो रहा है कि नहीं हो रहा है। लोकसभा का डिसोल्यूशन, लोकसभा का डिसोल्यूशन किस लिए? ताकि फ्रेंच फ्रेश इलेक्शन हो, फ्रेंच बोल रही हूँ, फ्रेश इलेक्शंस के लिए, फ्रेश इलेक्शंस के लिए लोकसभा को चाहे तो डिसॉल्व कर सकता है। नॉमिनेशन ऑफ द मेंबर्स, कहां पे नॉमिनेट करता है? कमेंट सेक्शन में बता दो, कहां पे नॉमिनेट करता है बारह मेंबर्स को? कहां? राज्यसभा में करता है कि नहीं करता है? आप ही लोगों ने बताया था मुझे कमेंट सेक्शन में, बिल्कुल करता है, असेंट देता है। क्या आपको पता है, क्या आपको पता है ये हो गया एक बिल, ये हो गया एक बिल और ये हो गया एक एक्ट। ये बिल से लेकर के एक्ट का जो सफर है, सफर वाला सफर, सफर वाला सफर नहीं, इंग्लिश वाला सफर नहीं। ये सफर कैसे तय होता है? ये तभी तय होता है जब जो प्रेसिडेंट है वो उसको साइन कर देता है, मतलब उसको असेंट दे देता है। मतलब क्या है, ये एक्ट होने के बाद ये ऑपरेशन में आ जाता है। अभी तक ये सिर्फ बिल ही रहता है, सिर्फ इस पे लोग बात कर सकते हैं, डिस्कस कर सकते हैं, फोर्स में नहीं आता है। यहाँ पे ये फोर्स में आ जाता है, ये लागू हो जाता है। किसका काम है? प्रेसिडेंट का काम है बेटा। This is president's work. President का बहुत बड़ा फंक्शन है। समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? असेंट टू बिल्स डन हो गया है। फॉर्मेशन ऑफ न्यू स्टेट्स, हमारे भारत में, हमारे भारत में अगर नए स्टेट्स को ज्वाइन करना है, ये 28 स्टेट्स हैं, इन 28 स्टेट्स के अलावा कोई कौन सा स्टेट ज्वाइन करेगा, ठीक है, कौन सा स्टेट ज्वाइन करेगा, ये प्रेसिडेंट देखता है, ये प्रेसिडेंट देखता है। फॉर्मेशन ऑफ स्टेट्स, ऐड करना है स्टेट, किसी स्टेट की बाउंड्री ऑल्टर करनी है पार्लियामेंट के थ्रू, बेसिकली बेटा पार्लियामेंट के थ्रू होता है बाउंड्री, लेकिन अगर नए स्टेट को फॉर्म करना है तो इसमें रिकमेंडेशन चाहिए होता है प्रेसिडेंट का, रेकमेंड करता है कि कर डालो, ठीक है, क्लियर हो गया। आ जाओ लेजिस्लेटिव पावर, लेजिस्लेटिव पावर में हम लोग अब करने वाले हैं प्रमलगेशन ऑफ ऑर्डिनेंस। पूछ पूछ के थक गए तुम लोग, पूछ पूछ के थक गए। सवाल बनेगा, सवाल बनेगा, एक मिनट का टाइम लूंगी बस, एक मिनट का पानी पी लेती हूँ। सेकेंड पॉइंट एक्सप्लेन कर रहे हैं बेटा, एक सेकेंड बस पानी पी लूं। सॉरी, आ जाओ। प्रमलगेशन ऑफ ऑर्डिनेंस क्या समझ में आता है? आर्टिकल 123 कॉन्स्टिट्यूशन का, article number 123 of the constitution of India provides for the promulgation of ordinances, ठीक है। प्रेसिडेंट प्रमलगेट, प्रमलगेट, अब तुम्हें लग रहा होगा प्रमलगेट का मतलब क्या है यार, बड़ा कठिन है। प्रमलगेट का, प्रमलगेट का मतलब कुछ नहीं है, लागू करना हो गया, कुछ कह देना, प्रमलगेट करना, प्रोनाउंस कर देना, वही होता है प्रमलगेशन, ठीक है। ऑर्डिनेंस प्रमलगेट कर सकता है, जैसे कि उसी तरह से होगा जैसे एक लॉ होता है, जैसे पार्लियामेंट का एक्ट होता है, उसी तरह से प्रमलगेशन होता है ऑर्डिनेंस का। अब प्रेसिडेंट चाहे तो विड्रॉ कर सकता है ऑर्डिनेंस को किसी भी वक्त, ठीक है।
एक तो 123 की बात हो गई, दूसरा विड्रॉल की बात हो गई, तीसरा पावर जो होती है वो subject to some certain conditions होती है। तो पहले हम लोगों ने क्या देखा, पहले हम लोगों ने देखा 123 में दिया हुआ है। दूसरा हम लोगों ने ये देखा कि प्रेसिडेंट चाहे प्रमलगेट करता है और चाहे तो विड्रॉ कर ले, लेकिन फोर्स क्या होता है, लॉ का ही बराबर होता है। मतलब एक ऑर्डिनेंस और एक लॉ में कोई फर्क नहीं होता है। अब कंडीशन क्या है, यहाँ पे ये सेटिस्फैक्शन होना चाहिए कि उसको ये पता होना चाहिए कि यार अब कोई चारा नहीं है, इसको प्रमलगेट करना ही करना पड़ेगा, इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट मैटर है ये। दूसरा, it can be promulgated when both houses are not in session. तो पहला तो ये हो गया, इसका सेटिस्फैक्शन होना चाहिए, ये मैं मार्क कर दे रही हूँ, उसका सेटिस्फैक्शन होना चाहिए प्रेसिडेंट का। साथ ही साथ both houses of the parliament session में नहीं होने चाहिए हैं। मतलब अगर लोकसभा सेशन में है, राज्यसभा सेशन में नहीं है, तो क्या ये और, अ, प्रमलगेट कर पाएगा प्रेसिडेंट? नहीं कर पाएगा। क्योंकि, क्योंकि क्या है, क्योंकि, अ, दोनों हाउसेज, क्योंकि लोकसभा सेशन में है और ये कंडीशन लगी हुई है प्रेसिडेंट पे कि अगर both houses of the parliament session में नहीं है तभी आप करोगे। C, laid before both houses of parliament when they reassemble, ये भी एक कंडीशन है। जैसे ही both houses of the parliament session में आ जाएँगे, आप उनके सामने उसको पेश करोगे, देखिए ये, ये ऑर्डिनेंस मैंने पास किया था, अब वो चाहे उसको रखें और वो चाहे वो लैप्स कर जाएगा, वो लैप्स कर जाएगा by the act of parliament. Parliament चाहे उसको खत्म कर सकता है। बताओ, डाउट पूछो, Ruchika has a doubt, come on come on ask. बिल्कुल इल्मा, रुचिका पूछो बेटा, पूछो, वेटिंग वेटिंग पूछो। बिल्कुल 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 ऋषभ, बिल्कुल एब्सोल्युटली मान के चलो। देखो यहाँ पे क्या है, सेशन में नहीं होने का मतलब ये है, ये थोड़ा ना मतलब है कि डिसॉल्व नहीं हुआ, कि डिसॉल्व नहीं हो सकता यार। सेशन, सेशन तो होता ही है ना, स्पे-, स्पेसिफिकली जब सेशन नहीं चल रहा है, जैसे जो तीन सेशंस दिए हुए हैं, अगर वो सेशंस नहीं है उस सर्कमस्टांस में बेटा, उस सर्कमस्टांस में ये होता है, ठीक है। क्या इफ प्रेसिडेंट डाइज, क्या मैंने मिस कर दिया बेटा? हाँ देखो, अगर प्रेसिडेंट मर जा, अगर प्रेसिडेंट की डेथ हो गई या रेजिग्नेशन, तो उस पर अभी हम लोग आ रहे हैं, डिटेल में करेंगे, अभी से क्यों जानना है, करेंगे, कुछ भी छोड़ूँगी नहीं। देखो Civics में कोई सवाल नहीं छूटेगा। प्रमलगेशन, फिर से प्रमलगेशन बता तो रही हूँ, प्रमलगेशन का मतलब ये है कि कोई चीज लागू कर देना, कोई चीज को एप्लीकेबल कर देना, इसका ऑफिशियल टर्म है प्रमलगेट करना, ठीक है। चलो शुरू करो, आ जाओ। फाइनेंशियल पावर्स कवर कर लेते हैं। मनी बिल्स को इंट्रोडक्शन को इंट्रोड्यूस करने का जो पावर है वो आपके प्रेसिडेंट के पास होती है, ठीक है।
ये मनी बिल किसके रिकमेंडेशन पे इंट्रोड्यूस होते हैं? अभी आप बोलोगे मैम आपने स्पीकर बताया था। रिकमेंडेशन होता है बेटा, रिकमेंडेशन होता है मनी बिल में प्रेसिडेंट का, और उसको ये बताता कौन है कि मनी बिल है या नहीं, ये स्पीकर बताता है। एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट से क्या समझे? Budget, budget, budget. Annual financial statement जो है ये भी प्रेसिडेंट के बिहाफ पे होता है। अब अगर मान के चलो तुमसे एग्जाम में फाइनेंशियल पावर पूछ ली, तुम्हें ध्यान आएगा मनी बिल और आपको बजट, उसके बाद advances from contingency fund of India, ये भी इसके अप्रूवल पे होता है। अपॉइंटिंग अ फाइनेंस कमीशन, ये भी प्रेसिडेंट करता है। तो ये सारी चीजें याद आ गई, तो और क्या चाहिए यार, और क्या चाहिए बेटा, ठीक है। आगे बढ़ो। अब यहाँ पे बेटा हम लोग ने फाइनेंशियल पावर मिस कर दिया। देखो फाइनेंशियल पावर मिस्ड है, फाइनेंशियल पावर। चलो आगे बढ़ते हैं। ये हो गया। मिलिट्री पावर बता चुकी हूं, सुप्रीम कमांडर होता है आर्म्ड फोर्सेस का, साथ ही साथ आर्म्ड फोर्सेस के जितने भी चीफ्स हैं उनको अपॉइंट करने का काम होता है हमारे प्रेसिडेंट का। साथ ही साथ वॉर एंड पीस पे जो भी डिक्लेरेशन करना होता है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के साथ उनके रिकमेंडेशन पे प्रेसिडेंट करते हैं। अब जुडिशियल पावर, जुडिशियल पावर पे आ जाओ बच्चों। जुडिशियल पावर बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है जुडिशियल पावर। देखो, he is not answerable to any court of law. President अपने ऑफिशियली, जब ऑफिशियल चार्ज में है, ऑफिशियल चार्ज जब लिए हुए है, तब ये किसी को आंसरेबल नहीं होता है। इसके अगेंस्ट कोई क्रिमिनल सूट, कोई क्रिमिनल केस नहीं लाया जा सकता है। प्रेसिडेंट के अगेंस्ट कोई क्रिमिनल चार्ज नहीं इनिशिएट किया जा सकता है बच्चों, ये एक बहुत बड़ी बात है, ठीक है। लेकिन ऐसा तब नहीं हो सकता जब इनका कार्यकाल खत्म हो गया है, नॉट आफ्टर टेन्योर। मतलब क्या है? मतलब इनका कार्यकाल ही खत्म हो गया, अब आप प्रेसिडेंट नहीं रहे, तो आप ये सोचो अब आप मर्डर वर्डर कर दो जाके और आप कहो कि मैं प्रेसिडेंट था मुझे बचा लो, तो ये नहीं हो सकता है, ठीक है, ये नहीं हो सकता, ठीक है। Power to grant pardons, reprieves, क्या ये, ये तो है बेटा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये तो एग्जाम में पूछा जाएगा, जुडिशियल पावर्स, ठीक है। Power to grant pardon, reprieve, respite, remission of punishment और टू सस्पेंड, रिमिट और कम्यूट द सेंटेंस। यहाँ पे बेटा, यहाँ पे आपके पास, मतलब प्रेसिडेंट के पास ये पावर होती है, किसी को जो सजा दी गई है उसको पार्डन कर दे, कम कर दे, कम्यूट कर दे, किसी को अगर मौत की सजा दी गई है उसको लाइफ में कन्वर्ट कर दे, लाइफ की दी गई है तो चौदह में कर, कर चौदह साल की सजा सुना दे, ये प्रेसिडेंट के पास पावर होती है। लेकिन अगर यहाँ पे बेसिकली कोर्ट मार्शल की जो पनिशमेंट दिया गया है या जहां पे पनिशमेंट दिया गया है for an offence against any law relating to union and concurrent list, या जहां पे डेथ सेंटेंस सुनाया गया है, वहां पे ये पार्डनिंग पावर होती है। क्या कहते हैं इसको? This is known as the pardoning power, pardoning power of president. ठीक है, क्लियर हो गया बच्चों इतना? चलो आगे बढ़ो। डिस्क्रिशनरी पावर चार पॉइंट में लेके आई हूं, ठीक है। पहले तो ये समझ लो, जहां पे कोई सिंगल पार्टी जो है क्लियर सपोर्ट नहीं पा पाती लोकसभा में, तब यहाँ पे हंग हंग पार्लियामेंट की सिचुएशन होती है, ठीक है। तो इसके पास बेसिकली क्या होता है, हंग पार्लियामेंट में पीएम जो है अपॉइंट किया नहीं जा सकता है। तो क्या होता है बेसिकली, जो आउटगोइंग आउटगोइंग पीएम है उसकी उसका जो है रिकमेंडेशन भी नहीं लिया जा सकता है। तो क्या होता है, तो यहाँ पे बेसिकली क्या होता है, ये डिस्क्रिशन होता है, डिस्क्रिशन होता है कि ये चेक करे कि कौन बन रहा है अगला PM, who is the next PM, ठीक है, क्लियर है। आगे अगर अगर देखो, in case there is a sudden death of the incumbent, for example assassination हो गया जैसे इंदिरा गांधी जी का हुआ था, where the ruling legislature party is unable to meet immediately, ये एक लीडर को इलेक्ट करेगा। इसी तरह यहां पे भी लीडर को इलेक्ट करेगा। साथ ही साथ थर्ड पॉइंट पे आ जाओ। थर्ड पॉइंट क्या है? थर्ड पॉइंट ये है कि अगर रूलिंग पार्टी हार गई, नो कॉन्फिडेंस मोशन पास हो गया, ठीक है, तो ये किसके पास है? ये प्रेसिडेंट के पास पावर है कि वो चाहे उसको किस तरह से डिसॉल्व करना है लोकसभा का को, ये उसकी पावर है। और मिनिस्टर्स को डिसमिस कर सकता है, कोई अड़ा हुआ है मैं नहीं हटूंगा, नो कॉन्फिडेंस मोशन पास हो गया है मैं नहीं हटूंगा, ये मेरी गद्दी है, ये मेरी पावर है, मैं यहाँ रहूंगा, मैं मिनिस्टर हूं, ये पावर है प्रेसिडेंट की कि वो उसको चाहे वो हटा सकता है अगर नहीं रिजाइन कर रहे हैं तो। आ जाओ बेटा नेक्स्ट, बहुत ही तूफानी टॉपिक शुरू होने जा रहा है बेटा, अब बहुत ही तूफानी टॉपिक शुरू होने जा रहा है। क्या है ये टॉपिक? ये है ये टॉपिक। अब बताओ। बिल्कुल बिल्कुल प्रेसिडेंट बहुत पावरफुल होता है। ये बात सिर्फ कहने की होती है कि यार प्रेसिडेंट नॉमिनल हेड है, मेरे मानने में तो ये भी है यार, डिफेंस फोर्सेस का सुप्रीम कमांडर है, इतनी सारी पावर है। अब हमारे वहाँ क्या है, हमारी कंट्री में ये है कि पीएम के पास जो पावर है वो हल्की सी आप देखोगे पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, क्योंकि और एक बात और है बेटा, हम लोग ब्रिटिशर्स से इतना डरे हुए थे, हमारे legislatures, founding fathers, constitute constitution makers इतना ज़्यादा डरे हुए थे कि 200 साल रूल करके चले गए, बैंड बज गई हम लोगों की, तो किसी के हाथ में इतनी पावर नहीं देना चाहते थे, प्रेसिडेंट के हाथ में इतनी पावर देना नहीं चाहते थे, पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट लेके आए, इसीलिए इसीलिए बेटा ये होता है। अब बताओ, ब्रेक मांग रहे हैं बच्चे यार, ब्रेक मांग रहे हैं बच्चे, चलो दस मिनट का ब्रेक दे दिया जाए, दस मिनट का ब्रेक दे देती हूँ। क्यों बच्चों, दस मिनट का ब्रेक चलेगा? कितने मिनट का ब्रेक चाहिए बता दो। अच्छा फायर लगा दो पहले। <laughs> बीस मिनट का ब्रेक, अरे बाप रे। बच्चे पूछ रहे हैं ma'am this time question will come from president और वाइस प्रेसिडेंट, दोनों से आएगा बेटा। पच्चीस पच्चीस नहीं दूंगी मैं बेटा, दे दिया जाए, मार दिया जाए या छोड़ दिया जाए। दस मिनट कह दिया रुचिका ने। कहाँ गया भाई बता दो बच्चों, तुम ही लोग बता दो कहाँ है। ये है, मिल गया। मैं दूंगी ना तुम्हारी ना हमारी, केवल और केवल बारह मिनट। ये बारह मिनट बहुत ही क्रूशल है तुम लोगों के लिए, याद रखना। बारह मिनट को मिलेगा और मैं यहीं बैठी हूँ, कहीं जा नहीं रही हूँ।
चेक कर लेंगे। चलो भाई आ जाओ वापस। चलो आ जाओ, इमरजेंसी पावर शुरू करते हैं, इमरजेंसी के बारे में पढ़ते हैं। इससे पहले इमरजेंसी लग जाए, इससे पहले इमरजेंसी लग जाए। देखो इमरजेंसी लग गई और पेन खो गया मेरा। चलो शुरू करो भाई, ये टाइमर वाइमर बंद करो, ये सब झूठ होता है, दस बारह मिनट मिनट कुछ नहीं होते हैं। कितने टाइप की इमरजेंसी होती है, कितने टाइप की इमरजेंसी होती है? पहले सारे बच्चे वापस आ जाएं, शुरू नहीं करूंगी, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, सारे बच्चे वापस आ जाते हैं तब शुरू करते हैं यार। चलो भेज दो दोस्तों को अपने, आ जाओ वापस। ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार, हमको तुमसे हो गया प्यार, ये सब बातें करे बाद में। सब आ जाओ सब। क्या? हाँ मैं देख रही थी कुछ बच्चे कह रहे थे, खाया क्या तुम लोगों ने, पहले बताओ खाया क्या है? अब ये मत कहना कि मैम बहुत भुक्कड़ टाइप की है, पूछती रहती खाने के बारे में। सब लोग पांच मिनट नहीं मिलेगा ईटिंग विद अरशद, कोई पांच मिनट दस मिनट अब कुछ नहीं मिलेंगे। ब्रोकली खाई है, wow broccoli. Naruto, school name, school name भी इसरा ही था यार, मेरे एक ही नाम है मेरा, दोगलापन। <laughs> पिक्चर आनी चाहिए ऐसी, दोगलापन ना, तुमने ऐसे लगाया है वो फायर इमोजी, बढ़िया लग रहा है, होगी जरूर दोगलापन नाम की पिक्चर। चिकन पराठे खाना, कुछ नहीं मैम चिकन खाना, बहुत बढ़िया, जिसने कुछ नहीं खाया उसको खा लेना चाहिए यार। शुरू किया जाए क्यों? चलो भाई शुरू करते हैं यार। No more, I am not ignoring anybody. General assembly, financial emergency and breakdown of constitutional machinery. General assembly बोल दिया मैंने गलती से, जनरल इमरजेंसी। सब आ गए वापस? सब लोग वापस आ जाओ, जल्दी से वापस आ जाओ यार। शुरू करते हैं, फिर कहोगे मैम रिपीट कर दीजिए, इंपॉर्टेंट टॉपिक करवा दिया आपने। चलो स्टार्ट करा जाए यार।
आदर्श कह रहा है मम्मी घर पे नहीं है, और कितनी अच्छी बात है कि तुम पढ़ाई कर रहे हो, बहुत ही बढ़िया है बेटा। सबसे पहले बेटा डेफिनेशन देख लेते हैं। जो बच्चे ज्वाइन कर चुके हैं बहुत बढ़िया, जो बच्चे ज्वाइन नहीं किए हैं मिस हो जाएगा, बाद में देख लेना। डेफिनेशन, डेफिनेशन क्या है? इमरजेंसी क्या होती है? घटना होती है, एक सिचुएशन होती है। Emergency is a sudden unforeseen situation demanding immediate action. It is a situation जहां पे हेड ऑफ द स्टेट सारी एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पावर्स को अज्यूम कर लेता है। क्लियर हो गई बात? क्या समझे? प्रेसिडेंट पावर को अज्यूम कर लेता है। एक बात समझ लेना, एक बात ये समझ लेना, एक होता है हेड ऑफ द गवर्नमेंट, ये सब टेक्निकलिटीज हैं जो बता रही हूं, कभी कोई बताएगा नहीं हेड ऑफ द गवर्नमेंट। अच्छा ठीक है, एक हो गया head of the state, head of the state बताओ हेड ऑफ द स्टेट कौन होता है और हेड ऑफ द गवर्नमेंट क्या हो, कौन होता है, दोनों में डिफरेंस क्या होता है बता दो जल्दी से। ज्वाइन बैक करो और बताओ इस सवाल का जवाब। What is the difference between head of the government and head of the state? जल्दी से बता दो बच्चों। हेड ऑफ द गवर्नमेंट पता है कौन होता है? हेड ऑफ द गवर्नमेंट होता है prime, prime minister, headed by, नहीं हेडेड बाय नहीं, हेड्स काउंसिल ऑफ मिनिस्टर। और हेड ऑफ द स्टेट कौन होता है? हेड ऑफ द स्टेट होता है हमारा प्रेसिडेंट। ठीक है, स्टेट यहां पे कंट्री इंडिया से रिलेशन है, ठीक है, स्टेट यहां यूपी वाला स्टेट नहीं है। और हेड ऑफ द गवर्नमेंट कौन होता है? Head of head of the government होता है बेटा council of ministers headed by the prime minister. ठीक है, अब देखो यहां पे national emergency, breakdown of the constitutional machinery, financial emergency, केवल तीन इमरजेंसीज हैं जो हम लोग पढ़ने वाले हैं। ठीक है, आओ इसको समझते हैं। सबसे पहले आ जाओ नेशनल इमरजेंसी पे। ये यहाँ पे ब्रीफ में मैंने लिखा हुआ है, ये मैं नहीं बता रही हूं, मैं तुम्हें डिटेल में बताने वाली हूं। नेशनल इमरजेंसी क्या होती है, आओ देखते हैं। सबसे पहले ये समझ लो, जनरल इमरजेंसी या नेशनल इमरजेंसी कौन से आर्टिकल में है, क्या लिखोगे? आर्टिकल पूछ लिया, आर्टिकल पूछ लिया एमसीक्यू में, क्या लिखोगे? आर्टिकल नंबर 352। Clear, as simple as that. ठीक है, इतना समझ में आया? अब होता क्या है, सरकमस्टांस ऐसा क्या हो गया मैम जिससे नेशनल इमरजेंसी लग जाएगी? होता क्या है, प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट अगर सेटिस्फाई हो गया, अगर प्रेसिडेंट सेटिस्फाई हो गया कि कोई ऐसी सिचुएशन है, सिचुएशन हैज अराइजन और लाइकली टू अराइज, और लाइकली टू अराइज, अराइज हो गई है या हो सकता है फ्यूचर में अराइज करे, ठीक है, लाइकली टू अराइज, ठीक है, जहां पे ग्रेव इमरजेंसी है, grave emergency, grave emergency to the security of India, India की सिक्योरिटी पे इमरजेंसी है, ठीक है, डर है, ठीक है, या तो इंडिया हो गया या security of any other part. समझ में आ रहा है इतना? किस चीज से डर है इनको, किस चीज का डर है? नेशनल इमरजेंसी में किस चीज का डर होता है? It is threatened by either war, external aggression, external aggression और आर्म्ड रेबिलियन। अब बच्चे पूछेंगे कि मैम क्या बता दिया आपने, कुछ भी नहीं समझ में आया है ना। बताओ क्या समझ में आया है इसमें? प्रेसिडेंट इस चीज से सेटिस्फाई हो गया है कि एक ऐसी घटना होने वाली है या हो गई है जिससे इमरजेंसी है, हमारी कंट्री को थ्रेट है, डर है, कहीं वॉर ना हो जाए, कहीं एक्सटर्नली कोई कंट्री आके अग्रेसर ना बन जाए, अग्रेस ना कर दे हमारी, हमारी कंट्री को या किसी भी पार्ट को, या कोई आर्म्ड रेबेलियन ना हो जाए, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर की तरह कोई हमला ना हो जाए, इसीलिए सेटिस्फाई हो जाता है और ये इमरजेंसी जो है वो लगा देता है, ठीक है। और यहाँ पे क्या होता है, प्रोसीजर पे आ जाओ, प्रोसीजर यहाँ पे कैबिनेट का अप्रूवल चाहिए रहता है, कैबिनेट अप्रूवल। और एक फन फैक्ट है बेटा, फन फैक्ट ये है कि कॉन्स्टिट्यूशन में कैबिनेट वर्ड सिर्फ एक बार यूज किया गया है और उसको आर्टिकल 352 में ही यूज किया है, ठीक है। और ये कैबिनेट से जो है अप्रूवल लिया जाता है विद इन वन मंथ, एक मंथ, एक मंथ में अप्रूवल लिया जाता है। कितनी बार नेशनल इमरजेंसी लगी हमारी कंट्री में, जल्दी से कमेंट सेक्शन भर दो, देखते हैं किसको जवाब पता है। प्रोसीजर पता चल गया, अप्रूवल का पता चल गया बेटा, आ जाओ। अब यहाँ पे क्या होता है, ये अप्रूवल कैसे लिया जाता है, through special majority. Special majority होती है यहाँ पे, स्पेशल मेजोरिटी होनी चाहिए है, मतलब टोटल मेंबरशिप, टोटल मेंबरशिप होनी चाहिए है, साथ ही साथ two thirds members present and voting, ठीक है। अब ये जो, ये जो नेशनल इमरजेंसी है ना बेटा, ये छह महीने के लिए लाग-, लागू रहती है। It is valid, valid for six months और सिक्स मंथ्स के बाद इसको चाहिए रहता है रिन्यूअल, इसको रिन्यू करना पड़ता है बेटा, रिन्यू करना पड़ता है, ठीक है। रिन्यूड, रिन्यूअल होता है आफ्टर सिक्स मंथ्स। अब इसका अगर हम लोग समझने की कोशिश करें तो अगर इमरजेंसी लागू हो गई तो ये कितने महीने के लिए लागू होगी? एक महीने में तो पहले अप्रूवल होना चाहिए, छह महीने के लिए लागू रहेगी और छह महीने से लंबा रखना है अगर उसको इमरजेंसी को लागू रखना है कंट्री में तो उसमें आपको, अ, रिन्यूअल उसका कराना पड़ेगा। क्लियर हो गया बेटा? क्लियर हुआ बच्चों? आगे बढ़ते हैं, आ जाओ। इफेक्ट क्या होता है नेशनल इमरजेंसी का? इफेक्ट क्या होता है? सबसे खतरनाक इफेक्ट जो पड़ता है वो फंडामेंटल राइट्स पे पड़ता है। फंडामेंटल राइट्स ही सस्पेंडेड होती हैं, होली या पार्शियली। फंडामेंटल राइट्स जो होती हैं सस्पेंडेड होती हैं, एक्सेप्ट, एक्सेप्ट आर्टिकल 20 एंड आर्टिकल 21। आर्टिकल 20 और आर्टिकल 21 के बजाय सारे आर्टिकल्स जो हैं फंडामेंटल राइट्स के, कोई राइट टू इक्वालिटी नहीं, कोई right to freedom of speech and expression नहीं, कोई right to opportunity in employment नहीं मिलेगा, ठीक है। ये सारी राइट सस्पेंडेड रहती हैं। फंडामेंटल राइट्स इमरजेंसी लगने से इफेक्ट ये पड़ता है कि फंडामेंटल राइट सस्पेंडेड होती हैं। Right to approach court, right to approach the court बंद, कोर्ट नहीं अप्रोच कर सकते हो आप। कहाँ अपनी ग्रीवांसेस लेके जाओगे, अपनी दिक्कत किसको बताओगे, ठीक है। फंडामेंटल राइट सस्पेंडेड रहती हैं। सेंटर स्टेट रिलेशंस पे क्या असर पड़ता है? सेंटर स्टेट रिलेशन पे क्या असर पड़ता है बेटा? यहाँ पे क्या होता है, पार्लियामेंट, पार्लियामेंट जो है assumes all the power, all the power of the, of the state, ठीक है, ऑफ द स्टेट गवर्नमेंट, और प्रेसिडेंट जो है वो गवर्नर की पावर को अज्यूम कर लेता है। फाइनेंसेस पे क्या असर पड़ता है बेटा? फाइनेंसेस पे असर ये पड़ता है कि डिस्ट्रीब्यूशन जो रेवेन्यू का होता है, सैलरी और अलाउंसेस जो होती हैं वो कम हो जाती हैं। Alteration, alteration in salary and allowances, clear.
लेकिन यहाँ पे जजेस की जो सैलरी होती है वो नहीं कर सकते हो आप, ठीक है। और यूनियन और स्टेट लेजिस्लेचर तो मैंने बता ही दिया, ये सब पार्लियामेंट के अंडर आ जाते हैं। सेंटर पावरफुल हो जाता है। यहीं पे तो फेडरलिज्म की जो स्पिरिट होती है वो थोड़ी सी थोड़ी सी डगमगाने लगती है ना, क्योंकि सेंटर पावरफुल हो रहा है। समझ में आ रहा है? क्लियर हो रहा है बेटा? आ जाओ आगे। अब देखो इंपॉर्टेंट पार्ट ये आ रहा है, the breakdown of constitutional machinery, ठीक है, खत्म हो गया इमरजेंसी समझ लो। Breakdown of constitutional machinery, circumstances क्या होते हैं यहाँ पे, होता क्या है यहाँ पे, गवर्नर जो है ना, जो स्टेट का गवर्नर होता है, प्रेसिडेंट क्या होता है, head of the state, complete state. और यहाँ पे गवर्नर की अगर बात करो, he is the head of the state literal sense में, ठीक है, क्लियर हो गया। आ जाओ, गवर्नर क्या करता है, रिपोर्ट भेजता है। किसको भेजता है? प्रेसिडेंट को भेजता है। क्या कहता है कि हमारी सरकार कॉन्स्टिट्यूशनली चल नहीं पा रही है। क्या कहता है? Government can not function according to the constitution, ठीक है, our government can not function according to the constitution. National emergency कितनी बार लगाई गई थी? ये सवाल का जवाब आप लोगों ने नहीं दिया, या दिया तो मैंने मिस कर दिया। कितनी बार लगाई गई थी एक बार फिर से बता दो। बच्चे एक्टिव नहीं हो रहे, सो गए आई थिंक, दोपहर हुई तो सो गए। सो गए हो क्या बच्चों? सो गए हो? इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक मिस कर रहे हो क्या? एक्टिव हो जाओ बच्चों, क्या लिखोगे एग्जाम में जाके, व्हाट विल यू राइट? ठीक है, अब इसका ड्यूरेशन क्या होता है बेटा? दो महीने का होता है, ठीक है, टू मंथ्स का ड्यूरेशन होता है। करेक्ट है, ये हुई ना बात यार, ये हुई ना बात, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। थ्री बार, तीन बार लगाई गई है। इश्की, आप बेटा अपने क्वेश्चन पूछो, क्वेश्चन पूछो बेटा, आपका कौन सा क्वेश्चन मिस हुआ है पूछो। हाँ करेक्ट है, Indo Pakistan war, Chinese aggression भी हुआ था बेटा, ठीक है। इसकी मैक्सिमम लिमिट होती है बेटा, मैक्सिमम लिमिट जो होती है वो तीन साल की होती है, ठीक है, थ्री इयर्स की होती है, दो महीने के लिए इसका ड्यूरेशन होता है। और अगर दो महीने से ज्यादा चाहिए आपको, ठीक है, अगर दो महीने से ज्यादा रखना है तो बेसिकली आपको आ, इसको एक साल के लिए बढ़ाना पड़ता है, ठीक है, इसका रिन्यूअल होता है। क्लियर है?
आगे बढ़ते हैं। अब बताओ इसका इफेक्ट क्या होता है? सिमिलर इफेक्ट्स बेटा, सिमिलर इफेक्ट देखने को मिलेंगे। सबसे पहले स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन पे असर ये पड़ता है बच्चों कि ये directly comes under president, directly comes under the president. वो जो पर्टिकुलर स्टेट जहां पे इमरजेंसी लगी है वो डायरेक्टली प्रेसिडेंट के अंडर आ जाते हैं। सब बच्चे सो रहे हैं, ठीक है, सारे बच्चे सो रहे हैं आई थिंक, ठीक है। पार्लियामेंट चाहे, पार्लियामेंट चाहे स्टेट लिस्ट पे, स्टेट लिस्ट पे बच्चों चाहे पार्लियामेंट लॉ बना सकती है। ये आ गया ना आपका, ये आ गया ना, ये क्या है, एक्सेप्शन है फेडरलिज्म का, unitary feature, unitary feature. Expenditure उस पर्टिकुलर स्टेट का कौन ऑथराइज करेगा? स्टेट एक्सपेंस ये प्रेसिडेंट ऑथराइज करेगा, ठीक है। और suspended provision, fundamental right suspended रहती है, ये तो पता ही है, ठीक है। जितनी भी अथॉरिटीज हैं, ठीक है, जितनी भी अथॉरिटीज हैं, चाहे वो आप देख लो उस पर्टिकुलर स्टेट की जितनी अथॉरिटीज है, जितने भी डिपार्टमेंट्स हैं, ऑफिशियल, ऑफिशियल अथॉरिटीज जितनी है, सब सस्पेंडेड रहती हैं, ऑल अथॉरिटीज। लेकिन हाई कोर्ट जो है बेटा, लेकिन हाई कोर्ट जो है वो नहीं सस्पेंडेड रहता है, except the high court. Clear? बढ़े आगे बेटा, आगे बढ़े, आ जाओ फाइनेंशियल इमरजेंसी पे। अच्छा, इसका आर्टिकल नहीं देखा हम लोगों ने, इसका आर्टिकल है बेटा आर्टिकल 356। क्लियर? आ जाओ आगे। फाइनेंशियल इमरजेंसी आर्टिकल, आर्टिकल बेटा 360, याद रखना है, आर्टिकल 360, ठीक है, आर्टिकल 360। क्लियर है? क्लियर है? आ जाओ अब फाइनेंशियल इमरजेंसी पे आ जाओ बच्चों, फाइनेंशियल इमरजेंसी पे आ जाओ। देखो फाइनेंशियल इमरजेंसी एक बार तो ये समझ लो, फाइनेंशियल इमरजेंसी कभी भी लागू नहीं करी गई है इंडिया में, नेवर हैज बीन इम्पोज्ड, ठीक है। प्रेसिडेंट अगर सेटिस्फाई हो जाता है कि एक सिचुएशन आई जहां पे फाइनेंशियल इमरजेंसी जो है लगानी पड़ेगी क्योंकि क्रेडिट नहीं है हमारे पास इतना, फाइनेंशियली हमारे पास इतना पैसा नहीं है, ठीक है। When the financial Financial stability of the country, financial stability of the country has been altered, ठीक है, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी नहीं है या क्रेडिट जो है, क्रेडिट ऑफ द नेशन ये भी नहीं है अगर, ठीक है, यहाँ पे अगर कोई ऐसी सिचुएशन अराइज होती है जहाँ पे फाइनेंशियल स्टेबिलिटी या क्रेडिट जो है इस पे थ्रेटेंड है, ये थ्रेट लगा हुआ है, इस पे पैसा ही नहीं है, तब क्या होगा? तब फाइनेंशियल इमरजेंसी इंपोज कर दी जाएगी। अगेन टू मंथ्स, टू मंथ्स के लिए करी जाएगी, आगे के लिए अप्रूवल, अप्रूवल चाहिए रहेगा, ठीक है, दो महीने में अप्रूवल चाहिए रहेगा, ठीक है। लेकिन बेटा क्या होता है यहाँ पे, ड्यूरेशन की बात तो हो गई, ड्यूरेशन की बात तो हो गई, लेकिन क्योंकि अब आप ये बोलोगे कि मैम कॉन्स्टिट्यूशन में कोई ऐसी प्रोविजन दी ही क्यों है, क्योंकि उसको अभी तक एप्लीकेबल तो करा नहीं है। कभी कोई ऐसी सिचुएशन आ जाए जहां पे हमारी फाइनेंशियल स्टेबिलिटी हिल जाए या हमारे पास इनफ क्रेडिट नहीं है, तो प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट चाहे, प्रेसिडेंट इंपोज करता है the financial emergency. Clear? Clear हो गया इतना? आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे क्या होता है, finance commission, how many, how many types of ministers, class nine का रिवीजन कब होगा? हेलो पिंकी, आ जाओ बेटा, वापस आ जाओ सब लोग। Take a break and give a break, I have just taken a break. Clear है? चलो ये इमरजेंसी खत्म हो गई, इमरजेंसी खत्म करते हैं, ठीक है। कौन अपॉइंट करेगा फाइनेंस कमीशन? प्रेसिडेंट करेगा, ठीक है। ऐसे मामलों में फाइनेंस कमीशन को अपॉइंट करेगा, कहेगा कि देखिए क्या हो गया है, ऐसी क्या घटना हो गई जिससे हमारी क्रेडिट डगमगाई हुई है, आप रेकमेंड करिए हम क्या क्या चेंजेस करें, ठीक है। आ जाओ, रिडक्शन ऑफ सैलरीज, रिड्यूस कर देगा, रिड्यूस कर देगा salaries of all authorities, salaries of all authorities except, except of the, of the जजेस। जो जजेस होते हैं बेटा, जजेस की सैलरीज पे अफेक्ट नहीं पड़ने वाला है, ठीक है। मनी बिल्स, यहाँ पे सारे मनी बिल्स जो हैं, जितने भी मनी बिल्स हैं ये सबमिट किए जाएंगे प्रेसिडेंट को, ठीक है, प्रेसिडेंट को सबमिट किए जाएंगे जैसा कि पहले होता था, ठीक है। एक तो ये बात हो गई। और यूटिलाइजेशन ऑफ फंड्स के लिए किस तरह से फंड्स यूटिलाइज होंगे, इसमें ऑर्डर देगा, ऑर्डर्स बाय द प्रेसिडेंट। इसी के साथ बेटा, इसी के साथ इमरजेंसी वाला पार्ट हम लोगों ने कवर कर लिया है। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं बच्चों, और हम लोग देखते हैं किसके बारे में पढ़ेंगे बेटा, किसके बारे में पढ़ेंगे? जगदीप धनखड़ कौन है बता दो, भर दो कमेंट सेक्शन, कौन है?
आ जाओ बच्चों, जो बच्चे गए हैं ना इमरजेंसी को देख के, वो सब बच्चे वापस आ जाएं। मुझे लग रहा है सारे बच्चे सो गए हैं। <laughs> Vice president, vice president of India, vice president of India, come on, let's just start with the vice president of India. ठीक है, शुरू करें। कौन है बेटा? Who is the vice president of India, current vice president of India? जल्दी से पहले कमेंट सेक्शन में जवाब दो। अच्छा मैक्सिमम बार, अच्छा एक एक फैक्चुअल सवाल का जवाब दे दो, एक फैक्चुअल सवाल का जवाब दे दो। नाइन्थ वालों पर ध्यान मत दीजिए। <laughs> क्यों ना दो यार, बच्चे तो वो भी हैं। चलो एक सवाल का जवाब ये दो बेटा कि कौन सा वो प्रेसिडेंट है, कौन से वो प्रेसिडेंट थे जिनकी डेथ हुई थी ऑफिस में, मतलब वो वाइस प्रेसिडेंट की पोस्ट होल्ड किए हुए थे और उनकी डेथ हुई थी, और कौन से वो वाइस प्रेसिडेंट हैं जो लगातार इलेक्ट हुए थे अपनी पोस्ट के लिए लगातार। स्पीकर, स्पीकर कौन है बताओ? मिस्टर जगदीप धनखड़, बहुत बढ़िया। मोदी जी कौन कह रहा है यार, मोदी जी कहाँ है ये, मोदी जी कहाँ है यार? वेंकैया नायडू बिल्कुल भी नहीं, वेंकैया नायडू नहीं है vice president of the year. <laughs> Jagdeep Dhankhar, very good. Shahzeen, Adarsh, Abhay, Siddhant, Anurag, Shahzeen, Siddhant, Adarsh again, Ayush, Dhriti, हाँ नहीं नहीं बेटा, नहीं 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 नहीं, एपीजे अब्दुल कलाम नहीं, ना ना, रॉन्ग रॉन्ग है बेटा, रॉन्ग है। महात्मा गांधी, भाई साहब, आयुष बुकवाला, I know you are spamming, Jinnah, Krishnakant, hello बेटा, हेलो, हाय। किन किन बच्चों ने अभी ज्वाइन किया है थोड़ी देर पहले, बता दो, किन किन बच्चों ने अभी थोड़ी देर पहले ज्वाइन किया है? तुम लोग जवाब नहीं दे पा रहे हो। जाकिर हुसैन, जाकिर हुसैन, अच्छा करेक्ट है। <laughs> अपने केजरीवाल, वाह बहुत बढ़िया, बाहुबली, दोगलापन, ठीक है। तो किन किन बच्चों ने अभी ज्वाइन किया है ये बता दें एक बार, थम्स अप कर दो भाई, किन किन्हों ने अभी अभी ज्वाइन किया है तो मैं बताऊं क्या क्या हो चुका है ये बता दूं। आकाश गुप्ता, मनमोहन सिंह जी नहीं, अरे वाइस प्रेसिडेंट की बात हो रही है, हामिद अंसारी को कंसेक्टिवली उनकी पोस्ट होल्ड करी थी उन्होंने, कंसेक्यूटिवली बेटा। और डेथ के लिए तो जाकिर हुसैन, मैं प्रेसिडेंट के बारे में पूछ रही थी, दैट इज राइट। ठीक है, क्लियर है? चलो शुरू करें, आ जाओ। सबसे पहले वापस से तीन दिल लेके आई हूं आपके लिए। ऐसे अब्दू, अब्दू रोजिक करता है ना, ऐसे अब्दू रोजिक ऐसे करता है, क्यूट लगता है बहुत। चलो आ जाओ बेटा, कहां पे मेंशन्ड है बेटा? Article 63, article 63 of the constitution of India provides for the Vice President of India. Vice President of India बेटा, क्लियर है? सबसे पहले as usual citizen of India होना चाहिए, he should be citizen of India. ठीक है, क्लियर हो गया इतनी बात। Completed the age of 35 years, again 35 years की एज कंप्लीट हो जानी चाहिए, एब्सोल्युटली करेक्ट। साथ ही साथ हम लोगों ने प्रेसिडेंट में क्या देखा था, प्रेसिडेंट में क्या देखा था यहां पे बताओ, qualified to be the member of Rajya Sabha है यहां पे, to be member of <clears throat> sorry of Rajya Sabha. Done, done and dusted, qualification done हो गई बच्चों, आगे आ जाओ। अब यहाँ पे क्या है, सेम ऑफिस ऑफ प्रॉफिट की बात हो गई, लेकिन एक इंपॉर्टेंट बात यह है, इसकी पोस्ट के लिए 20 इलेक्टर्स होने चाहिए हैं और 20 सेकेंडर्स होने चाहिए हैं, 20 इलेक्टर्स एंड 20 सेकेंडर्स। क्लियर है? मतलब इसकी पोस्ट के लिए, मतलब जो वाइस प्रेसिडेंट की पोस्ट होल्ड करेगा उसका नाम 20 इलेक्टर्स ने दिया हो और उस, उसको 20 सेकेंडर्स ने अपना ओपिनियन दिया हो। क्लियर है? और यहाँ पे ऑफिस ऑफ प्रॉफिट की बात होगी बेटा, ऑफिस ऑफ प्रॉफिट की बात हो रही है यहाँ पे। किसी भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की ऑफिस या किसी भी गवर्नमेंट ऑफ स्टेट की ऑफिस नहीं होल्ड करेगा। आगे बढ़ जाओ, इलेक्शन, आ जाओ इलेक्शन पे बेटा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है election of the vice president. यहां पे बेटा क्या है, यहाँ पे दोनों हाउसेज के मेंबर्स होंगे, members of both houses of parliament, members of both houses of parliament होंगे यहाँ पे। क्लियर है? और ये भी बेटा जो है, ये भी इनडायरेक्ट इलेक्शंस होते हैं, इनडायरेक्ट इलेक्शंस होते हैं by the system of single transferable vote. ठीक है, प्रपोर्शनल, ये लिख लो, proportional representation by single transferable vote system. Clear हो गई इतनी बात? इतनी बात क्लियर हो गई?
आगे आ जाओ। It is done by same same as the president, ठीक है। बाकी सारी चीजें जो हैं बेटा ये सेम प्रेसिडेंट की तरह होती हैं। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं बेटा, ठीक है। Oath of office, oath of office और टर्म ऑफ ऑफिस, क्या टर्म रहेगा और क्या ओथ रहेगी? ओथ किसके सामने लेके, ये याद रखना बेटा, ये प्रेसिडेंट के सामने लेते हैं। और प्रेसिडेंट किसके सामने ओथ लेते हैं? प्रेसिडेंट किसके सामने ओथ लेते हैं बेटा? ठीक है, प्रेसिडेंट किसके सामने ओथ लेते हैं? ट्रू अलाइजेंस की ओथ लेते हैं, true allegiance. And again faithfully discharge his duties, faithfully discharge his duties. Clear है? सब कोर्स में है बेटा, अब बोरिंग लगे या कुछ भी लगे है तो कोर्स में। अब यहाँ पे वाइस प्रेसिडेंट जो है प्रेसिडेंट के सामने ओथ लेगा ट्रू अलाइजेंस और फेथफुली डिस्चार्ज करने की ड्यूटीज को। How many ministers are there? Correct है बेटा, सीजीआई के सामने प्रेसिडेंट ओथ लेता है, एब्सोल्युटली करेक्ट। लेकिन यहाँ पे ट्विस्ट ये आता है कि मान के चलो सीजीआई प्रेजेंट नहीं है तब क्या होगा? मान के चलो सीजीआई प्रेजेंट नहीं है तब क्या होगा, ये बता दो। इसका टर्म क्या होता है बेटा? फाइव इयर्स का टर्म होता है वीपी का, फाइव इयर्स का टर्म होता है वीपी का। और कॉन्स्टिट्यूशन का कौन सा सेक्शन है जो प्रोवाइड करता है वाइस प्रेसिडेंट के बारे में, ये बता दो। और एक बात और बता दो बच्चों, रेजिग्नेशन वाइस प्रेसिडेंट किसको देता है ये बता दो बेटा। रेजिग्नेशन किसको देता है? हाँ, बुलडोजर तो गायब है, बुलडोजर तो गायब है। ग्लेव ओपी ने कहा है कि अगर सुप्रीम कोर्ट का जज, अगर CJI chief justice of India नहीं प्रेसिडेंट प्रेजेंट है प्रेसिडेंट के ओथ के लिए, तो सीनियर मोस्ट जज होगा सुप्रीम कोर्ट का जो ओथ दिलाएगा। Absolutely correct answer. Bulldozer गायब हो गया यार, बुलडोजर गायब है। कृति ने भी सही जवाब दिया है। आर्टिकल 360, आर्टिकल 363 कह रही हूँ, 63 एब्सोल्युटली करेक्ट। ठीक है, क्लियर हो गया, क्लियर हो गया। एक बार फायर इमोजी भर दो कमेंट सेक्शन में, बहुत सो रहे हो ऐसा लग रहा है आप लोग, कोई जवाब नहीं आ रहे मेरे पास, सिर्फ चुनिंदा बच्चे हैं, खुशी, शहजीन, पुष्कर, अनुराग, संयम, गीतांजलि, सिर्फ यही बच्चे हैं जो जवाब दे रहे हैं। बस खत्म हो रहा है टाइम बेटा, खत्म हो जाएगा बस। रेजिग्नेशन किसको देता है? प्रेसिडेंट को देता है, बिल्कुल सही। मतलब मैं लिख सकती हूँ अब इसका जवाब, रेजिग्नेशन ये प्रेसिडेंट को देता है और इसको भी रिमूव किया जाता है बाय इंपीचमेंट। क्लियर हो गया?
खत्म हो गई कहानी। आ जाओ, पावर और फंक्शन क्या है आप बताओ। यहीं पे वाइस प्रेसिडेंट खत्म हो गया, फायर लग गया। देखो ये हुई ना बात, ये हुई ना बात। ये बताओ अब देखो मजा आएगा हमें। <laughs> बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। <laughs> हाँ ये हो सकता है बेटा कि उसका अकाउंट ब्लॉक हो गया हो, ये हो सकता है। <laughs> बहुत बढ़िया, सही है, सही है। दोगलापन, बढ़िया बढ़िया, ठीक है। तो अच्छा ये बताओ बेटा कि आप लोग का जो एग्जाम है शुरुआत कब से हो रही है और एग्जाम ये वाला आपका कब है History Civics का? और कुछ पूछना हो अगर, जैसे अभी कुछ बच्चे कह रहे थे कि डेट का चार्ट वार्ट चाहिए है, शहजीन बता रही है आई डोंट नो। <laughs> करेक्ट है, vice president is the ex officio chairman, he is the ex officio chairman of the Rajya Sabha. किसी ने ये नहीं पूछा मैम लोकसभा को तो स्पीकर हेड करता है, राज्यसभा को कौन हेड करता है? बिल्कुल करेक्ट है बेटा। अच्छा एक सेकंड पढ़ लें दो मुझे। 27 से शुरू हो गए हैं, 27 से शुरू हो गए, 6 को है, 6 को है या 6 से शुरू हो रहे हैं? 6 मार्च History Civics 27 से शुरू हो गए हैं। 15 मार्च को sst का है, 15 मार्च तो सीबीएसई वालों का है, ये तो मुझे पता है। 6 मार्च को हो रहे हैं, बहुत बढ़िया है। तो अभी आज को, आज हम लोग हैं ट्वेंटी सेकेंड, 27 को शुरू हो रहे हैं, मतलब ट्वेंटी सेकेंड को आज डेट है, 27 को एग्जाम शुरू हो रहे हैं और 6 को आपका History Civics Geography का एग्जाम है, एच सी जी, राइट। तो यहाँ आपको मिल रहे हैं 9 दिन, है ना, 9-10 दिन मिल रहे हैं आपको। या अगर आप 8 दिन भी लेके चलो, 8 दिन भी लेके चलो और इसमें टारगेट कर लो, तो 8 दिन में अपने दूसरे सब्जेक्ट भी पढ़ने रहेंगे आपको। कितने सब्जेक्ट्स हैं आप लोग के पास? 6 सब्जेक्ट, 7। 16 मार्च से शुरू हुए हैं। हाँ, सीबीएसई वालों के तो 16 मार्च से शुरू हुए हैं। इंग्लिश लैंग्वेज की क्लास लगवा देंगे बेटा मैम, जो भी होंगी वो, अ, बुलडोजर तिवारी हम ही हैं। पीयूष कुमार गुप्ता तुम हो बुलडोजर तिवारी, बहुत बढ़िया। 29 को खत्म होगा, 5 दिन का ग्रे-, ब्रे-, ब्रेक है, ठीक है।
पांच दिन का क्यों ब्रेक है भाई? छह तारीख को पेपर है ना। हाँ मतलब वैसे सोचो तो शुरुआत सत्ताईस से हो रही है, दस हैं भाई साहब, ठीक है। तो तुम्हारे पास और भी सब्जेक्ट है, History Civics Geography को तुम अगर डेली एवरेज में, डेली एवरेज में अगर तुम दो दो चैप्टर्स, सिर्फ ये एम करो कि दो चैप्टर कर लो, टू चैप्टर्स पर डे। एक तुम देखो Civics तो तुम्हारी हवा हो जाएगी, Civics के लिए तो तुम यही वाले नोट्स रखना, Civics तो तुम्हारी जल्दी हो जाएगी। अब तुम्हारे जो पंद्रह History के चैप्टर्स हैं उनमें से तुम ये समझ लेना जो तुम्हारा <clears throat> गांधीयन एरा है ना, मैक्सिमम क्वेश्चंस शॉर्ट और लॉन्ग उसमें से बनेंगे, मैक्सिमम क्वेश्चंस उसमें से बनेंगे, ठीक है। तो ओनली History Civics है। अकाउंट ब्लॉक हो गया है बुलडोजर का, सिलेबस हो जाएगा बेटा, सिलेबस हो जाएगा तुम लोगों का। देखो History के पंद्रह चैप्टर अगर तुम दो दो चैप्टर भी रोज करो तो भी हो जाएंगे, दो दो चैप्टर भी तुम लोग रोज करो। दो चैप्टर कितनी देर में होंगे यार, दो घंटा रखो खाली History Civics Geography के लिए, History Civics के लिए, बाकी तुम अपने दूसरे सब्जेक्ट देखो। Economics होगा तुम लोग के पास, या अगर साइंस वाले बच्चे हैं उनके पास साइंस होगा। ओनली History Civics है, ओनली History Civics है, ठीक है, ठीक है बेटा। शहजीन बेटा मुझे नहीं टाइम पता है, अब तो चल रहा है सेशन, अब ये वाला चैप्टर खत्म हो गया, ये चैप्टर फिनिश कर दिया हम लोग ने, प्रेसिडेंट वाइस प्रेसिडेंट खत्म हो गया है, ठीक है बेटा। तो ये सीन है बेटा, डर लग रहा है बोर्ड से, एजेंट दो हज़ार छह कह रहा है। देखो डर, मैं पता है मेरे सर क्या कहते थे, मेरे सर कहते थे जो बहुत ज्यादा पढ़ लेता है ना वो भी डरता है, मतलब सिर्फ ये नहीं जो ना पढ़ा हुआ हो, जो बहुत ज्यादा पढ़ लेता है वो भी डरता है। तुम बताओ तुम कौन सा पढ़े हुए हो, तुम बहुत ज्यादा पढ़ ली हो कि या तुमने बिल्कुल नहीं पढ़ा है। <laughs> एच सी जी पीयूष कह रहा है ईजीएस्ट है, बढ़िया है। एच सी जी अगर ईजीएस्ट है तो बहुत अच्छा है ना यार। बिल्कुल बिल्कुल। अनुराग ने पिछले पंद्रह मिनट से इंग्लिश वो पूछा है, क्या नाम है, इंग्लिश लैंग्वेज तो पूछ ही रहा है कोई बच्चा, लेकिन मिनिस्टर्स पूछ रहा है। बेटा मिनिस्टर्स के ऊपर हम लोग आ रहे हैं, ये खत्म कर लेते हैं एक बार। पावर्स एंड फंक्शंस में ये देख लो, चेयरमैन होता है ये, vice president is the ex officio chairman, clear है, he is the ex officio chairman. और दूसरी बात, टेकिंग ओवर द प्रेसिडेंट, अगर प्रेसिडेंट की जो पोस्ट है वो डेथ के वजह से या रेजिग्नेशन के वजह से, डेथ रेजिग्नेशन डेथ की वजह से अगर वेकेंट है प्रेसिडेंट की, प्रेसिडेंट की पोस्ट अगर डेथ रेजिग्नेशन या रिमूवल की वजह से वेकेंट है तो वाइस प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट के फंक्शंस को भी डिस्चार्ज करेगा। क्लियर हो गई? अरे बाप रे, बजंती सिंह कह रहा है बुक ही नहीं छुआ है, तभी तो मैं कह रही हूँ तुम लोग की पढ़ाई सेशंस की तरह होती है, साल में दो बार।
है ना। साल में दो बार होते हैं बेटा, सेशंस लगते हैं इन लोगों के। और साल, हाँ बुलडोजर के अकाउंट पे बुलडोजर चल गया भाई, इनके अकाउंट को वापस दिलवा दो। क्लियर हो गई, ठीक है, आगे बढ़ जाओ। क्वेश्चंस देख लो बेटा। साइंस में डर लगता है, इनर्शिया कह रहा है, कोई दिक्कत नहीं है बेटा, कोई दिक्कत नहीं है। क्वेश्चंस देख लो। Civics से मैक्सिमम कौन से चैप्टर से क्वेश्चंस आ सकते हैं, वर्षा ने पूछा है ये बात। वर्षा, Civics का जो तुम चैप्टर यूनियन पार्लियामेंट देख रही हो वो, और सुप्रीम कोर्ट वाला जो चैप्टर है वो अभी हम लोग कवर करेंगे उसको, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट है एक्चुअली, ठीक है। हाय बेटा, हाय सिट गेमिंग, हेलो रूवी, हेलो। अरे गजब, कोई बच्चा कह रहा है कर्सिव राइटिंग दो, दो बार बुक खत्म कर चुकी है, दो बार। ठीक है बेटा, शुरू कर सकते हैं। यहाँ पे क्वेश्चंस लिख लो। दो पावर बता दो वाइस प्रेसिडेंट की, ब्रेकडाउन क्या होता है, स्टेट इमरजेंसी के बारे में क्वेश्चन पूछा है, स्टेट इमरजेंसी के बारे में क्वेश्चन पूछा है, कितनी बार नेशनल इमरजेंसी लगी है, तीन बार लगी है, और इमरजेंसी होती क्या है, डेफिनेशन बता दी है। आ जाओ बेटा नेक्स्ट चैप्टर। यहाँ पे पहले क्वेश्चंस और मैंने ऐड करे हैं। वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया कैसे इलेक्ट होता है, ठीक है, क्वेश्चन नंबर फाइव है ये। Question number six, on what grounds 1975 emergency was imposed on India, बताइए। Question number seven, who is the current vice president of India? And question number eight, last but not the least, two job roles of the vice president of India, just अभी अभी बताया है। ये बता दो, अच्छा बहुत आता है जिसको वो ये बता दे। छह History, History Civics का पेपर छह तारीख को है। अतुल बजाज कह रहा है बढ़िया पढ़ाते हैं, थैंक यू अतुल, बस अच्छे नंबर ले आना। इसका जवाब दो जल्दी से, फिर आगे बढ़ते हैं। History में याद ही नहीं होता है, बार बार पढ़ोगे तो याद हो जाएगा। करेक्ट है, मयूरभंज बता दिया बच्चों ने मेरे, वेरी गुड। चलो आगे बढ़ते हैं बेटा, मूविंग फॉरवर्ड। कहाँ पे आ गए हम लोग, कहाँ पे आ गए? ये वाला क्वेश्चन यहाँ पे लगा हुआ है। चलो, who among the following addresses oath to the president of India, deal कर चुके हैं हम लोग डिटेल में, आगे बढ़ते हैं। Mention the qualifications for the election of the president, ये भी क्वेश्चन है बेटा, वो जो, अ, पीपीटी जिसने तैयार करी है उससे मिस्टेक हुई। On what grounds president of India can be removed, the president represents the nation but not rule, explain. Mention any three legislative powers of the president, यही मैंने कहा था। अब यहाँ पे हुआ क्या ये समझना। अब यहाँ पे करेक्ट है बेटा, करेक्ट है।
एब्सोल्युटली करेक्ट है बेटा। यहाँ पे एक चीज समझना, जैसा कि मैंने अभी डील किया था आपके साथ एग्जाम में, एग्जाम में अगर यहाँ पे देखो ये on what grounds president can be removed, ये क्वेश्चन पूछा एक मार्क में, तब तो ठीक है, तुम्हें आता है, तुमने लिख दिया। अब ये तीन सवाल हैं, मान के चलो ये तीन नंबर में पूछ लिया, ये तीन नंबर में पूछ लिया, ये दो नंबर में पूछ लिया, ये तुम्हें अच्छे से आता नहीं है, ये तुम्हें अच्छे से आता नहीं है, ये तुम्हें अच्छे से आता है। अब तुम इसमें लिखने बैठ जाओ सब कुछ, तो तुम्हें डेढ़ ही नंबर तो मिलेगा, चाहे कितना भी लिख लो। इससे बेटर ये है कि तुम अपनी एनर्जी इक्वली सब में लगाओ ताकि ज्यादा से ज्यादा नंबर पाओ। समझ में आ गया? तो इसीलिए इस तरह से डिवाइड करना, एक, एक ऊपर हेडिंग देके ये लोग इसी तरह से सवाल बनाएंगे, तुम लोगों के ऊपर है किस तरह से करोगे, ठीक है? क्लियर है? सारे चैप्टर के बाद क्वेश्चंस मैंने दिए हैं, चलो शुरू करते हैं बेटा। ये नोट्स मिल जाएंगे आपको, ये नोट्स आपको मिल जाएंगे बेटा, ये नोट्स आपको मिल जाएंगे बेटा। चलो शुरू करते हैं बेटा, नेक्स्ट चैप्टर शुरू करते हैं। Let's start the next chapter, the prime minister and the council of ministers. बहुत ही इंपॉर्टेंट है बेटा। किसके किसके स्कूल में बेटा आपको ये चैप्टर पढ़ाया गया है? कौन कौन से स्टेट से बिलोंग करते हो आप लोग, जरा सा बताओ मुझे कमेंट सेक्शन में, देखूं तो मैं कौन कौन से स्टेट से बिलोंग करते हो <clears throat> बताओ कमेंट सेक्शन में कौन कौन से स्टेट से बिलोंग करते हो आप लोग। बेटा Economics की क्लास हो गई है। UP, Kolkata, Uttarakhand, West Bengal, okay, Bareilly, okay, Bihar, Bihar में गई हुई हूँ बेटा, पटना में रही थी मैं। Jharkhand, UP, Bangalore, Shahzeen is from Bangalore, okay, Maharashtra, Delhi, West Bengal, Mumbai, amazing, Rajasthan, हर एक कितना अच्छा प्लेटफॉर्म है सोचो। यूपी, लखनऊ, वेरी नाइस, हर एक स्टेट से आपको लोग मिल रहे हैं, बताओ। Madhya Pradesh, Kashmir, Jharkhand, Bareilly, Jharkhand, Karachi, I don't believe it, Washington DC, आने लगे spammers, Rajasthan, Gujarat, Orissa, Karnataka, Jharkhand, Ranchi, Uttarakhand, London, okay, Dubai, South Korea, all right. समझ में आ रहा है आपको साउथ कोरिया वाले अंकल, आपको सब समझ में आ रहा है अच्छे से? I love Patna, Patna was nice यार, पटना अच्छा था। कर्नाटका, एमपी, झारखंड, कोलकाता, देहरादून, झारखंड, बहुत बढ़िया, Deoghar, Haryana, Varanasi, Orissa, USA, my gosh, कहाँ से हैं यूएसए से आप? जल्दी फिनिश करा दें। चलो भाई शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं प्राइम मिनिस्टर के बारे में। तो हमारी कंट्री में क्या है बेटा? हमारी कंट्री में पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है। क्या है? Parliamentary form of government. अब इस पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में होता क्या है, यहाँ पे हमारे पास क्या है? Prime minister, prime minister who is the head of the head of the of the council of ministers. अभी हम लोग क्या समझेंगे, आगे हम लोग समझेंगे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स में और कैबिनेट में क्या डिफरेंस होता है। कैबिनेट और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स में क्या डिफरेंस होता है, काम क्या होता है। प्रेसिडेंट, देखो यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर क्या होता है, prime minister and council of ministers act and advises, advises किसको? प्रेसिडेंट को। और ये अभी थोड़ी देर पहले मैंने बता दिया आपको कि प्रेसिडेंट को इनकी एडवाइस के अकॉर्डिंग एक्ट करना ही करना होता है। क्लियर है? अब आ जाते हैं बेटा हम लोग प्राइम मिनिस्टर के अपॉइंटमेंट पे। किस तरह से अपॉइंटमेंट होता है प्राइम मिनिस्टर का, बड़ा ही इंपॉर्टेंट सवाल है। प्राइम मिनिस्टर को कौन अपॉइंट करता है? PM is appointed, appointed by the, by the president. Clear है ये? कमेंट सेक्शन में एक बार बता देना, क्लियर है कि नहीं? क्लियर है, ठीक है। प्रेसिडेंट जो है बेटा, प्रेसिडेंट क्या करेगा इनके अपॉइंटमेंट के लिए? अगर पीएम का मान के चलो अपॉइंटमेंट है तो सबसे पहली बात यहाँ पे वो आर्बिट्रेली एक्ट नहीं करेगा, आर्बिट्रेली एक्ट नहीं होगा, not by the president. President यहाँ पे आर्बिट्रेली एक्ट नहीं कर सकता है कि मतलब क्या है, अगर उसका कोई ऐसा, अ, चुनाव के लिए, पीएम इलेक्शन के लिए अगर इसका कोई फेवरेट ओपोनेंट है प्रेसिडेंट का, तो अगर वो आर्बिट्रेली एक्ट करेगा तो वो उसको जिताना चाहेगा, उसको खड़ा करेगा। लेकिन होता क्या है यहाँ पे, यहाँ पे होता क्या है, लीडर ऑफ द मेजॉरिटी, मतलब क्या है, कोई पार्टी जो मेजॉरिटी में है उसका लीडर ही यूजुअली इलेक्ट होता है एज द प्राइम मिनिस्टर, उसी को उसकी पोस्ट के लिए रखा जाता है। ठीक है, तो leader of the, leader of the majority ruling party जो लीड कर रहा होता है, जैसे अभी करेंटली क्या है, करेंटली क्या है, लोकसभा की जो मेजॉरिटी पार्टी क्या है और उसका लीडर कौन है, ये बता दो एक बार उसको, एक बार ये कमेंट सेक्शन में बता दो कौन है, पीएम कौन है, कम ऑन भर दो कमेंट सेक्शन कौन है पीएम। लेकिन अच्छा एक घटना ये भी होती है जब कोई सिंगल पार्टी, मतलब नो पार्टी फॉर्म्स मेजॉरिटी, अब यहां पे प्रेसिडेंट का जो है वो रोल इंपॉर्टेंट हो जाता है। करेक्ट है, करेक्ट है, भर गया Modi ji, PM Modi, absolutely correct, बहुत बढ़िया। ठीक है, तो यहां पे क्या है, जो भी ऐसा स्मॉल पार्टीज हैं, अगर देखो यहाँ पे कोई मेजॉरिटी पार्टी नहीं फॉर्म कर पा रही है, तो जो स्मॉल पार्टीज हैं उसका जो लीडर है उसको प्रेसिडेंट चाहे तो बना सकता है। ठीक है, अगर नहीं है तो small parties, small parties leader को पीएम इलेक्ट करा जा सकता है बाय द प्रेसिडेंट। मोदी सरकार है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, नरेंद्र मोदी जी, नरेंद्र दामोदर दास मोदी, एब्सोल्युटली करेक्ट, बिल्कुल सही है बेटा, भारतीय जनता पार्टी को बिलोंग करते हैं। ठीक है बेटा, बहुत सही। तो ये हो गई बात प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर की। ठीक है, अपॉइंटमेंट याद रखना बेटा, डन बाय द प्रेसिडेंट। आगे बढ़ते हैं बेटा, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स पे आ जाओ बेटा, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स पे आ जाओ बच्चों। देखो यहां पे दो बातें याद रखना इसके बारे में, article 75, article, article 75 of the constitution provides for the PM, PM के अपॉइंटमेंट के बारे में बताता है और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के बारे में बताता है। क्या कहता है आर्टिकल 75? कहता है PM will be elected by president और कहता है साथ ही साथ council of ministers will be elected by president. लेकिन यहां पे क्या होता है, यहां पे एडवाइस होती है प्राइम मिनिस्टर की प्लस पीएम एडवाइस, ठीक है, या रिकमेंडेशन मान लो, पीएम रेकमेंड करता है कि कौन काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होंगे। क्लियर हो गया बेटा?
क्लियर हो गया बच्चों? चलो आगे बढ़े। अब देखो, अब यहाँ पे हम लोग बात करने जा रहे हैं कैबिनेट वर्ड की। मैंने आपसे कहा था कैबिनेट वर्ड नहीं यूज किया गया है कॉन्स्टिट्यूशन में, ठीक है। तो 1979 से पहले, बिफोर, कौन कौन जानता है कैबिनेट बताओ क्या होता है? बिफोर 1979 कॉन्स्टिट्यूशन में कैबिनेट वर्ड के बारे में नहीं दिया था। किसको पता है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स और कैबिनेट मिनिस्टर्स में क्या डिफरेंस होता है? बताओ कमेंट सेक्शन में। Before 1979 cabinet word, word was not used, पहले नहीं यूज किया गया था, ये यूज किया गया है after basically forty fourth amendment act, जिसमें ऐड किया गया था आर्टिकल 352 में। एक तो ये बात याद रखना, आर्टिकल 352 में बेटा कैबिनेट वर्ड ऐड किया गया फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट के माध्यम से। क्लियर हो गई बात? आ गया समझ में? ठीक है। Council of ministers, cabinet is a smaller group consisting of senior ministers, correct है। Council of ministers smaller group है। पीयूष कुमार गुप्ता उर्फ बुलडोजर बता रहे हैं, ठीक है। आरोही ने भी सही जवाब दिया है। मतलब क्या है? मतलब यह है कि पता है, मतलब यह है कि पता है बच्चों को। आ जाओ, अब जो बच्चे पूछ रहे थे कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स में कैसे डिवीजन होता है मैम, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स में कैसे डिवीजन होता है, ये पूछ रहे थे जो बच्चे। तो इसमें ये देखो बेटा कैसे डिवीजन होता है। आपको सबसे पहले आप देखोगे कैबिनेट मिनिस्टर्स, सबसे पहले कैबिनेट मिनिस्टर्स, ठीक है, सबसे पहले आ जाएँगे आपके कैबिनेट मिनिस्टर्स, फिर आपके आएँगे बेटा मिनिस्टर्स ऑफ स्टेट। तुषार क्या बेटा आप क्या बोल रहे हो, आप पूछो, आई विल रिप्लाई। करेक्ट है, एजेंट 2006 एब्सोल्युटली करेक्ट, ठीक है, ठीक है, कैबिनेट मिनिस्टर्स हो गए। फिर आपके आते हैं मिनिस्टर्स ऑफ स्टेट, ठीक है, स्टेट मिनिस्टर्स होते हैं, और फिर आते हैं बेटा डेप्यूटी मिनिस्टर्स, ठीक है। इतना समझ में आया बेटा?
ये तीन डिवीजन है आपके मिनिस्टर्स की, तीन मिनिस्टर्स हैं बच्चों, ठीक है। अब देखो यहाँ पे डिफरेंस क्या होता है बेटा, यहाँ पे बेटा जो मिनिस्टर्स ऑफ स्टेट होते हैं, कैबिनेट मिनिस्टर्स के बारे में तो हम लोग डिटेल में देखने वाले हैं। जो जैसे स्टेट्स के मिनिस्टर्स होते हैं इनके पास इंडिपेंडेंट चार्जेस नहीं होते हैं, जैसे होम मिनिस्टर होता है, डिफेंस मिनिस्टर होता है, इनके पास स्टेट मिनिस्टर्स के पास होते हैं लेकिन सेंट्रल लेवल पे नहीं होते हैं, ये स्टेट लेवल पे होते हैं, ठीक है। एक तो ये बात समझ लेना स्टेट मिनिस्टर्स के बारे में। साथ ही साथ यहाँ पे बेटा कैबिनेट मीटिंग्स को ये लोग अटेंड नहीं करते हैं, और अगर डेप्यूटी मिनिस्टर्स की बात करूं तो ये और सब कैटेगरी को बिलोंग करते हैं जो डेप्यूटी मिनिस्टर्स होते हैं, ये असिस्ट करते हैं कैबिनेट मिनिस्टर्स और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स को, ज्यादा मीटिंग्स को अटेंड नहीं करते, इनका वर्कलोड थोड़ा कम होता है। क्लियर? आगे बढ़ो। अब देखो यहाँ पे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स का ब्रीफ आपको लिखना है, प्रिपेयर करना है, अपने हिसाब से जो करना है कर लो। यहाँ पे नंबर ऑफ मेंबर्स, ये क्या है, ये बेटा इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे सीलिंग लिमिट की बात करी गई है। देखो the constitution of India does not specify the number of members of the council of ministers, या क्लासिफाई नहीं करता है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स को डिफरेंट कैटेगरीज में। लेकिन नाइंटी फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट से देखो क्या हुआ था, नाइंटी फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट से जो 2003 में आया था, यहाँ पे सीलिंग लिमिट लगा दी गई, ceiling on the size of the council of ministers at the centre and the states, ठीक है, और ये 15% पे फिक्स कर दी गई of the strength of the Lok Sabha and the state legislatures. In case of smaller states maximum number of ministers is allowed 12। मतलब क्या है, टोटल स्ट्रेंथ जो है उसका 15% ही रह सकता है, ये जो है नंबर जो है ये 15% ही रह सकता है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स का। और ये किया क्यों गया था, क्योंकि बहुत ज्यादा, अ, यहाँ पे डिफेक्शंस हो रहे थे, एक पार्टी से दूसरी पार्टी में लोग शिफ्ट कर रहे थे। चलो आ गए हम लोग कैबिनेट पे। बिल्कुल बेटा बताते हैं, फॉर्मेशन सबसे इंपॉर्टेंट बात, कौन करता है, कैसे करता है, prime minister. Prime minister recommend करता है कैबिनेट के मिनिस्टर्स को, ये प्राइम मिनिस्टर करता है, done by PM, prime minister ये फॉर्म करता है। और ये बेसिकली क्या होते हैं, ये मेजर रोल प्ले करते हैं बेटा, मेजर रोल प्ले करते हैं। और यूजुअली ये क्या होते हैं, ये कोलीग्स होते हैं, ये पीएम के कोलीग्स होते हैं, ठीक है। और ये या फ्रेंड्स कह लो या close ones, close ones to PM. आया समझ में? समझ में आया फॉर्मेशन कैसे होता है बेटा, अपॉइंटमेंट कैसे होता है? सीनियर और ट्रस्टवर्दी जो कलीग्स होते हैं उनको सिलेक्ट करता है पीएम। पीएम सिलेक्ट्स <clears throat> द ट्रस्टवर्दी, <clears throat> सॉरी बेटा, ट्रस्टवर्दी कलीग्स, और फिर इसको प्रेसिडेंट जो है वो इसको इलेक्ट करता है, ठीक है। क्लियर हो गई इतनी बात? इतना क्लियर हो गया बेटा? आगे आ जाओ। <clears throat> बेटा डेप्यूटी मिनिस्टर्स में पोर्टफोलियो इसीलिए नहीं होता है क्योंकि ऑलरेडी वो डेप्यूटी रेंज के होते हैं, ठीक है, उनमें कोई पोर्टफोलियो नहीं होता है। क्या चैट बेटा बताइए आपको, कोलीग्स ही तो, कोलीग्स ही, ही जरूरी हैं। ठीक है बेटा, बस सुप्रीम कोर्ट पे आते हैं बेटा, जल्दी सुप्रीम कोर्ट पे आते हैं। अब बात करते हैं बेटा टर्म ऑफ ऑफिस की। यहाँ पे जो भी कैबिनेट मिनिस्टर्स होते हैं, जो कैबिनेट रैंक के मिनिस्टर्स होते हैं, ये ऑफिस बेटा होल्ड करते हैं during the pleasure of president, during the pleasure of president, ठीक है। और अभी हम लोग एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है बेटा, very very important exam point of view से बच्चों, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Pleasure of the president hold करते हैं, ठीक है। और बेटा ये याद रखना, ये कलेक्टिवली रिस्पॉन्सिबल होते हैं, रिस्पॉन्सिबल टू लोकसभा, क्लियर? ठीक है बेटा, आ जाओ। आ गया बेटा वही जो तुम पूछ रहे थे, है ना। चलो देखते हैं बेटा क्या डिफरेंसेस हैं मेजर। सबसे पहले, सबसे पहले देखो, council of ministers consist of all categories of ministers. Council of ministers, एक बात ये समझना, देखो यहाँ पे ये अगर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स हैं, ठीक है, ये अगर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स हैं तो ये हो गए हमारे कैबिनेट मिनिस्टर्स, ये हैं बेटा कैबिनेट मिनिस्टर्स। और इसमें स्टेट के मिनिस्टर्स भी होते हैं, इसमें डेप्यूटी मिनिस्टर्स भी होते हैं, इसमें अदर रैंक के मिनिस्टर्स भी होते हैं। तो ये डिवीजन है, समझ में आ रहा है कि नहीं?
ये अगर जीनस है तो कैबिनेट मिनिस्टर इसका स्पीशी है। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर बड़ा है, कैबिनेट छोटा है, ठीक है। आ जाओ, तो यहाँ पे कैबिनेट मिनिस्टर्स भी होते हैं, डेप्यूटी मिनिस्टर्स होते हैं, स्टेट मिनिस्टर्स होते हैं। कैबिनेट स्मॉलर ग्रुप है जहाँ पे सीनियर मिनिस्टर्स होते हैं, इंपॉर्टेंट पोर्टफोलियोज होते हैं, जैसे defence ministers, home ministers, finance ministers, education ministers, ये सारे जो मिनिस्टर्स होते हैं वो होते हैं, ठीक है। आ जाओ, prime minister may or may not consult the other ministers below the rank of cabinet, cabinet ministers. यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर के पास इतना कोई कंपल्शन नहीं होता है कि उनको कंसल्ट करे। कैबिनेट में ये मोस्ट ट्रस्टेड कलीग्स होते हैं प्राइम मिनिस्टर के, prime minister always consults them. Clear? आ जाओ, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स में day to day working of the government में council of ministers as the whole rarely meet, ज्यादा मीटिंग काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की नहीं होती है। यहीं पे अगर बात करूं कैबिनेट की, स्मॉल ग्रुप है बेटा, स्मॉल कोहेसिव ग्रुप, जहां पे पॉलिसी डिटरमाइन करी जाती है, जो भी प्रोग्राम होता है गवर्नमेंट का वो डिटरमाइन किया जाता है। तो ये एज डेली तो नहीं, जो बच्चा कमेंट सेक्शन में कह रहा था डेली, डेली तो नहीं, लेकिन हाँ they meet as frequently as possible, ठीक है। फोर्थ पॉइंट, कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से प्रेसिडेंट काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की एडवाइस पे काम करता है। In reality it is not the council of ministers but it is the prime minister. Prime minister basically जो है वो ये करता है जो president, which advises the president, ठीक है। आगे आ जाओ, in day to day governance the country, the cabinet advises the president through the prime minister, ठीक है। क्लियर हो गया? तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स यहाँ पे नहीं कर रहे हैं, यहाँ पे बता रहे हैं कि यहाँ पे पीएम है, पीएम है जो करता है। समझ में आई क्या बेटा? आर्यन कुमार कुछ कह रहा है, मैम प्लीज हम्बल रिक्वेस्ट है प्लीज मैम। अच्छा चलो ठीक है, जल्दी हो जाता है। तो फीचर्स आ जाओ कैबिनेट सिस्टम के। यहाँ पे क्या होता है, प्रेसिडेंट जो होता है वो नॉमिनल हेड होता है, ये हम लोगों ने देख लिया है। साथ ही साथ there is a coordination between ministers and the parliament. Coordination होता है बेटा, there is a coordination between the ministers and the parliament. Clear है? लिंक होता है एक्चुअली। साथ ही साथ पीएम जो होता है वो हेड होता है, पीएम इज द हेड, ये तो हम लोग को सबको पता ही है। और बेटा control of the parliament over the executive, ये टॉपिक हम लोगों ने पहले भी देखा हुआ है। कहो तो बेटा करवा दूं, कहो तो करवा दूं, वरना रहने दूं, ठीक है। कैबिनेट एक्चुअली रिस्पॉन्सिबल होता है लोगों को, ठीक है। अब बताओ पावर्स ऑफ द कैबिनेट, यहां पे हम लोगों ने क्या देखा है बेटा, फीचर्स देखा है। पावर्स ऑफ द कैबिनेट को हम लोगों ने डिवाइड किया हुआ है। अब बताओ पावर्स को हम किस तरह से कराएं, मार दिया जाए कि छोड़ दिया जाए, बता दो।
कि रिवाइज करना चाहोगे पावर्स ऑफ द कैबिनेट? जल्दी से बता दो मुझे। एडमिनिस्ट्रेटिव, लेजिस्लेटिव, फाइनेंशियल और इमरजेंसी है, जल्दी से बता दो बच्चों। चैप्टर एक क्यों चल रहा है बेटा? चैप्टर थर्ड चल रहा है, ये थर्ड चैप्टर चल रहा है। अच्छा <laughs> अब देखो आपस में लड़ाई होने लगी। आर्यन ने बोला मैम इजी है, आप थोड़ा जल्दी करा दो। अब क्या है बच्चे जो हैं, अब बताओ मैं किसकी, मैं मेजोरिटी के साथ जाऊंगी। <laughs> ठीक है चलो, एडमिनि देखो चार चार पावर्स हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव, फाइनेंशियल, इमरजेंसी और लेजिस्लेटिव। जल्दी से देख लेते हैं ना। एडमिनिस्ट्रेटिव, फाइनेंशियल, लेजिस्लेटिव, इजीली है बेटा, जल्दी हो जाएगा, और इमरजेंसी। ठीक है, अब क्या डिफरेंस क्या है बेटा, ये देखो यहाँ पे कैबिनेट रैंक के जो लोग हैं, जो मिनिस्टर्स हैं, उनकी पावर बताई गई है। सबसे पहले देखो पॉलिसी मेकिंग में एडमिनिस्ट्रेटिव जो कैबिनेट होती है उसका मेन रोल होता है, उन पॉलिसीज को इंप्लीमेंट किस तरह से करवाना है उसमें रोल होता है। साथ ही साथ coordinating the functioning of various other ministries, साथ ही साथ अपॉइंटमेंट्स में कैबिनेट का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है बच्चों। प्रेसिडेंट का स्पेशल एड्रेस प्रिपेयर करने में, साथ ही साथ ऑर्डिनेंस को इशू करने में बेटा बहुत इंपॉर्टेंट। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, लेजिस्लेटिव पावर्स पे आ जाओ बेटा। इंट्रोडक्शन ऑफ बिल किस तरह से होता है इंट्रोडक्शन ऑफ बिल? यहाँ पे बेटा सिर्फ और सिर्फ तुम्हें पॉइंट्स ही प्रिपेयर करना है, ठीक है। यहाँ पे बेटा इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि यहाँ पे कैबिनेट का रिकमेंडेशन होता है, कैबिनेट का रिकमेंडेशन होता है बिल्स को पास करने के लिए। सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन, ठीक है, ये रिस्पॉन्सिबल होते हैं किसको? Responsible to the public, they are responsible to the public बेटा, पब्लिक को ये रिस्पॉन्सिबल होते हैं कैबिनेट रैंक के जो मिनिस्टर्स होते हैं। कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करने के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल रहता है इनका। कैसे? ताकि प्लान करें, उस बिल को मूव करें, कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल को। साथ ही साथ summoning the parliament, summoning the house of parliament, president का स्पेशल एड्रेस हम लोगों ने देख लिया है, साथ ही साथ ऑर्डिनेंस को इशू करने के लिए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं बेटा, फाइनेंशियल पावर्स। ठीक है बेटा, कवर करवा रही हूं मैं। फाइनेंशियल पावर्स पे आ जाओ बेटा। बजट में कौन करता है, क्यों इंपॉर्टेंट हो रहा है? फाइनेंस मिनिस्टर। क्या है? कैबिनेट रैंक का मिनिस्टर है, कैबिनेट मिनिस्टर्स को बिलोंग करता है। फाइनेंसेस ऑफ द गवर्नमेंट, ठीक है, ये पहले बेसिकली प्रोड्यूस किया जाता है पार्लियामेंट में, इसीलिए ये कैबिनेट मिनिस्टर्स की रैंक वाले जो मिनिस्टर्स होते हैं, जैसे कि फाइनेंस मिनिस्टर्स, ये सारे काम करते हैं। इंट्रोडक्शन ऑफ मनी बिल्स बेटा, it is introduced, it is introduced in the Lok Sabha.
क्लियर? आगे बढ़ते हैं। Emergency power as simple as that खत्म हो रहा है। यहाँ पे कैबिनेट का मोस्ट इंपॉर्टेंट रोल है, क्योंकि cabinet word is used only in article 352। समझ में आ गया? इतनी देर लग रही थी आर्यन, इतनी देर लग रही थी, अब बताओ कवर हो गए? क्लियर है बेटा? चलो आगे आते हैं बेटा। प्राइम मिनिस्टर की जो पोजीशन है, जो प्राइम मिनिस्टर की पावर है बेटा, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यहाँ पे किस लिए? क्योंकि ये क्या है, ये रियल हेड है, रियल हेड है। और सबसे बड़ी बात, सरकार का, गवर्नमेंट का, गवर्नमेंट लीडर है ये, he is the leader of the government. इसीलिए प्राइम मिनिस्टर का जो रोल होता है ना बेटा, वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। क्यों? क्योंकि majority of the people elects him, majority people इसको इलेक्ट करते हैं और ये रिस्पॉन्सिबल होता है, रिस्पॉन्सिबल होता है टू the, to the people, ठीक है। तो हमारे प्राइम मिनिस्टर जो होते हैं वो रिस्पॉन्सिबल होते हैं लोगों को जवाब देने के लिए, क्योंकि हम लोग डायरेक्टली इसको इलेक्ट करते हैं, डायरेक्टली हम इनको इलेक्ट करते हैं। क्लियर है? चलो आगे आ जाओ। अब देखो प्राइम मिनिस्टर किस तरह से प्रेसिडेंट का जो काम होता है एक्ट करता है, and the president actually president की तरह एक्ट नहीं करता है। प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर का क्या रोल होता है ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। यहाँ पे क्या होता है, जितनी भी अथॉरिटी होती है ना वो प्राइम मिनिस्टर के थ्रू ही करता है प्रेसिडेंट। प्रेसिडेंट ये तो बेटा इंपॉर्टेंट है, ये मैंने डबल चेक किया था। प्रेसिडेंट एक्ट्स अकॉर्डिंग टू, ये याद रखना, according to PM, he acts according to the PM. साथ ही साथ समन करेगा, प्रोरोग करेगा हाउस को on the advice of, of PM. अभी मैंने कमेंट सेक्शन में देखा है कुछ बच्चे कह रहे हैं कि मैम बहुत ज्यादा जल्दी करवा रहे हो आप। बेटा मैम तो इनडायरेक्टली प्राइम मिनिस्टर ही एडवाइस करता है प्रेसिडेंट को। और क्या यार, बहुत बढ़िया बात बोल दी तुमने। और क्या, ऐसे ही होता है आदित्य, ऐसे ही होता है। Just rocket, absolutely you can watch it, ठीक है। आगे आ जाओ बेटा, आगे आ जाओ। जितने भी मिनिस्टर्स को अपॉइंट करता है ना, जो भी प्रेसिडेंट मिनिस्टर्स को अपॉइंट करता है ना, मिनिस्टर्स कौन, प्रेसिडेंट जब करता है ना तो उसमें भी एडवाइस होती है पीएम की, उसमें भी पीएम की एडवाइस पे ही करता है। समझ में आ रही है कि नहीं? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, सही है, सही है।
चलो बहुत बढ़िया, वेरी नाइस, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है बेटा, जजेस जो हैं सुप्रीम कोर्ट के, यहाँ के अपॉइंटमेंट जो होते हैं जजेस of supreme court and high court, ये भी रिकमेंडेशन होता है इसमें पीएम का। साथ ही साथ council of ministers, council of ministers and the and the president, इसके बीच में एक ही लिंक है। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स और प्रेसिडेंट के बीच में एक ही लिंक है, और वो क्या लिंक है? वो पीएम की लिंक है। He acts as a link, he acts as a link between the PM and the, between the council of ministers and the president. आई समझ में? आई समझ में? साथ ही साथ इतना ज्यादा पावरफुल हो जाता है कि रिकंसिडरेशन के लिए भी भेज देता है। अभी मैंने बताया था, प्रेसिडेंट अगर उससे कहता है प्राइम मिनिस्टर के अकॉर्डिंग नहीं जवाब देता है तो प्राइम मिनिस्टर के पास पावर है, वापस भेज दो प्रेसिडेंट को, हाँ बोलना ही बोलना पड़ेगा। ये वही प्रपोजल है जो तुम भेजते हो बार बार, वही प्रपोजल है ये भी। मानता नहीं है ना पीएम, पीएम नहीं मानता है। आई समझ में? आ जाओ। कैबिनेट लीडर होता है, लीडर ऑफ कैबिनेट, समझ में आ गया? आ जाओ दूसरी बात, क्या करता है prime minister? Allocation of portfolio, मतलब क्या, ऋषभ जो है फाइनेंस मिनिस्टर होगा और दीपक कुमार जो है वो आपका डिफेंस मिनिस्टर हो गया, आपका ईशांत जो है वो एजुकेशन मिनिस्टर हो गया, आर्यन यादव जो है वो साइंस एंड टेक का हो गया, है ना, नानशा जो है वो होम मिनिस्टर हो गई, हेमंत जो है वो <clears throat> एग्रीकल्चरल मिनिस्टर हो गए। कौन करेगा? पीएम करेगा, पीएम करेगा ये। समझ में आ गया? यही होता है allocation of portfolio, the rank of minister, कौन किस रैंक का मिनिस्टर है, ठीक है। साथ ही साथ क्या करेगा? सिलेक्ट भी करेगा मिनिस्टर्स को और डिसमिस भी करेगा मिनिस्टर्स को। Select and dismiss ministers. Cabinet के साथ प्राइम मिनिस्टर का क्या फंक्शन है ये देख रहे हैं, ठीक है। पॉलिसी को डायरेक्ट और कोऑर्डिनेट करेगा, डायरेक्ट एंड कोऑर्डिनेट, ठीक है। आगे बढ़ो बेटा। एक बात ऐसी है यहां पे सुन लोगे तो हमेशा याद रहेगी। अगर बेटा, अगर प्राइम मिनिस्टर ने रिजाइन कर दिया, अगर प्राइम मिनिस्टर ने रिजाइन कर दिया तो क्या माना जाएगा? Resignation of PM is the resignation of whole ministry, of whole cabinet is या equals to resignation of cabinet. क्या समझे? प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट का क्या रोल है देख लिया, प्राइम मिनिस्टर और कैबिनेट का क्या रोल है ये भी देख लिया। आगे क्या पढ़ना चाहते हो आप कमेंट सेक्शन भर दो, क्या पढ़ना चाहते हो आगे, आगे क्या पढ़ना चाहते हो इसके बाद नेक्स्ट पार्ट क्या पढ़ना चाहते हो। अच्छा एक बात ये बताओ, यहाँ पे parliament, inside parliament prime minister का क्या रोल है, इसको कर लेते हैं, उसके बाद एक बात पूछते हैं आप लोगों से, ठीक है। अपने अपने Civics के डाउट जो हैं वो ऊपर रखना एकदम, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है, leader, he is the leader of Lok Sabha, spokesperson होता है बेटा, spokesperson of government, government का स्पोक्स पर्सन होता है, डिफेंडर ऑफ, डिफेंडर, डिफेंड करता है ऑफ पार्टी, अपनी पार्टी का डिफेंडर होता है, साथ ही साथ इंटरवेंशन करता है इंपॉर्टेंट मैटर्स में, इंटरवेंशन इन इंपॉर्टेंट मैटर्स, ठीक है। आ जाओ अब जल्दी से बताओ, हाँ प्रॉब्लम्स बताओ जरा, History में Civics में क्या क्या प्रॉब्लम्स हैं, कौन कौन से चैप्टर्स जो हैं जो नहीं समझ में आ रहे हैं। कम ऑन कमेंट सेक्शन में बताओ बेटा। मर्चेंट ऑफ वेनिस थोड़ी सी हार्ड है, आप मर्चेंट ऑफ वेनिस में क्या कर सकते हो बताओ अभी। अब मर्चेंट ऑफ वेनिस में कुछ नहीं कर सकते बेटा, जो गया सो गया, जो गया सो गया बच्चों। अब मर्चेंट ऑफ वेनिस में और उसमें टाइम भी मत वेस्ट करो अब तुम। अब एक चीज ये कर लो कि अगर तुम्हारा यूट्यूब पे अगर आपको ऑनलाइन हेल्प मिल रही है तो आप ले सकते हो, या फिर आप हमारे बैचेस ज्वाइन कर सकते हो, उसमें अगर आप देखना चाहो तो आप देख सकते हो, ठीक है। देखो Civics को याद करने के लिए कोई इतना बड़ा हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, थोड़ी थोड़ी सारी चीज़ें हैं। प्रेसिडेंट देखो तीन मेन, प्राइम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट, इन दोनों की सारी चीज़ें याद कर लो, क्वालिफिकेशन, पावर, फंक्शन, ठीक है। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट में भी याद करना होगा, ठीक है। History में अर्ली नेशनलिस्ट, अच्छा दोनों वॉर पढ़ा दीजिए, अरे दोनों वॉर पढ़ाई है मैडम परसों मैंने। नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट, जो चीज़ तुम्हें आ रही है मुंह में वही बता रहे हो क्या, इतना इजी है? जब मैं पढ़ा रही थी तब तो बच्चे कह रहे थे बहुत ईजी है। और कौन कौन से सब्जेक्ट में डिफिकल्टी हो रही है?
इंग्लिश लिटरेचर बताया आप लोगों ने एक, और कौन कौन से सब्जेक्ट में डिफिकल्टी हो रही है आप लोगों को? Date chart, world war one, world war two, early nationalist. Early nationalist ये समझ लो बड़े एजुकेटेड थे, मॉडरेट थे और बिलीव करते थे कि हमारे साथ अच्छा ही करेंगे ब्रिटिशर्स। मैथ्स में डिफिकल्टी हो रही है, मैथ्स। History में तो अभी बच्चों ने बताया बहुत मज़ा आ रहा है, बहुत अच्छे से इजी हो रहा है सब। इसमें ये वाले जो नोट्स है ना, इससे Civics पढ़ लेना, आप लोग को पॉइंट वाइज समझ में आ जाएगा। पावर्स याद हो जाएंगी बेटा, पावर्स याद हो जाएंगी। इंडिविजुअल कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी पे हम लोग आ गए हैं, कोई दिक्कत नहीं रहेगी। कंप्यूटर में प्रॉब्लम हो रही है, अच्छा तो कंप्यूटर में प्रॉब्लम हो रही है तो कंप्यूटर के लिए आपके जो भी क्लासेस हैं यहाँ पीडब्ल्यू में वो आप देखो, उसको रिवाइज करो और अपने स्कूल के जो भी नोट्स हैं उनको रिवाइज करो। कुछ नया मत पढ़ो अब। अब अगर बाईस, अगर आप पेपर शुरू हो गए हैं आप लोगों के, शुरू होने वाले हैं छः छः सात दिन में, तो अब नया मत पढ़ो। Chemistry में प्रॉब्लम हो रही है, Chemistry का तो कल मैम लेके आ रही हैं। कंप्यूटर और Chemistry प्रॉब्लम कर रहा है। इंग्लिश 1 Shot यार बात कर लूंगी, अगर आ रहा होगा तो ज़रूर आपको अपडेट कर दिया जाएगा। सब इजी है ना, ठीक है। कुछ बच्चे कह रहे हैं सब इजी है। गांधी जी नहीं थे, अर्ली नेशनलिस्ट नहीं थे गांधी जी। मैथ्स में प्रॉब्लम हो रही है, कोई दिक्कत नहीं बेटा, हो जाएगा। जुडिशरी पार्ट पे हम लोग आ गए। जुडिशरी तो तुमको चुटकियों में समझ में आ जाएगा बेटा, चुटकियों में। हिंदी मीडियम हो तो क्या दिक्कत है, हिंदी मीडियम तो पूरी बात हिंदी में कर रहे हैं हम लोग, कोई दिक्कत नहीं है। कुछ नहीं आता है जिनको, वो लोग देखो क्या करो, बैग को जो बैग स्कूल लेके जाना है एग्जाम वाले दिन, उसको पूरा खाली कर दो। पूरा खाली करके उसमें आगे वाली जेब में खाली एडमिट कार्ड रखो और एक पानी की बोतल रखो। और जब वहाँ जाना, जब एग्जाम एग्जामिनेशन सेंटर पे जाना, तो पेपर को खोल देना और उसमें सिर्फ और सिर्फ गाने भर देना, सिर्फ गाने भरना, और कुछ कर नहीं पाओगे, है ना। और थोड़ा बहुत सर पे अपने मार मूर लेना, अगर एग्जामिनर को थोड़ा तरस आ जाए तुम्हारे पे, तुम्हें खुद ही बता देगा। सभी में दिक्कत है, बैजंती कह रहा है। बायो के डेफिनेशंस, बायो के डेफिनेशंस क्या है? बायो के डेफिनेशंस आप अपने नोट्स प्रिपेयर करो, उसमें बार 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 उसको रिपीट करो, उसको पढ़ो, सुप्रीम कोर्ट कवर कर लेंगे। पीडब्ल्यू में कंप्यूटर नहीं है, अच्छा कोई दिक्कत नहीं है, कंप्यूटर नहीं है तो आ जाएगा, है ना। एवरी सब्जेक्ट का आएगा क्या 1 Shot? हाँ बेटा, एवरी सब्जेक्ट का ही तो तैयार हो रहा है। ठीक है बेटा, हो जाएगा, डोंट वरी। फिजिकल एजुकेशन तो बड़ा इजी है बेटा, फिजिकल एजुकेशन तो बहुत इजी है, हो जाएगा वो, हो जाना चाहिए।
चलो ठीक है, आ जाओ। कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी, कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी पे आ जाओ बेटा। यहां पे बेटा कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी सबसे पहले तो ये समझ लेना, article 73, article 75 sub clause 3 of the constitution of India provides for the collective responsibility of the house of people. अब इसका मतलब क्या होता है बेटा, यहां पे क्या होता है मतलब कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स जिनको लोग डायरेक्टली इलेक्ट कर रहे हैं वो रिस्पॉन्सिबल, कलेक्टिवली रिस्पॉन्सिबल होंगे to the house of people. साथ ही साथ इसका मतलब ये होता है कि जितने भी डिसीजंस लिए जाएंगे वो हर मिनिस्टर को इक्वली एप्लीकेबल होंगे। Decisions will be equally applicable, ये रट लेना बेटा। Decisions will be equally applicable to all ministers. Ministers are jointly responsible. Ministers are jointly responsible बच्चों, jointly responsible. किस लिए? जितनी भी गवर्नमेंट पॉलिसीज आई हैं, जितनी भी गवर्नमेंट पॉलिसीज आई हैं उनके लिए किसको रिस्पॉन्सिबल होगा? ये डायरेक्टली रिस्पॉन्सिबल होगा to the house of people, that is the Lok Sabha. Clear है? नेक्स्ट पॉइंट पे आ जाओ, a vote of no confidence. यहां पे जो नो कॉन्फिडेंस का मोशन होता है, नो कॉन्फिडेंस का जो मोशन पास होता है, ये समझ लो, if a no confidence motion is passed against a minister, it is deemed to be passed against every minister. समझ में आ रहा है? A no, a vote of no confidence अगर किसी एक मिनिस्टर के अगेंस्ट पास हुआ है तो ये समझ लो it will be deemed as it is passed against every minister. ठीक है, is passed against every minister. Clear हो गई बात इतनी क्लियर? आगे बढ़ते हैं बेटा, आ जाओ इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी पे आ जाओ बेटा। इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होती है? इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है इनकी अपॉइंटिंग अथॉरिटी को। कौन अपॉइंट करता है? कौन अपॉइंट करता है बेटा? बेटा प्रेसिडेंट को होती है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी। प्रेसिडेंट को क्यों? क्योंकि यहां पे इनकी अपॉइंटिंग अथॉरिटी प्रेसिडेंट ही है, ठीक है। और ये, ये अपना ऑफिस भी, इनका जो टर्म होता है ना काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स का, ये भी during the pleasure of the president होता है। कहां तक होता है? Pleasure of president. क्लियर हो गया? अपॉइंटिंग अथॉरिटी कौन है? प्रेसिडेंट है। इतनी बात क्लियर हो गई।
अब देखो यहाँ पे क्या होता है, मिनिस्ट्री को रिस्पॉन्सिबल होता है हर एक जो मिनिस्टर होता है, इसकी इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है to the to the ministry. Clear है? आ जाओ आगे बढ़ते हैं। नया चैप्टर शुरू होने जा रहा है, कौन कौन ज्वाइन करना चाह रहा है? आ जाओ नेक्स्ट चैप्टर पे आ जाओ बेटा, नेक्स्ट चैप्टर पे आ जाओ। बहुत ही इंपॉर्टेंट विंग है, बहुत ही इंपॉर्टेंट पिलर है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का, हमारे गवर्नमेंट का, हमारी कंट्री का। ठीक है, क्या कहेंगे इसको? शुरू करें बेटा, आ जाओ बेटा, सब लोग ज्वाइन कर लो। चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले बेटा जुडिशरी के बारे में अगर हम लोग बात करें तो हमारे कंट्री में क्या है, हमारी कंट्री में इंटी-, सिंगल इंटीग्रेटेड सिस्टम है। Single integrated, single integrated system है। और इस सिंगल इंटीग्रेटेड सिस्टम में, इस सिंगल इंटीग्रेटेड सिस्टम में आपको क्या देखने को मिलेगा? द जुडिशरी सिस्टम, जहां पे supreme court, supreme court highest authority है, the apex court, supreme court, supreme court is the, is the apex court, highest court. ठीक है, साथ ही साथ बेटा यहां पे आपको देखने को मिलेंगे सिविल लॉज, सिविल लॉज हैं, क्रिमिनल लॉज हैं टू गवर्न द सिटीजन्स। होता क्या है, आप ये मान के चलो अगर आप सिटीजन ऑफ इंडिया हो तो जो लॉज है ना वो आपके ऊपर लागू होंगे, it will be applicable of on you, आपके सर के ऊपर लागू होंगे। ये नहीं कि आपको पता नहीं है कि आईपीसी नाम की कोई चिड़िया होती है, कोई चीज होती है और आपने किसी को मर्डर कर दिया कोर्ट में, आप कहो नहीं नहीं मुझे नहीं पता था कि आईपीसी होती है, मुझे सजा क्यों सुना रहे हैं आप। ऐसा नहीं हो सकता है, ठीक है, ऐसा नहीं हो सकता है। तो मतलब ये है कि law is always always applicable on you whether और not you know about it. Clear है? अब देखो यहां पे बेटा हम लोग अगर अपील की बात करें, ठीक है, अपील सुप्रीम कोर्ट तक आप कर सकते हो। अपील, अपील का मतलब क्या होता है कमेंट सेक्शन में बताओ। Appeal can be done till the supreme court, from the very lowest court, highest court of appeal है सुप्रीम कोर्ट। बता दो क्या मतलब होता है अपील का।
If we talk about the advisory jurisdiction, so the president will not. Advisory jurisdiction का प्रेसिडेंट से जेल में जाने का क्या मतलब है? कोई मतलब नहीं है। किस चीज की डिमांड है ईटिंग विद अरशद की? ब्रेक डिमांड कर रहे हो, ब्रेक डिमांड कर रहे हो आप लोग। ब्रेक डिमांड क्यों कर रहे हो बेटा? ब्रेक डिमांड मत करो क्योंकि अभी पढ़ना बचा है, अभी सफर लंबा है बेटा। <laughs> ठीक है बेटा, आगे बढ़ते हैं। अब देखो सुप्रीम कोर्ट पे बेटा अगर हम लोग आते हैं तो यहाँ पे अगर हम लोग बात करें कि आर्टिकल 124, आर्टिकल, आर्टिकल 124 of the constitution provides for Supreme Court. Constitution में मेंशन्ड है सुप्रीम कोर्ट के बारे में अंडर आर्टिकल 124। ये हाईएस्ट अथॉरिटी है बेटा, हाईएस्ट लीगल अथॉरिटी। ये क्या है? ये guarantor of the fundamental rights है, protector, protector of fundamental, of fundamental rights. It is the protector of the fundamental rights. Supreme Court की बहुत बड़ी बड़ी पावर्स हैं जो हम लोग आगे देखने वाले हैं। ठीक है, सबसे पहले बेटा कॉम्पोजिशन क्या है, कितने जजेस हैं सुप्रीम कोर्ट में, जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताओ बेटा। प्रेसिडेंट कभी जेल नहीं जाएगा अगर ऑफिस में है अपने, अगर ऑफिशियल कैपेसिटी में है तो नहीं जाएगा। आ जाओ बेटा, बिल्कुल बेटा पेपर पैटर्न पे स्ट्रैटेजी पे बात करेंगे। पहले बताओ कमेंट सेक्शन में भर दो कमेंट सेक्शन को, कितने जजेस हैं सुप्रीम कोर्ट में। चलो बेटा जल्दी से ओवर हो जाएगा, फिर हम लोग कवर करेंगे आगे की चीजें। पहले कॉम्पोजिशन बता दो, current chief justice of India कौन है ये बता दो जल्दी से। Who is the current chief justice of India? Who is the current chief justice of India? पहले तो ये बता दो कमेंट सेक्शन में, किसको किसको पता है जल्दी से बता दो, किसको किसको पता है जल्दी से बता दो। एक चीफ जस्टिस होगा ये तो सबको पता है, वन सीजीआई, लेकिन अदर जजेस कितने होंगे ये तो बता दो। अदर जजेस कितने होंगे? अदर जजेस कितने होंगे? 33, एब्सोल्युटली करेक्ट, 33 अदर जजेस। तो फॉर्मूला क्या बना? वन प्लस थर्टी थ्री का, वन प्लस थर्टी थ्री का बेटा, ठीक है, 33 अदर जजेस होंगे, बिल्कुल करेक्ट है। पहले इसका जवाब दो मुझे, इसका जवाब दो।
इसका जवाब दो बच्चों जल्दी से। ये क्या है बेटा? ये स्ट्रेंथ है, सुप्रीम कोर्ट की स्ट्रेंथ है ऑफ द जजेस। और ये चेंज हुआ है, ये भी याद रखना, ये चेंज हुआ है। पहले जजेस कितने थे? 2019 का अमेंडमेंट था बेटा, 2019 का अमेंडमेंट था, पहले 30 थे, अब हो गए 33। क्यों आपको लगता है बेटा यहाँ पे, यहाँ पे जो है 33 जजेस हो गए? रिक्वायरमेंट क्या थी बेटा? एब्सोल्युटली करेक्ट आरोही, ये आप लिख सकते हो, ये आप अपने एग्जाम में लिख सकते हो। गलत है। शरद अरविंद गलत है, यू यू ललित गलत है। खुशी गुप्ता पूछ रही है History का 1 Shot कब आएगा? खुशी गुप्ता पूछ रही History का 1 Shot कब आएगा? बेटा 1 Shot आ चुका है, 1 Shot आ चुका है बेटा। एक बार बेटा कमेंट सेक्शन में बता दो कि क्या आप लोगों को पता है कि हमारे वहां हमारी जुडिशियल सिस्टम में कोर्ट्स की हायरार्की क्या होती है? सबसे ऊपर कौन सा कोर्ट आता है, फिर कौन सा कोर्ट आता है, फिर कौन सा कोर्ट आता है? कमेंट सेक्शन में बता दो बेटा, जल्दी से बता दो। अगर हम लोग बेटा क्वालिफिकेशन की बात करें ना, क्वालिफिकेशन की बात करें तो एक चीज ये समझ लेना कि सबसे पहले सिटीजन ऑफ इंडिया नंबर पाने हैं, सारे क्वालिफिकेशन में सिटीजन ऑफ इंडिया रख देना तुम, <laughs> इजी हो जाएगा। जल्दी से बता दो पहले, पहले 2019 में बेटा, हाँ करेक्ट है, 30 थे जजेस। तो एक तो हो गया citizen of India. Supreme court का जज बनना है अगर, अगर सुप्रीम कोर्ट का जज बनना है तो आपको हाई कोर्ट का जज होना चाहिए एटलीस्ट फॉर 5 इयर्स। हाई कोर्ट, हाई कोर्ट जज एटलीस्ट फॉर 5 इयर्स। किसने किसने मूवी देखी है जॉली एलएलबी? जॉली एलएलबी मूवी किसने किसने देखी है? किसने किसने जॉली एलएलबी मूवी देखी है बच्चों जल्दी से बताओ। सेशन एंड होने वाला है, बहुत ही जल्दी एंड हो जाएगा, बने रहना है एंड तक के, क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बताऊंगी। पहले बताओ जॉली एलएलबी किसने देखी है? एब्सोल्युटली करेक्ट एराकी बता रहे हो। व्हाट इज कंफ्यूजिंग नुमान, क्या कंफ्यूजिंग हो रहा है आपके लिए? तो हाँ, यहां पे हाई कोर्ट जज होगा 5 साल के लिए, या फिर, या फिर he should be an advocate for 10 years, और ही, और he has been advocate, practicing advocate for at least 10 years.
अब यहाँ पे ये बता देना कि क्या कंफ्यूजिंग हो रहा है, तो अभी यहीं पे क्लियर कर लेते हैं बच्चों। जॉली एलएलबी देखिए, बहुत ही बढ़िया मूवी है। वहाँ पे आप देखोगे कोर्ट सिस्टम को दिखाया गया है और दिखाया गया है कि किस तरह से जो जुडिशरी है वो ओवर बर्डन्ड हो गई है। आपको एक बात बता दूँ बेटा, जुडिशरी में और पार्लियामेंट में हमेशा टसल रहता है और कहीं ना कहीं जुडिशरी जो होती है वो ज्यादा पावरफुल हो जाती है पार्लियामेंट से, क्योंकि जो लॉ पास होता है ना वो जुडिशियल रिव्यू भी हो सकता है उसका। आप इस तरह से कुछ भी नहीं पास कर सकते। समझ में आ रहा है? ठीक है बेटा। बेटा मैंने एलएलबी भी किया हुआ है और बेटा मैंने एलएलएम भी किया हुआ है और मेरा एलएलएम कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ में है। ठीक है, मैंने हाँ किया हुआ है। ठीक है, इतना हो गया एडवोकेट फॉर एटलीस्ट टेन इयर्स। तो मतलब क्या है, ये एक कंपलसरी रिक्वायरमेंट है। देखो रेड में जो है ये कंपलसरी क्वालिफिकेशन है और यहाँ पे ग्रीन में जो है बेटा, ग्रीन में जो क्वालिफिकेशन है, यहाँ पे क्या है ग्रीन क्वालिफिकेशन में ये है कि या तो हाई कोर्ट का जज होना चाहिए एटलीस्ट फॉर फाइव इयर्स, या फिर आप एडवोकेट होने चाहिए वो practising advocate for at least ten years. Clear है? और, और या फिर आप एक डिस्टिंग्विश्ड जूरिस्ट होने चाहिए, ठीक है, डिस्टिंग्विश्ड जूरिस्ट। क्लियर है? क्लियर है बच्चों? अच्छा ये बताओ किसको किसको लॉ को, लॉ को अपने लिए फ्यूचर में अपना आगे हायर एजुकेशन में लेना है? लॉ, लॉ किसका एम है या लॉ में इंटरेस्ट किसको किसको है बताओ। <laughs> माधव को परस्यू करना है law, very nice. Hello Abuzar, <laughs> how are you not tired yet? बेटा I am teaching you, that is why I am not tired. अच्छे से मार्क्स लेके आओ, बढ़िया से पढ़ाई करो, इसीलिए I am not tired. Me, what is law ma'am? Me तो लॉ में मतलब इंटरेस्ट जगता है, अच्छी बात है। क्या चीज है मतलब जो आपको इंस्पायर करती है? जैसे लॉ में आपको प्रैक्टिस में जाना है या you want to be a जज या ऐसे करना है, मतलब जैसे आपको कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स देने हैं, बढ़िया कॉलेज पाना है, क्या एम है?
हम बनेंगे चाय वाले, बहुत बढ़िया। <laughs> लॉयर बनना है, कॉर्पोरेट लॉयर, बहुत स्कोप है आजकल तो बहुत ज्यादा हो रहा है। वेरी नाइस। ह्यूमैनिटीज में इंटरेस्ट है, बढ़िया है। आईपीसी पता है, क्या जानते हो आईपीसी में? Common law admission test, I think बहुत ही बढ़िया एक ऑप्शन रहता है, बहुत ही बढ़िया रहता है। डॉक्टर बनना है, बहुत अच्छा है। <laughs> ठीक है, तो ये सारी चीजें तो चलती रहेंगी। एलएलबी करना है, एलएलबी करना है तो बढ़िया है, क्लास ट्वेल्थ के बाद भी कर सकते हो, बहुत बढ़िया। सनी देओल इंस्पिरेशन है, क्या इंस्पायर करता है वो? हैंड पंप उखाड़ना, हैंड पंप उखाड़ना इंस्पायर करता है। <laughs> पानी पूरी <laughs> बहुत बढ़िया है यार। नीट एस्पिरेंट हो, अच्छा। आईआईटी आईपीएस ऑफिसर बनना है आराध्य को, awesome. Devansh wants to be a जज, वेरी गुड देवांश। इजी होता है लॉ, लॉ इजी होता है, लेकिन ये याद रखना, ये याद रखना अपनी जो कॉलेज लाइफ है उसमें जो लॉ पढ़ाया जाएगा उसको अच्छे से पढ़ना। चलो फिलहाल तो एग्जाम पे ध्यान दो, ठीक है। ये क्वालिफिकेशन हो गई और लगा हुआ है यहाँ पे भी। चलो आगे बढ़ते हैं, आ जाओ अपॉइंटमेंट पे आ जाओ बेटा, अपॉइंटमेंट पे आ जाओ बच्चों। यहाँ पे बेटा प्रेसिडेंट जो है, प्रेसिडेंट ही अपॉइंट करता है, अपॉइंटिंग अथॉरिटी होता है chief justice, NDA, CA, entrepreneur, very good. PW teacher बनना है, आईआईटीएन बनना है, सीए बनना है, एनडीए, पीडब्ल्यू टीचर बनना है, civil services, YouTuber, okay YouTuber में क्या बनना चाहते हो? तारीख पे तारीख, एनडीए, ठीक है बेटा, बढ़िया है, अच्छा है। आईआईटीएन बनना है, बहुत बढ़िया है, बहुत ही बढ़िया है। All the best for all your careers बेटा, ठीक है। आ जाओ, तो यहाँ पे समझते हैं बेटा, यहाँ पे इतना समझ लो कि प्रेसिडेंट जो है अपॉइंट करता है सुप्रीम कोर्ट जजेस को, लेकिन अगर अदर जजेस की बात है तो वहां पे सीजीआई का कंसल्ट, कंसल्टेशन रहता है। और, और अगर chief justice of sorry president chief justice को ऑफ इंडिया को डायरेक्टली इलेक्ट करता है, क्लियर है, अपॉइंट करता है। डन है बेटा ये। चलो आगे बढ़ते हैं। टर्म ऑफ ऑफिस, क्या टर्म होता है? सीधी साधी बात है बेटा, सीधी साधी बात है कि टर्म सिंपल रहता है, कोई टाइम पीरियड फिक्स नहीं है। क्या आप लोगों को ये बात पता है कि सुप्रीम कोर्ट जज की, सीजीआई की कोई टाइम पीरियड फिक्स नहीं है? 65 इयर्स, 65 इयर्स के बाद रिटायर कर जाते हैं, ठीक है। मैक्सिमम एज है ये बेटा, मैक्सिमम एज है।
ये this is the maximum age, ठीक है। और अगर बात करी जाए रेजिग्नेशन की, रेजिग्नेशन की बात करी जाए, किसको रेजिग्नेशन देंगे? अपॉइंटिंग अथॉरिटी कौन है? कभी भी कंफ्यूजन हो अपॉइंटिंग अथॉरिटी पे चले जाना। रेजिग्नेशन मिलेगा प्रेसिडेंट को, रेजिग्नेशन मिलेगा प्रेसिडेंट को। रिमूवल कैसे होगा बेटा? Removal again through impeachment, impeachment, impeachment के थ्रू रिमूवल होता है बेटा। द लिटिल मैच गर्ल ने लॉ किया है, आई डोंट नो हर, कौन है ये? क्लियर है? इतना समझ में आ गया? तो मिनिमम एज नहीं है, कोई मिनिमम एज नहीं है। जैसे हम लोगों को मेंबर बनने के लिए लोकसभा के 25 इयर्स ऑफ एज चाहिए होती है, यहाँ पे नो मिनिमम एज है, लेकिन मैक्सिमम है 65 इयर्स ऑफ एज जो है बेटा। क्रिकेटर बनना है सो, सो हमको बहुत बढ़िया है बेटा, ठीक है, बहुत ही बढ़िया है। ये हो गया आपका इसकी बात। Independence of judiciary from the control of executive and legislature. क्यों इंपॉर्टेंट होती है इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी? जुडिशरी की इंडिपेंडेंस इतनी इंपॉर्टेंट क्यों होती है बच्चों, ये बता दो यार, ये बता दो कि जुडिशरी की इंडिपेंडेंस इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्यों होती है, क्यों होती है? क्योंकि बेटा जो जजेस का अपॉइंटमेंट होता है ना, उसमें किसी का इंटरफेरेंस नहीं चाहिए रहता है। अगर जजेस को अपॉइंट करने में एग्जीक्यूटिव का किसी का इंटरफेरेंस ले लोगे, या अगर आप जजेस को अपॉइंट करने में लेजिस्लेचर की किसी की किसी भी मेंबर की मदद ले लोगे लोकसभा या राज्यसभा में से, तब आप देखोगे थोड़ा सा जो है करप्शन आ सकता है। इसीलिए इम्पार्शियल, इम्पार्शियली जो है बेटा, इम्पार्शियली प्रेसिडेंट जो है अपॉइंट करता है हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के जजेस की कंसल्टेशन के बाद, ठीक है। साथ ही साथ रिमूवल की अगर आप बात करो, रिमूवल ऑफ जजेस की बात करो, तो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ बेटा ये होता है on proved, proved misbehaviour, proved misbehaviour पे इनका रिमूवल होता है। इनकी टेन्योर की सिक्योरिटी होती है, सिक्योरिटी ऑफ टेन्योर आप पाओगे जजेस में, इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी इसीलिए होता है बेटा। नो मिनिमम एज और 65 इयर्स तक रहेंगे। साथ ही साथ आपने देखा फाइनेंशियल इमरजेंसी के टाइम पे भी इनकी सैलरीज रिड्यूस नहीं करी जाती हैं। कितनी इंपॉर्टेंट बात है बेटा। पॉलिटिशियन बनेंगे, पॉलिटिशियन बनेंगे बेटा, अपना डिसीजन देने की फ्रीडम होती है, डिक्री प्रोनाउंस करने की फ्रीडम होती है। कोई भी ऑर्डर पास करेंगे, डिसीजन पास करेंगे, डिक्री पास करेंगे, जजमेंट पास करेंगे, किसी का इंटरफेरेंस नहीं होगा। इंग्लिश ग्रामर 1 Shot बहुत गुस्सा हो रहा है Happy Singh, Happy Singh is not happy at all. देख लो जरा कितना गुस्से वाला इमोजी बनाया है, ठीक है।
बहुत ही बढ़िया पावर पनिश कर सकता है अपने खुद के कंटेम्प्ट के लिए। कोई आएगा कुछ भी कह जाएगा, नहीं मानेंगे, कहीं से भी पकड़ के ले आएंगे, पाताल लोक से भी उठा लेता है, सुप्रीम कोर्ट खिंचवा लेता है। बहुत पावरफुल। अगर अपने सामने किसी भी अथॉरिटी को खड़ा करना चाहे तो वो खड़ा कर सकता है कटघरे में, सवाल उठा सकता है बेटा। पूरा कंट्रोल होता है work as well as establishment पे। कोई डिस्कशन नहीं हो सकता है लेजिस्लेचर में, क्या हुआ, किस जज ने क्या कह दिया, अरे इन्होंने कितना बेकार डिसीजन दिया है, वी कैन नॉट से दैट। वो उनका जुडिशियल माइंड है, उन्होंने वो अप्लाई करा है, वी कैन नॉट से दैट। समझ में आया? प्राइम मिनिस्टर सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर को डिनाई कर सकता है, ऐसा नहीं करेगा प्राइम मिनिस्टर, ऐसा नहीं कर सकता है प्राइम मिनिस्टर। कर तो कुछ भी सकते हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऐसी एक एपेक्स बॉडी है बेटा, नहीं किया जा सकता है। उसकी खुद की वैल्यूज उसको अलाउ नहीं करेंगे ऐसा करने के लिए। ठीक है, आ जाओ। Prohibition of practice after retirement, independence of judiciary होती है। आप कहो कहीं और प्रैक्टिस कर लो, किसी कोर्ट में प्रैक्टिस कर लो, आपकी क्या वैल्यू रह जाएगी यार? जज हो, जज हो यार, जस्टिस हो, नहीं कर सकते हो। ठीक है, आगे बढ़ जाओ। ज्यूरिसडिक्शन एंड पावर मतलब क्या होता है ज्यूरिसडिक्शन का? बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट आ गया है बेटा। ज्यूरिसडिक्शन का मतलब ये होता है कि इस पर्टिकुलर एरिया में अपनी पावर को एक्सरसाइज किया जा सकता है। It is the power that a court of law exercises to carry out judgments and enforce law. Supreme Court is the protector and the final interpreter. It is the final interpreter of the constitution. क्या क्या जुरिस्डिक्शन होता है? ओरिजिनल होता है, एपेलाट होता है, एज वेल एज एडवाइजरी होता है। ठीक है बेटा, लाइबा आप लोगों के लिए ही कर रही हूं, absolutely. Area where can you exercise power, बिल्कुल करेक्ट है। Jurisdiction of the Supreme Court correct है बेटा। ठीक है बेटा, चैप्टर कंप्लीट होने वाला है बेटा, चैप्टर कंप्लीट होने वाला है, सारे बच्चे आ जाएं, चैप्टर कंप्लीट होने वाला है। अब देखो क्या होता है, ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन पे आ गए। ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन का मतलब क्या होता है? ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन का मतलब ये होता है बेटा, ओरिजिनली ये मैटर सुप्रीम कोर्ट के पास ही जाएगा। क्या मैटर है? सेंटर स्टेट या inter state dispute, centre state या inter state dispute first instance पे। क्या मतलब है? फर्स्ट इंस्टेंस पे The matter will be heard. Heard का मतलब क्या होता है? यहाँ पे सुनवाई होगी आपके केस की। अब देखो क्या होता है, तमिलनाडु, कर्नाटक, यूपी, बिहार, कोई डिस्प्यूट अराइज हो गई या union of India central government से बिहार गवर्नमेंट को कोई परेशानी है, सेंट्रल गवर्नमेंट से महाराष्ट्र गवर्नमेंट को कोई परेशानी है, तो सेंटर स्टेट या इंटर स्टेट डिस्प्यूट अगर कोई आ रहा है तो मतलब जहां पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है और एनी अदर स्टेट या कोई और स्टेट है, वहां पे ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन एक्सरसाइज करेगा। साथ ही साथ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक तरफ है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है और उसके साथ कोई स्टेट है जो उसका साथ दे रहा है और उसके अगेंस्ट और एनी अदर स्टेट, मान के चलो government of India, union of India along with UP versus Bihar, इस तरह से भी हो सकता है। समझ में आया? और बिटवीन टू और मोर स्टेट्स, टू और मोर स्टेट्स, यहां पे पार्टीज की बात कर रही है, मतलब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक पार्टी हो गया और उसके अगेंस्ट हो गया कोई स्टेट। साथ ही साथ यहाँ पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक पार्टी हो गया, ये स्टेट अलग पार्टी हो गया वर्सेस ये वाला स्टेट, और यहाँ पे टू और मोर स्टेट्स। समझ में आ रहा है? आपस में भी मैटर चल सकता है और ये कहां जाएगा? सुप्रीम कोर्ट के सामने ये मैटर जाएगा। लेकिन इसका एक्सेप्शन ये है कि अगर कोई अग्रीमेंट है, अगर कोई ट्रीटी या अग्रीमेंट है तो उसके अकॉर्डिंग गवर्न होगा, अगर कोई ट्रीटी या अग्रीमेंट है तो ये मैटर उसके अकॉर्डिंग गवर्न होगा। या फिर, या फिर अगर कोई वाटर डिस्प्यूट है, अगर कोई इंटर स्टेट वाटर डिस्प्यूट है, क्या तुम जानते हो साउथ के कौन से स्टेट्स में वाटर डिस्प्यूट चलती है? कमेंट सेक्शन में बताओ बेटा, कमेंट सेक्शन में बताओ कौन से स्टेट्स के बीच में डिस्प्यूट चलती है, बता दो, जान जाऊं मैं, बता दो कौन, मैं, कौन कौन से स्टेट्स में डिस्प्यूट चलती है। साथ ही साथ बेटा एक्सपेंसेस और पेंशन्स के मामले में जो है ये एक्सेप्शंस हैं आपके फर्स्ट ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन के। बेलागावी डिस्प्यूट, अब हम बेटा जुडिशरी वाले चैप्टर पे आ गए हैं, सुप्रीम कोर्ट पढ़ रहे हैं। एब्सोल्युटली करेक्ट, वाटर डिस्प्यूट चल रही है, कौन सी नदी को लेके चल रही है ये भी बता दो, कौन सी नदी को लेके चल रही है ये बता दो। प्रोटेक्टर ऑफ फंडामेंटल राइट्स, और इस प्रोटेक्शन में क्या करता है? It issues, issues various writs, writs को इशू करता है। कौन कौन जानता है बेटा रिट्स के बारे में, कौन कौन जानता है? बिल्कुल करेक्ट है बेटा, करेक्ट है। वाटर डिस्प्यूट चल रही है, नदी का नाम बता दो, नदी का नाम बता दो। श्याकांत कह रहा है नहीं समझ आ रहा है, क्या नहीं समझ आ रहा बता दो।
प्रोटेक्शन ऑफ फंडामेंटल राइट्स, अगर वॉयलेशन हो रहा है, वॉयलेट करने, अब्रिज करने फंडामेंटल राइट्स को, फंडामेंटल राइट्स को अब्रिज करा जा रहा है, तो उसके अगेंस्ट क्या करेगा? रिट पास कर देगा सुप्रीम कोर्ट, रोक लगा देगा। ट्रांसफर कर सकता है केसेस, ट्रांसफर कर सकता है अपने पास cases from lower court. Supreme court चाहे आप नहीं कर पा रहे हैं सही काम, अब केस उठा ले, अगर पब्लिक इंपॉर्टेंस के मैटर का केस है उठा सकता है। पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन के बारे में क्या जानते हो? पीआईएल कितनी बड़ी डिवाइस है, पब्लिक के लिए काम करते हैं, बताओ क्या जानते हो? कावेरी, ऑसम, बहुत बढ़िया। गंगा कहाँ बेटा? कावेरी वाटर डिस्प्यूट, ठीक है। ट्रांसफर कर सकते हैं अंडर आर्टिकल 139 ए, ट्रांसफर कर सकते हैं, किसी भी हाई कोर्ट से ले सकते हैं, from high court to itself, और किसी और हाई कोर्ट से किसी और हाई कोर्ट भी भेज सकते हैं। इंटरप्रिटेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन पता है, सुप्रीम कोर्ट फाइनल इंटरप्रेटर होता है, फाइनल इंटरप्रेटर होता है कॉन्स्टिट्यूशन का, पता है? He is a final interpreter of the constitution. कोई चीज कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं मेंशन्ड है और सुप्रीम कोर्ट ने जजमेंट पास कर दिया, it is treated as law, it is treated as as law. समझ में आ गया? इतना समझ में आ गया? आ जाओ अब बेटा हम लोग करेंगे, अब हम लोग करेंगे एपिलाट जुरिस्डिक्शन। एपिलाट जुरिस्डिक्शन सबको समझ में आता है? एपिलाट जुरिस्डिक्शन पब्लिक इंटरेस्ट में केस कर सकते हैं, पीआईएल में लोग इकट्ठा होके करते हैं बेटा। ग्रुप ऑफ पीपल, कोई संस्था, कोई ऑर्गेनाइजेशन पब्लिक की इंटरेस्ट में, कोई अग्रीव्ड है, विमेन, चिल्ड्रेन, चाइल्ड हरासमेंट, शादी हो रही है बाल, बालक लड़कियों की, इसके बारे में क्या जानते हो? एपिलाट जुरिस्डिक्शन क्या होता है? ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन देख लिया है हम लोगों ने। अरे कौन पूछ रहा है? Aditi, this is judiciary chapter हम लोग देख रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट। तुम इतना बता दो, सीबीएसई नहीं है इतना तो बता दो, एपिलाट जुरिस्डिक्शन क्या होता है? <laughs> जिस पे चांस हो उसको मारते रहो। हैं, एपिलाट जुरिस्डिक्शन का मतलब होता है अपील ग्रांट करने की जो पावर है, power to grant, to grant appeal. अब ये एक्सक्लूसिव पावर नहीं है जो खाली सुप्रीम कोर्ट को मिली है या हाई कोर्ट के पास भी है। आ जाओ, एपिलाट जुरिस्डिक्शन यही होता है। लेकिन एक बात यह है कि अब आप ये कहो कि सुप्रीम कोर्ट के बाद हमें जाना है कहीं अपील लेके, अड़े हुए हो भाई, लोअर कोर्ट से आ रहे हो, डिस्ट्रिक्ट, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से आ रहे हो, हाई कोर्ट तक पहुंचे, उसके बाद आप कह रहे हो सुप्रीम कोर्ट के भी ऊपर जाना है, आईसीजे तक जाना है, आईसीजे तक जाना है। अपील सुप्रीम कोर्ट की आईसीजे को नहीं लाई करती है, because Supreme Court is the final court of appeal. अब इसके बाद कोई चारा नहीं है, इसके बाद कोई चारा नहीं है, इसके बाद नहीं बच सकते हो। आई समझ में कि नहीं आई? कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर पे सबसे पहले आ जाओ। कॉन्स्टिट्यूशनल केस में पांच जज बैठेंगे, पांच जज बैठेंगे और कॉन्स्टिट्यूशन से रिलेटेड कोई भी मैटर है, मैटर रिलेटेड टू कॉन्स्टिट्यूशन, ये देखेंगे अपील के मैटर में, ठीक है, अपील के मैटर में। और ऐसे मैटर्स में होता क्या है, अब ये कहोगे साफ नहीं दिख रहा है ma'am, relating, relating to constitution, इतनी बात क्लियर हुई कि नहीं? लेकिन एक बात ये समझ लेना कि हाई कोर्ट जो होता है ना, हाई कोर्ट जो होता है ये सर्टिफिकेट इशू करता है। हाई कोर्ट ने सर्टिफिकेट इशू कर दिया, कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर है, सुप्रीम कोर्ट चले जाइए आप, आपका मैटर कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर है, अब आप सुप्रीम कोर्ट चले जाइए, हम ये सर्टिफिकेट इशू कर रहे हैं, ये आप सुप्रीम कोर्ट में पेश कर दीजिएगा। तो ये क्या है, कॉन्स्टिट्यूशनल केसेस हैं। फाइनल कोर्ट ऑफ अपील क्या है, सुप्रीम कोर्ट आ गया आपका। अब हम लोग देखेंगे सिविल केसेस। सिविल से क्या जानते हो, एक बात ये बता दो, एक बात ये बता दो <laughs> मैम हम अभी भी शर्मिंदा हैं, क्लास को छोड़ने वाले अभी जिंदा हैं। तुम लोग को शायरी आती है तो सुनाओ ना यार, तुम लोग को शायरी आती है सुनाओ। मैं तो वेट कर रही हूँ जिस दिन चैट बॉक्स में वॉइस मैसेज आने लगे, वॉइस मैसेज आने लगेंगे तो वॉइस मैसेज सुनेंगे, लेकिन क्लास के टाइम पे कहाँ सुन पाएंगे। तुम लोग पहले बताओ सिविल क्रिमिनल में क्या डिफरेंस होता है, ये बताओ, तब तो जाने क्या क्या जानते हो तुम लोग। सिविल क्रिमिनल में क्या डिफरेंस होता है, जल्दी से बताओ पहले, क्या डिफरेंस होता है सिविल और क्रिमिनल में? पीपल से रिलेटेड डिफरेंस होता है? बिल्कुल नहीं होता है। जुडिशरी पूछ रहा है अबूजर, अबूजर तुम स्पैम कर रहे हो बेटा। जुडिशरी क्या होती है? कोर्ट्स होते हैं, जजेस होते हैं जो कंप्राइज करते हैं। What is decree? Decree, order, judgement, ये सारी चीजें हैं, मेथड्स हैं जिसके थ्रू कोर्ट अपना डिसीजन देता है। सिविल केसेस क्या होते हैं? सिविल प्रॉपर्टी बिल्कुल भी नहीं पता है तुम लोगों को, तुम लोगों को बिल्कुल भी नहीं पता है यार।
नहीं पता है बेटा। सिविल केसेस होते हैं बेटा जहां पे प्रॉपर्टी से रिलेटेड मैटर होता है, विल से रिलेटेड मैटर होता है, वसीयत से रिलेटेड मैटर होता है, डाइवोर्स से रिलेटेड मैटर होता है, मैरिज से रिलेटेड मैटर होता है, गार्जियनशिप से रिलेटेड मैटर होता है। ये सारे सिविल रिलेटेड मैटर्स हैं, सिविल प्रॉपर्टी से रिलेटेड मैटर होता है। इसमें भी क्या होता है, सर्टिफिकेट देता है, हाई कोर्ट से सर्टिफिकेट मिलता है, सर्टिफिकेट हाई कोर्ट देता है इसमें भी। समझ में आ रही है कि नहीं? ठीक है। लेकिन यहाँ पे क्या होता है, एक चीज होती यह है कि अगर वो मैटर जो है सब्सटैंशियल, ये याद रखना, क्वेश्चन ऑफ लॉ, कोई ऐसा मैटर है जहां पे substantial question of law arise हो रहा है, वहां पे हाई कोर्ट जो है ये सर्टिफिकेट इशू कर देता है कि भाई आप अब मैटर अपना सुप्रीम कोर्ट लेके जा सकते हैं। ठीक है, वो कहता है कि ये इंपॉर्टेंट मैटर है, ये इंपॉर्टेंट मैटर है और अब हमारे बस में है नहीं है। वो असल में थोड़ा डर जाता है कि ऐसा मैटर है कि हो सकता है कि अगर हम डील कर लें तो सुप्रीम कोर्ट बुला ले उस मैटर को, हम क्या करेंगे, मेरी क्या रह जाएगी। आई समझ में? समझ में आ रही है बेटा? सुप्रीम कोर्ट कर रहे हैं जो बच्चे अभी नहीं ज्वाइन करे हैं, अभी नए ज्वाइन करे बच्चों के लिए मैं बता रही हूं, we are doing the matter relating to Supreme Court and here we are dealing with its appellate jurisdiction, the power to decide cases in appeal. Appeal में आता है ये डिसीजन सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट ने पास कर दिया, मेरे खिलाफ किया है, हम अग्रीव्ड पार्टी हैं, हम नहीं मानते हैं आपके डिसीजन को, हम क्यों कॉम्पनसेशन भरेंगे, हम क्यों सजा काटेंगे, मेरी कोई गलती नहीं थी, हम सुप्रीम कोर्ट तक जाएंगे। ये क्या है? अपील करने की राइट है हमारी। आ रही है समझ में बात? मैं इग्नोर नहीं कर रही हूं Archi, I am dealing. Clear हो गया? अब देखो, अब यहां पे सेम क्रिमिनल केसेस में भी सर्टिफिकेट इशू होता है बेटा, सर्टिफिकेट इशू होता है बाय हाई कोर्ट, ठीक है, सर्टिफिकेट हाई कोर्ट इशू करता है। एक बात और है, एक बात और हम लोग कवर करेंगे बेटा, एक बात और कवर करेंगे, लेकिन उससे पहले भीमराव अंबेडकर जी, doctor Bhimrao Ambedkar immense role play किया है बेटा कॉन्स्टिट्यूशन मेकिंग में। He was the chairman, he was the chairman of the of the drafting committee. Drafting committee के ये चेयरमैन थे बेटा, ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन रहे हैं ये, बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल रहा है बच्चों इनका। इन्होंने क्या कहा, rights are real only if they are accompanied by remedies. आप रेमेडी ही नहीं प्रोवाइड करोगे। एक बात बता दो, हमसे कहेंगे कि तुम्हारे पास राइट टू इक्वालिटी है, मान के चलो किसी ने मेरी राइट टू इक्वालिटी को दबा दिया, इन्फ्रिंज कर दिया, अब मेरे पास कोई चारा ही नहीं है, मैं कहाँ जाऊं? मान के चलो मुझे ये कोर्ट का फोरम नहीं बताया गया तो मैं कहाँ जाऊंगी? तो इन्होंने क्या कहा? इन्होंने कहा कि राइट्स तभी रियल हैं जब आप रेमेडी प्रोवाइड करोगे। It is no use in giving rights if the aggrieved person has no legal remedy to which he can resort when his rights are invaded. Clear हो रही है कि बात नहीं क्लियर हो रही है? इश्की पूछ रही है कैबिनेट क्या होता है। तुम पहले ये बताओ बेटा, तुम कब ज्वाइन की हो, कब ज्वाइन की हो? बच्चे ने एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन के बारे में पूछा था मुझसे, एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन के बारे में पूछा था बेटा। तो एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन क्या होता है पता है? बताओ, अच्छा कमेंट सेक्शन में बताओ एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन क्या होता है बेटा। अब प्रेसिडेंट को लगता है, जब प्रेसिडेंट को ये लगता है कि हमको किसी मैटर में, किसी मैटर में जो पब्लिक इंपॉर्टेंस का मैटर है, हमको कुछ समझ में नहीं आ रहा है, तो क्या हम सुप्रीम कोर्ट की एडवाइस ले सकते हैं? बिल्कुल हम सुप्रीम कोर्ट की एडवाइस ले सकते हैं। When सुप्रीम कोर्ट की advice is been taken by the president, ठीक है। लेकिन एक बात बता दें, एक बात बता दें, ये कहो कि president, president is not bound, not binding on the president. President चाहे माने चाहे ना माने, क्यों? क्योंकि ये जजमेंट नहीं है, ये सिर्फ एडवाइस है, एडवाइजरी नेचर की है। हो सकता है प्रेसिडेंट को ना समझ में आए, हो सकता है ना समझ में आए, ठीक है। इतना समझ में आ गया बेटा, एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन समझ में आ गया है। ये बेटा दिया गया है आर्टिकल, आर्टिकल 143, आर्टिकल 143 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है। क्लियर हो गया बेटा? बिल्कुल क्लियर है। बता दो पहले, फायर इमोजी कर दो, फायर इमोजी कर दो बेटा, फायर इमोजी कर दो बेटा। <laughs> हाँ बिल्कुल मजा नहीं आया, लेकिन राजवीर कह रहा है, राजवीर कह रहा है मजा नहीं आया, तो मजा कैसे आएगा ये बता दो, ये भी बता दो, ये भी बता दो मजा कैसे आएगा। इससे क्या समझ में आ रहा है? रिवाइजरी जुरिस्डिक्शन। अरे गजब, अरे भाई साहब फायर इमोजी आ गए। <laughs> <laughs> बहुत बढ़िया, देखो केशव अग्रवाल ने भर दिया रिवाइजरी जुरिस्डिक्शन क्या होता है। रिट्स क्या होती हैं, रिट्स पढ़ने वाले हैं बेटा हम लोग, रिट्स पढ़ेंगे। रिवाइजरी जुरिस्डिक्शन अबूजर लिख रहा है, रिवाइजरी जुरिस्डिक्शन क्या होता है, रिवाइज करना जुरि <laughs> क्या रिवाइज करना जुरिस्डिक्शन को बोल रहा है वो, रिवाइज करना जुरिस्डिक्शन को, जुरिस्डिक्शन को रिवाइज करोगे, रिव्यू करना बेटा, it is basically reviewing, reviewing the judgment and the order, the judgment and the order passed by the Supreme Court itself. Supreme Court itself ने जो जजमेंट ऑर्डर पास किया है उसको रिवाइज करना, उसको रिव्यू करना, ना तो जुरिस्डिक्शन को रिव्यू करना। जुरिस्डिक्शन तो उसको पता ही है उसका है। मर्डर एंड चोरी मैम एंड यू। <laughs> अरे भाई साहब तुम लोग तो हद किए हो। ऑब्जेक्ट क्या होता है अच्छा बता दो, ऑब्जेक्ट क्या है? अगर कोई मान के चलो कोई गलती हो गई, कोई मिस्टेक हो गया, कोई एरर हो गया, है ना, ऑब्जेक्ट क्या है? एनी मिस्टेक, कोई एरर हो गया मान के चलो, तो उसको करेक्ट करना है। करेक्टिंग नेचर का होता है ये, करेक्टिंग नेचर का होता है जो तुम जुरिस्डिक्शन को रिव्यू करवा रहे हो ना। <laughs> अरे गजब कर दिया तुम लोगों ने भी, हद कर दी भाई, हद कर दी। समझ में आ गया अब क्यों होता है ये करेक्ट करना? इसीलिए इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि जो सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट ऑर्डर होता है ना, जो ये देख रहे हो, ये बाइंडिंग होता है। हाई कोर्ट और जो लोअर कोर्ट्स होते हैं उनके ऊपर ये कंपलसरी होता है कि जो सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर जिस पास जिस मैटर पे पास कर दिया है, अगर उसी रिलेटेड मैटर से कोई आपके सामने कोर्ट पे आता है तो वो आपको उसी लाइन पे देना पड़ेगा जो सुप्रीम कोर्ट ने किया। मान के चलो अगर कोई मिस्टेक एरर हो गया और सुप्रीम कोर्ट के सामने ये मसला आता है तो ऑब्वियसली वो रिव्यू करेगा ना उसको। क्यों? क्योंकि ये प्रेसिडेंट की तरह काम करता है, प्रेसिडेंट की तरह काम होता है। जो जजमेंट ऑर्डर होता है ना, it is used as a precedent, used as a precedent, used as a court of record, court of record, साथ ही साथ एविडेंस की तरह यूज होता है, इन सारे मैटर्स में जरूरत पड़ती है। आउट ऑफ सिलेबस आ गए एलन बताने के लिए अगेन, तो बंद कर दिया, लो हटा दिया रिवाइजरी जुरिस्डिक्शन। जुडिशियल रिव्यू पे आ जाओ बेटा, जुडिशियल रिव्यू पे आ जाओ। अब इतना इंपॉर्टेंट है ये, यहाँ पे कोई लॉ पास हुआ, कोई लॉ पास हुआ, लॉ बना दिया गया, फला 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 लॉ, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया लिख दिया और ये लॉ पास हो गया, लॉ पास हो गया है ना, लॉ पास हो गया। बच्चे हंसी बना रहे हैं मेरी, और वो देखो क्या लिख रहा है। अब देखो फेडरलिज्म कोई बच्चा पूछ रहा है, फेडरलिज्म जब मैं शुरुआत में पढ़ा रही थी तो बच्चों ने कहा था कि मैम ये सिलेबस में नहीं है। <laughs> अब देखो आ जाओ जुडिशियल रिव्यू पे आ जाओ, ठीक है। लॉ कोई बन गया, एक्ट बन गया, मतलब मान के चलो एक्ट है ये, ठीक है। अब यहां पे तुम हो, ठीक है, यू, तुम हो, बड़े खुश हो, तुम्हारी फंडामेंटल राइट जो है, तुम्हारी फंडामेंटल राइट सब बढ़िया मिली हुई है, चंगे हो, खुश हो, बहुत खुश हो। कुछ लॉ पास हो गया और इस लॉ ने तुम्हारी ये जो फंडामेंटल राइट थी इसको कर्टेल कर दिया, हटा दिया, दबा दिया, ठीक है। अब तुम्हारा दिल टूट गया, अब तुम्हारे, तुम जो उदास हो गए, तुम्हारे पास क्या ऑप्शन है, तुम्हारे पास क्या ऑप्शन है, तुम जाओ अपना मैटर लेके और तुम जाओ जुडिशियल रिव्यू के लिए सुप्रीम कोर्ट, तुम सुप्रीम कोर्ट जाओ। सुप्रीम कोर्ट में ये जो मैटर है ये सुप्रीम कोर्ट जुडिशियल रिव्यू में भी देख सकता है और साथ ही साथ तुम डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट अप्रोच करते हो अंडर आर्टिकल 32। इन्फोर्समेंट ऑफ रिट्स उसी में होती है बेटा, तुम्हारे मैटर को देखा जाएगा, तुम्हारे मैटर को देखा जाएगा और सुप्रीम कोर्ट उस पर एक्ट करेगा। समझ में आ गया? ठीक है, तो जुडिशियल रिव्यू पे पहले आ जाओ, ठीक है। ये तो तुम्हारा मैटर हो गया जिसमें तुम्हें डायरेक्ट राइट मिलती है सुप्रीम कोर्ट जाने की। लेकिन मान के चलो, ये मान के चलो सरकार बावली हो गई है, सरकारी फंडामेंटल राइट दबा रही है, ठीक है। गवर्नमेंट ने कोई लॉ बना दिया, गवर्नमेंट लॉ, ठीक है, कर्टेलिंग, कर्टेलिंग फंडामेंटल राइट, तो सुप्रीम कोर्ट के पास ये पावर है कि उस लॉ को, उस लॉ को नल एंड वॉइड डिक्लेयर करेगी। Null and void, from the very beginning आपका लॉ एप्लीकेबल ही नहीं है, कट कर देगी उस लॉ को। प्रोटेक्टर है बेटा, फंडामेंटल राइट्स की प्रोटेक्टर है, नल एंड वॉइड डिक्लेयर कर देगी अगर, अगर अगेंस्ट है बेटा, if against the, the very spirit of the constitution, the very spirit of the of the constitution. Clear? ये हो गया आपका जुडिशियल रिव्यू। कभी देखना कॉन्स्टिट्यूशन खोल के आर्टिकल नंबर, आर्टिकल नंबर तेरह। क्लियर है? डन डनाडन हो गया बेटा ये। आ जाओ आगे बढ़ते हैं। जुरिस्डिक्शन हम लोगों ने देख लिए बेटा, पावर फंक्शन कवर देख लिया है, देख लिया है, judicial review, appeal, protector, original. अब हम लोग एक इंपॉर्टेंट पार्ट कवर करने वाले हैं बेटा, एक इंपॉर्टेंट पार्ट कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड तो चलो हम लोग समझ ही लेंगे, लेकिन ये इंपॉर्टेंट जो पार्ट है ये भी आने वाला है, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट एक कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड है बच्चों, कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड है। अभी ये मत समझना, ये मत समझना अब तुम्हें लग रहा है कि यार Civics है, पांच चैप्टर है, मैम ने इतना टाइम लगा दिया। एक बात बताओ, तुम्हारे नंबर आने हैं, तुम्हारे एग्जाम में अच्छी परसेंटेज लानी है, बिना पढ़े आप आएगी, बिना पढ़े आप आएगी, ये बताओ। बहुत बढ़िया प्रतीक मोहन, मोहंती, वेरी नाइस। कह रहा है the court has the power to review the judiciary, the review the judiciary नहीं, रिव्यू द लॉ बेटा। Law is passed by the parliament, judiciary को कहा, जुडिशरी तो वो खुद ही है ना। क्लियर है? कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड पे आ जाओ, बस बहुत ही कम बच रहा है, सुप्रीम कोर्ट कवर हो गया। कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड जहां पे जजमेंट रिकॉर्ड किए जाते हैं एविडेंस के लिए। अब ये जो जजमेंट होते हैं ये प्रीसेडेंट के नेचर के होते हैं, अभी मैंने बता चुकी हूं। They are not to be question, इन पे क्वेश्चन नहीं किया जाएगा, स्पेशली बेटा जब सुप्रीम कोर्ट का होता है। ये कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड है and it shall have powers of such court, साथ ही साथ अपने आप अपने कंटेम्प्ट के लिए पनिश भी कर सकता है। खत्म है, आ गए मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक आ गया बेटा, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक आ गया रिट्स, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। क्या लगता है बेटा रिट्स की इंपॉर्टेंस है कितनी? इंपॉर्टेंस बता दो बेटा जल्दी से रिट्स की, क्या लगता है? बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट। शुरू करें बेटा। Why is a constitution secret document क्यों है बेटा? खुला हुआ डॉक्यूमेंट है बेटा। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 और बाकी कंट्रीज से बोरोड कॉन्स्टिट्यूशन हमारा है, बहुत ही अच्छा कॉन्स्टिट्यूशन है ना। मैथ्स नाइन का मैथ ऋतिक सर करवा दो, एग्जाम आ रहा है। करेंगे बेटा करेंगे, चलो आ जाओ।
सबसे पहला रिट, सबसे पहली रिट देखने जा रहे हैं हम लोग, the writ of habeas corpus. क्या जानते हो हेबियस कॉर्पस का मतलब? क्या जानते हो कॉर्पस का मतलब क्या होता है? कॉर्पस का मतलब होता है बॉडी। हेबियस कॉर्पस का मतलब होता है टू हैव द बॉडी। मान के चलो तुम्हारा दोस्त है, मान के चलो केशव का दोस्त है प्रिंस, प्रिंस को इलीगली डिटेन कर लिया गया है, इलीगली डिटेन कर लिया गया है। तुम जाओगे सुप्रीम कोर्ट आर्टिकल 32 में, कहोगे सर प्रिंस को छुड़वा दीजिए, इलीगली डिटेन करा गया है। सुप्रीम कोर्ट देखेगा तुम्हारा मैटर, सुप्रीम कोर्ट तुम्हारा मैटर देखेगा और कहेगा कि यार प्रिंस को तो इलीगली डिटेन करा गया है, हेबियस कॉर्पस की रिट पास करेगा, जहां पे तुरंत तुरंत ही इस रिट के माध्यम से आपको रेमेडी मिलेगी, प्रॉपर रेमेडी मिलेगी, ठीक है। It is, it means clearly to have the body. By issuing such writ, the High Court or the Supreme Court can get the body of any person, group of person by the state, ठीक है। It is a great safeguard personal freedom of a citizen. किसी पर्सनल फ्रीडम के लिए बेटा किसी सिटीजन के ये मोस्ट इंपॉर्टेंट सेफगार्ड है, ये ना हो तो कैसे आप काम चलेगा, ठीक है। मैंडमस की बात करी जाए बच्चों, मैंडमस की बात करी जाए, टू कमांड वी ऑर्डर, ये कमांड होता है। एक सुपीरियर कोर्ट किसको करता है? एक लोअर या एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी को करता है कि आपको ये ड्यूटी करनी है, आपने मिस कर दी। पहले कमेंट सेक्शन में ये बताओ कि कितनी रिट्स होती हैं, कितने प्रकार की रिट्स होती हैं, जल्दी से बताओ कमेंट सेक्शन में कितने प्रकार की रिट्स होती हैं। मेरा दोस्त जॉनी लापता, <laughs> जॉनी ओपन द चैट कर दो, जॉनी को ढूंढ लो यार, कहाँ है जॉनी? पांच प्रकार की रिट होती हैं, आदित्य ने भर दिया। चलो सेकंड हो गई है, थर्ड पे आ जाओ। रिट ऑफ प्रोहिबिशन, नाम से ही क्या समझ में आता है? It is an order issued by a superior court. एक लोअर कोर्ट को ऑर्डर करता है कि भाई रुक जाओ, रुक जाओ, स्टॉप योर प्रोसीडिंग्स, ठीक है, which might be in the excess of the jurisdiction. तुम्हें ये पावर नहीं है, तुम बढ़ गए अपनी पावर से, नीचे रहो, दबे रहो, ठीक है। क्लियर हो गया? आ जाओ, जॉनी को ढूंढ दो भाई, जॉनी खो गया है। Fourth writ, writ of certiorari, ये इशू करा जाता है by a supreme court. Judicial authority को इशू करता है कि भाई ये बता दो कि क्या चल क्या रहा है, व्हाट इज गोइंग ऑन। इससे ये अपीयर करता है similar to the writ of prohibition, लेकिन यहां पे डिफरेंस है। Prohibition is issued when certain proceedings are going on, रोक लगाने के लिए। सर्शियोररी में क्या होता है? After the order pass, order pass हो चुका है बेटा, डिफरेंस है। साथ ही साथ last but not the least, writ of quo warranto, writ of quo warranto आ जाओ। It means by what order, भाई किस ऑर्डर से ये पोस्ट होल्ड करे हुए हो आप, कहां से ये पोस्ट होल्ड कर लिया आपने, कैसे होल्ड कर ली, कहां से आपको ये ऑप्शन दिया गया था ये नौकरी ज्वाइन करने का, आप इसके लिए एप्लीकेबल नहीं हो। रिट पास कर दी सुप्रीम कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट पूछ लेगा by what order, by what authority. It is issued when a person has usurped any office, गलत तरीके से ऑफिस होल्ड किया हुआ है। This writ prevents public officers from forcibly और रॉन्गली होल्डिंग एन ऑफिस। आई समझ में कि नहीं आई? ठीक है बेटा, आगे बढ़ते हैं बेटा। रिट्स कवर हो गई। एक होता है बेटा special leave to appeal, article 136, article 136 में दिया गया है, हो सकता है पूछ लिया जाए what is special leave to appeal to the Supreme Court. Special leave to appeal क्या होती है, हो सकता है बच्चों आपसे पूछ लिया जाए। ठीक है, ये सिविल मैटर में, क्रिमिनल मैटर में पूछ, आ, मतलब ये special leave to appeal Supreme Court grant कर सकती है। ठीक है, सिविल मैटर में या क्रिमिनल मैटर हो अगर, तो सुप्रीम कोर्ट ये special leave to appeal grant कर सकती है। ठीक है, against any judgement of order, ठीक है, किसी भी जजमेंट और किसी भी ऑर्डर के अगेंस्ट, ठीक है, ये याद रखना, स्पेशल लीव टू अपील। आ जाओ बेटा, अब यहां पे क्या आ गए हैं, यहां पे बेटा फंक्शन आ गए, फंक्शंस आ गए, ज्यादा नहीं है, ज्यादा नहीं है, केवल और केवल चार फंक्शंस हैं, खत्म चैप्टर। चारों फंक्शंस करवा दूं, इजाजत है? इजाजत है? <laughs> Isra ma'am OP in the chat, OP हो गई इसरा मैम, चलो बढ़िया है। <laughs> पहले ये बताओ कि एडमिनिस्ट्रेटिव, चलो, appointments of officers and staff of the Supreme Court are made by the Chief Justice or by such others as may the, as the court may direct. दूसरी बात, ये क्या है, एडमिनिस्ट्रेटिव और सुपरवाइजरी फंक्शंस है। Court makes rule regarding the conduct of advocates, पूरे रूल्स बने हुए हैं सुप्रीम कोर्ट के इस प्रकार के, उसके अकॉर्डिंग काम होता है। आगे बढ़ो, सुप्रीम कोर्ट ये रूल करता है कि Chief Justice of India's recommendation to transfer जजेस of the high courts was not binding on the government if the recommendation was made without consulting. एक ऐसा पॉइंट है बेटा, यहां पे मैंने बोला था कंसल्टेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, कंसल्टेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, इतना इंपॉर्टेंट है कि कंसल्टेशन को कॉन्करेंस माना गया था कि इस पे हमें एक्ट करना ही करना पड़ेगा। कहां पे अपॉइंटमेंट की बात हो रही है, पता भी है कि हवा से निकल रही है।
आ जाओ। Supreme Court simplified procedures in the area of public interest litigation, जान के ये पॉइंट रखा था, जान के ये पॉइंट रखा था बच्चों। पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन में ये कंप्लेंट रजिस्टर करी जाती हैं और इसके अगेंस्ट नेसेसरी ऑर्डर पास होता है। Sexual harassment of women at work place, Vishakha case के नाम से ये जाना जाता है बेटा, बहुत ही इंपॉर्टेंट केस रहा है। और पेवमेंट ड्वेलर्स जो जमीन पे, अ, ये लगाते हैं, दुकानें लगाते हैं, उनके लिए सुप्रीम कोर्ट ने पास किया था। तमाम बहुत बड़े-बड़े केसेस उसमें इन्होंने ये पास किया था। पीआईएल, लोग जाते हैं, ऑर्गेनाइजेशन जाती हैं सुप्रीम कोर्ट के पास, बताइए हमारे साथ ये हो गया, ऑर्डर पास कर देंगे फेवर में। अरे लेटर के थ्रू भेजा है, पीआईएल लेटर के थ्रू सुप्रीम कोर्ट ने जवाब दिया है लोगों को। बहुत बड़ी संस्था है बेटा, बैठ के याद करना ही खाली लगता है ना, बड़ा आसान है, नहीं होता है ऐसा। समझ में आ गई? पीआईएल देख लिया है, अब क्या है, खत्म कहानी, खत्म कहानी। एक राजा थी एक रानी, कवर कर लिया है अब हम लोगों ने, सब कवर कर लिया है बेटा। आ जाओ क्वेश्चन देख लो बेटा। Single integrated system of court से क्या मतलब है आपका? Briefly explain about the term of office and the procedure, procedure for removal of a Supreme Court जज, ब्रीफली पूछा गया है, ठीक है। लेक्चर खत्म नहीं हुआ है, चैप्टर बच रहा है एक, भागने को तैयार हो गए। अरे लेक्चर नहीं खत्म हुआ है। कह रहे हैं मैम ये सिलेबस में है क्या, हमें स्कूल में नहीं करवाया, तुम एब्सेंट होगे बेटा उस दिन, बंक पे होगे। अब क्योंकि अब ये जब तुम्हें तभी पता चलेगा ये सिलेबस में है जब तुम्हारे एग्जाम, जब तुम्हारे क्वेश्चन पेपर में आएगा और तुम बाहर निकलोगे, राहुल से पूछोगे अबे राहुल ये पढ़ाया था क्या, तो ये तभी तुम्हें पता चलेगा। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? बताओ, एजेंट बता रहा है सिलेबस में है। अरे तुम क्वेश्चन देखो, खत्म करो। How is the judiciary independent from the control of executive and legislature, बता दिया पांच पॉइंट में। आगे बढ़ते हैं, लास्ट चैप्टर पे आ गए हैं भैया जी, स्माइल, लास्ट चैप्टर पे आ गए हैं। एराकी बता दो कोर्ट्स की, एराकी बता दो कोर्ट्स की, बता दो भाई क्या है मसला, शुरू करा जाए कि नहीं ये बता दो। अच्छा पीयूष कुमार तुम खुद ही बुलडोजर हो, बुलडोजर तिवारी तुम खुद ही हो। रितु रानी बता रही मजा आ गया। बेटा खत्म नहीं हुआ है अभी, अभी खत्म नहीं हुआ है सेशन, अभी बच रहा है सेशन। आसिम सर ओपी हो गया भाई, वाह भाई वाह, आसिम सर ओपी हो गया। सीबीएसई वाले ओपी, सब ओपी यार, ICSE वाले सीबीएसई वाले, ये क्यों चलता है तुम लोग के बीच में इतना सीबीएसई ICSE, बताओ जरा कमेंट सेक्शन में क्यों चलता है, बता दो देखिए हम जरा, क्या मसला क्या है तुम लोगों का, क्यों चलता है तुम लोग के बीच में इतना, पहले बता दो यार।
आसिम सर ओपी हो गया। जल्दी बताओ सीबीएसई वाले ओपी क्यों होता है ये? बेटा अलग सर को कौन नहीं जानता है ये बताओ पहले। मैम you know अलग सर, बहुत अच्छे से जानती हूँ सर को। ICSE is harder English ऐसा नहीं है यार, इंग्लिश तो वहाँ भी है। ncert की लैंग्वेज को तुम्हें अंदाज़ा नहीं है बेटा, ncert की लैंग्वेज बहुत डिफिकल्ट होती है। ब्रेक मांग रहे हैं, कोई दिक्कत ही नहीं है बच्चों, तुम लोग अपना ही देखो, अगर कोई प्रॉब्लम होती तो अब कोई प्रॉब्लम होती तो ये लोग बोल देते, कोई ICSE is way harder. देखो डिफिकल्ट तो ncert की लैंग्वेज भी बहुत होती है, ncert भी बहुत डिफिकल्ट होती है। इंग्लिश ऑफ सीबीएसई, सीबीएसई की इंग्लिश, हाँ सीबीएसई तो ओपी होता ही है यार, सीबीएसई भी ओपी। देखो मैं ICSE के स्टूडेंट हूँ, लेकिन मैंने, मैंने अभी इधर ICSE को भी डील किया है और मैं क्लास नाइन्थ को सीबीएसई भी पढ़ा रही हूँ, sst में History और Geography. तो बताओ सीबीएसई वाले फॉरेनर समझते हैं, सीबीएसई वाले फॉरेनर, हाँ मतलब इतना तुम लोग वो मत करो यार, इतना हाइप मत करो, इतना कुछ है नहीं। मैं तो हाँ लेवल हो सकता है यार, लेवल हो सकता है, क्यों एक बात बता दे, लेकिन हाँ ICSE वालों तुम लोग एक बात सुनो, आपको क्या होता है ना, एक टाइम आएगा, अभी पढ़ लो बारहवीं तक, उसके बाद तुम्हें ncert भी पढ़नी पड़ेगी। ncert तुम्हारी सरकार गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इशू करती है, तो वो भी पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। लेकिन एक बात ये तो तय है कि ICSE हो या सीबीएसई हो, बच्चे पढ़ने वाले टॉपर्स हर जगह हैं, टॉपर्स हर जगह हैं यार, टॉपर्स हर जगह हैं। और अच्छा अच्छा हाँ एक बात बताओ, साइंस तुम्हें क्या लगता है सीबीएसई वालों में हल्की होती है? नहीं होती यार। सीबीएसई के देखो ICSE वाला कह रहा है सीबीएसई की मैथ्स हार्ड होती है। सब लोग एक दूसरे में मिले जुले हैं यार। ncert <laughs> हबीबी सब बढ़िया है यार, सब बढ़िया है, दोनों ही अच्छे हैं यार। ICSE syllabus is very vast, that I agree, यहाँ पे तो मैं अग्री करूंगी, ये तो मैं अग्री करूंगी कि सिलेबस वास्ट होता है। आ जाओ, ज्यादा बच्चों कुछ बच नहीं रहा है अब, ज्यादा बच नहीं रहा है, थोड़ा सा बच रहा है, लेकिन ये मत समझना अब इसमें लिखने वाला कुछ नहीं है, ये मत समझना कि खत्म हो गया, ये मत समझना। आ जाओ हाई कोर्ट्स पे आ जाओ बच्चों। ncert, हाँ देखो ICSE जो होता है बेटा, ICSE में वास्ट सिलेबस होता है और क्या होता है, थोड़ा सा एग्जामिनर जो है एक्सपेक्टेशन बहुत ज्यादा हाई रखता है, आंसर्स की एक्सपेक्टेशन बहुत हाई रखता है। वो चाहता है क्वालिटी आंसर दो, कैसे भी दो क्वालिटी आंसर दो, है ना।
और सीबीएसई में क्या होता है, सीबीएसई में भी एग्जामिनर तो वही मांगेगा, लेकिन सीबीएसई में क्योंकि जो मार्क्स का डिवीजन होता है या the way of asking the question, ये बच्चों के लिए आंसर लिखने में इजी हो जाता है। लेकिन सीबीएसई की एनसीईआरटी की लैंग्वेज हार्ड होती है, समझना ज्यादा पड़ता है, कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी ज्यादा माँगता है, वो समझने में मेहनत ज्यादा लगती है। समझ में आ रहा है? तो ओपी तो दोनों ही है यार, मैं तो ये कहूँगी सीबीएसई भी ओपी है और ICSE भी ओपी है। आ जाओ आप पहले कॉन्स्टिट्यूशन क्या कहता है, कॉन्स्टिट्यूशन क्या कहता है, तुम जिस भी स्टेट को बिलोंग कर रहे हो ना, तुम छत्तीसगढ़ से हो, झारखंड से हो, आंध्र प्रदेश से हो, कर्नाटक से हो, सब जगह तुम्हें क्या मिलेगा, हाई कोर्ट मिलेंगे। पहले ये बताओ कितने हाई कोर्ट्स हैं हमारी कंट्री में, हमारे कंट्री में कितने हाई कोर्ट्स हैं? कॉमन हाई कोर्ट्स कौन बनाना चाहे, अगर पार्लियामेंट बनाना चाहे कॉमन हाई कोर्ट बना सकती है। ये एरिया और पॉपुलेशन पे डिपेंड करेगा। अरे ये देख लिया, चीटिंग कर ली क्या? चीटिंग करके बता दोगे तुम लोग, हटाओ। तो 25 हाई कोर्ट हैं, ठीक है, including those have jurisdiction more than one state, एक से ज्यादा भी कर सकते हैं। 21 लिख रहा है कोई, अरे गजब, अरे गजब। 29 हाई कोर्ट, 28 नहीं बेटा, कॉमन हाई कोर्ट भी तो होता है। दिल्ली यूटी एक ऐसी जिसके पास एक हाई कोर्ट है अपना। कॉम्पोजिशन बता दो क्या है, चीफ जस्टिस मिलेगा, सच अदर जजेस एज द प्रेसिडेंट में अपॉइंट। साथ ही साथ प्रेसिडेंट के पास एडिशनल जजेस को अपॉइंट करने की पावर होती है 2 साल के लिए, एक्टिंग जज के लिए अपॉइंट करने की पावर होती है जब परमानेंट जज नहीं है। क्लियर? आ जाओ आगे। जो सोच रहे हैं ना ये हाई कोर्ट और सबऑर्डिनेट कोर्ट वाला इंपॉर्टेंट नहीं है, लोक अदालत से सवाल बनेगा, 100% लोक अदालत से सवाल बनेगा। अब क्या करोगे, तब क्या करोगे? क्वालिफिकेशन सिटीजन होना चाहिए। वहाँ पे एज क्या थी वर्सेस अगर सुप्रीम कोर्ट में देखो तो वहाँ पे 65 साल एज थी, यहाँ पे क्या दिख रही है 62 इयर्स, 62 इयर्स। आ जाओ, ठीक है, 62 इयर्स हो गया। जुडिशियल ऑफिस होल्ड किया है 10 साल तक की, या has been advocate of high court for at least 10 years. आगे बढ़ते हैं, आ जाओ। ये देख लिया बच्चों क्वालिफिकेशन, अपॉइंटमेंट देख लो। आ जाओ बच्चों, अपॉइंटमेंट देख लो आके। Chief justice of a high court appoint करा जाता है बाय द प्रेसिडेंट, अपॉइंट करता है, देख लिया है। और इसमें chief justice of the supreme court का कंसल्टेशन होना चाहिए and the governor of the concern state. Clear? Other जजेस प्रेसिडेंट अपॉइंट करता है। President shall consult the Chief Justice of India, Governor of the state and the Chief Justice of the High Court in the matter of, बार बार वही रिपीट हुआ है। आ जाओ कंडीशन ऑफ सर्विस पे आ जाओ।
Service conditions of जजेस ensure high courts are independent in carrying out their work from the legislative, यही इनकी कंडीशन होती है, इसके अलावा आपको हटना नहीं है। रिटायरमेंट, रिमूवल एंड ट्रांसफर पे आ जाओ बच्चों जल्दी से। जज of a high court enjoy security of a tenure and can remain office बासठ साल तक की। Neither additionally nor acting जज कैन होल्ड 62 इयर्स के बाद भी तुम जुटे पड़े हो, हमें बनना है बनना है, नहीं बन सकते हैं आप। ठीक है बेटा, आ जाओ। A judge of a high court can be removed by the president on the ground of again prove misbehavior and incapacity on an address of each of the each house of the parliament. Impeachment, impeachment का क्या सीन है बेटा? Impeachment का क्या सीन है बेटा? देखो, such an address request should be supported by a majority of total membership and by the two thirds of the members. ठीक है, अगस्त 2011 जस्टिस सौमित्र सेन, अभी एक और मतलब जजेस के ऊपर उठते हैं सवाल, तो बताओ कमेंट सेक्शन में किसके बारे में जानते हो, सवाल उठा है बेटा इंपीचमेंट प्रोसीजर के लिए। कैलकाटा हाई कोर्ट के जज थे Soumitra Sen, became the first जज इन इंडियाज History जिसके अगेंस्ट ये इंपीचमेंट मोशन हो गया था पास। समझ में आ रहा है? जस्टिस सेन लेकिन एस्केप कर जाते हैं, जैसे कि लोकसभा जो होती है वो ड्रॉप कर जाती है प्रोसीडिंग उनके अगेंस्ट, साथ दे देते हैं। आ जाओ आगे। ट्रांसफर कर सकता है प्रेसिडेंट कोई भी जज को एक हाई कोर्ट से दूसरे हाई कोर्ट तक की। ठीक है, कंडीशन क्या है? Orders for transfer can be issued after consulting the chief justice of India. The Chief Justice of India's recommendation must be made by consultation of four senior most judges. Clear? Four senior most judges, ये याद रखना बच्चों यार, प्लीज याद रखना। ठीक है, the views of the Chief Justice of the High Courts, one from which the transfer is taking place and other from which the transfer is to be taken place, must to be effected. ये भी ऑब्टेन करेंगे जब जज ट्रांसफर हो जाता है। He shall be entitled to compensatory allowance in addition to his salary. ठीक है, आ जाओ आगे। सैलरीज, सैलरी पार्लियामेंट डिसाइड करता है, रेंट फ्री अकोमोडेशन मिलता है। बताओ बनोगे नहीं बनोगे हाई कोर्ट के जज? बनना है कि नहीं बनना है? फॉरेन स्टडी के लिए ICSE best me planning for high studies in France. My God Alan, France जाओगे? मम्मी पापा से पूछ लिया है, पूछे हो कि नहीं? फॉरेन जाएँगे। अच्छा ये बताओ तुम लोगों का सिलेबस कितना कंप्लीट हुआ है, ये बताओ पहले। तुम लोग का मतलब अपना सिलेबस जो school coaching, online coaching, offline coaching के अलावा तुम लोग का सिलेबस कितना कंप्लीट हुआ है ये बता दो, बता दो, थोड़ा हंसा दो मुझे, कितना कंप्लीट हुआ है।
<laughs> बता दो जल्दी कितना कंप्लीट हुआ है। फुल हो गया है गीतांजलि का। अरे गजब, अरे बाप, सेवेंटी परसेंट हो गया है। मैम समझ में ही नहीं आया, पूरा हो गया है। पांच परसेंट नरूतो, अरे गजब, सौ परसेंट हो गया केशव का, hundred percent. What is wonderful dance, बहुत डर लग रहा है। फुल सिलेबस इज डन, पांच परसेंट हुआ है, पूरा सिलेबस हो गया है, कंप्लीटेड है। अच्छा, अरे गजब, सैंपल पेपर हो गए एलन के, फ्रांस जाना है ना इसलिए। बुलडोजर बताओ तुम पहले, पहले बुलडोजर बताएगा कितना हो गया है, मुझे बुलडोजर से जानना है। नाइन्टी एट परसेंट, क्या बात कर रहे हो तुम लोग, नाइन्टी एट परसेंट हो गया है सिलेबस, कैसे मान लूं मैं, मैं कैसे मानूं ये बात बताओ। मैथ्स पूरा हो गया है, कुछ नहीं हुआ है मैम, ये सच्चाई है, ये दिल से निकली है तुम्हारी, कुछ नहीं हुआ है मैम। चलो कोई नहीं, हो जाएगा, हो जाएगा बेटा, नहीं हुआ है तो। जजेस कैन नॉट बी चेंज। अच्छा यहाँ पे रेंट फ्री अकोमोडेशन देख लिया है, इनको चेंज नहीं किया जा सकता है बेटा, ठीक है। During the course of their service, अगर फाइनेंशियल इमरजेंसी नहीं है तब करा जा सकता है। कुछ नहीं हुआ है मैम, नेम ले लो, नेम ले लूंगी बेटा। सैयद अलशिम, धृति Physics Wallah, मैम इग्नोर, चलो ठीक है इग्नोर कर दिया। The salaries and allowances of the जजेस आर चार्ज ऑन द, मैंने क्या बताया था, consolidated fund of the state, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। इनकी प्रैक्टिस पे बेटा रिस्ट्रिक्शन लगा होता है, ठीक है। रिटायरमेंट के बाद प्रैक्टिस पे रिस्ट्रिक्शन लगा होता है। अदर कोर्ट जुडिशियल ट्रिब्यूनल्स पे आप नहीं कर सकते। अदर कंडीशन ये है कि प्रेसिडेंट अपॉइंटिंग अथॉरिटी है, उन्हीं को रिजाइन कर सकते हैं आप। साथ ही साथ the office of the जज of the high court vacant माना जाएगा when he is appointed by the president to be the जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट। मान के चलो ट्रांसफर हो गया। क्या तुम लोग जानते हो किसी हाई कोर्ट के जज को जो सुप्रीम कोर्ट का भी जज बनाया गया है? Ma'am please say my name, Anuman. Hello Anuman. ninety nine percent lying बच्चों। अच्छा एक बात बताओ, कोई कह रहा हंड्रेड परसेंट हो गया है सिलेबस, कोई कह रहा नाइन्टी एट परसेंट हो गया। बेटा मेरा एग्जाम होता ना तो मेरा एक दिन पहले भी हुआ ना होता। तुम लोग बहुत गजब हो यार, पूरा सिलेबस कंप्लीट कर लिए हो, बहुत बढ़िया है यार। ये सिलेबस क्या होता है, ये बात आई ना, ऋषि ने बोला, शाहिदा ने बोला, देखो History इजी होती है, Civics हार्ड होती है, लेकिन बेटा History में भी आंसर राइटिंग कैसे करोगी, इतने बड़े बड़े आंसर लिखने हैं, कैसे लिखोगी? सिलेबस क्या होता है ऋषि, ये बढ़िया है। चलो आ जाओ।
यहाँ पे jurisdiction of the high court extends to the territorial limit of the state. UP के, अगर यूपी का हाई कोर्ट है, तुम कहो कि वो जज ये जो यूपी हाई कोर्ट का है पावर तो एक्सरसाइज करेगा, लेकिन ये नहीं झारखंड के हाई कोर्ट में जाके बैठ के डिसीजन देने लगे, ऑब्वियसली नॉट। क्लियर है? आगे आ जाओ। ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन में स्टेट उसके रेवेन्यू से रिलेटेड मैटर होते हैं, मैंने आपको बताया will, divorce, marriage, company law पे मैटर होते हैं जितने भी, वो देखता है। Every high court has the power to interpret the constitution, judicial review का भी पावर होता है। Along with the Supreme Court original jurisdiction होता है for the enforcement of the fundamental rights. High court has original jurisdiction in cases like election petition. Election petition कौन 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 पॉलिटिक्स ज्वाइन करना चाहता है? अभी बोला बच्चों ने पॉलिटिक्स ज्वाइन करनी है, पढ़ाई करनी है कि नहीं करनी ये बताओ। सेम बेटा एपेलाट जुरिस्डिक्शन होता है, हाई कोर्ट के पास भी एपेलाट जुरिस्डिक्शन होता है। सिविल केसेस में decided by the district court, ये जो है ये आ जाते हैं एपेलाट जुरिस्डिक्शन में अगर सिविल केसेस हैं। अच्छा, रंजन दीक्षित कह रहा है take my name. Hello Ranjan, how are you? SST में कॉन्फिडेंस नहीं आ पा रहा है, क्यों नहीं आ पा रहा है कॉन्फिडेंस बेटा? पॉइंट्स में History के आंसर लिखेंगे, करेक्ट है बेटा, पॉइंट्स में लिखो, पॉइंट्स में लिखो बेटा, या तुम पॉइंट्स में, अ, पैरा में लिखो, कोई दिक्कत नहीं है बेटा, कोई दिक्कत नहीं, नहीं है। बट एक जो ट्रिक मैंने बताई थी, तुम क्वेश्चन से चिपक के रहना। Indian education is worst, why do you say that, why do you say that, बताओ जरा, ऐसा क्यों कह रहे हो एलन? कुछ ना कुछ तो पॉइंट होगा तुम्हारे पास कि बस सिर्फ तुम्हें स्पैम करना है। अच्छा, सिविल केसेस में लैंड रेवेन्यू से रिलेटेड जो है, या जहां पे उन केसेस में जहां पे बहुत ज्यादा इनजस्टिस कॉज हुई है, ठीक है, ये हो गया। आगे आ जाओ, क्रिमिनल केसेस में सेशन जज, यहां पे देखो सेशन जजेस का जो मैटर है ये भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो क्वेश्चन क्या है? एपिलाट जुरिस्डिक्शन क्रिमिनल केसेस में consist of appeal against a judgment of a session जज और an additional session जज where the sentence of imprisonment exceeds 7 years, against the judgment of assistant session judges, ये याद नहीं करना, समझ लो, ठीक है, where the imprisonment ex-, exceeds 4 years, against the state when the order of acquittal is passed by the session judge. Acquittal का order pass कर दिया है। A sentence of death must be confirmed by the High Court before it can be carried out. Clear है? आ जाओ रिवाइजरी जुरिस्डिक्शन। मैं मिस प्लीज एक बार आसिम सर को बुला दीजिए प्लीज, आसिम सर को बुला दीजिए प्लीज। अच्छा अभी देखते हैं बेटा, <laughs> अभी देखती हूँ। Revisory jurisdiction, high court can call for the record of the case which has been decided by a subordinate court. This is done by high because High Court feels that the subordinate court has exercised a jurisdiction in it or has not followed the proper procedure. Injustice अगर कॉज हो गया या अगर रिकॉर्ड को देखते ही लग रहा है कि यार ये तो गलत हो गया, violation of the principles of natural justice, arbitrary authority जो है wrongful judgments दे रही है या एरर हो गया है इन प्रोसीजर।
Tips and tricks for scoring full marks in history civics बता दूंगी। फुल मार्क्स वैसे नहीं मिलेंगे, पांच छह नंबर कट जाएंगे, तीन चार नंबर। आ जाओ आगे। Judicial review same supreme court की तरह हाई कोर्ट के पास भी होता है, ठीक है। कोई भी स्टेट लेजिस्लेचर ऐसा लॉ पास कर देता है जो फंडामेंटल राइट्स को दबा रहा है, तो वहां पे जुडिशियल रिव्यू उस लॉ का करा जा सकता है। आ जाओ। कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड होता है, इसका दो इंप्लीकेशंस होते हैं। एक तो अपने कंटेम्प्ट के लिए पनिश भी कर सकता है और साथ ही साथ बेटा फ्यूचर केसेस के लिए जजमेंट्स को प्रिजर्व करके रखा जाता है। और ये हो गया कंटेम्प्ट वाली बात। आ जाओ आगे। Enforcement of fundamental rights, power to issue writs. Writ क्या होती है, डेफिनेशन क्या है? Order from a judicial authority asking a person to perform some act और refrain from doing an act. Clear है? पांच रिट्स हैं, बता चुकी हूं। अब आ जाओ बेटा सब ऑर्डिनेट कोर्ट्स पे। बेटा किसको किसको सब ऑर्डिनेट कोर्ट्स के बारे में पढ़ना है? Raise your hands, raise your hands. Subordinate courts को ओपी कर दो इन द चैट। ये कोर्ट्स किस लेवल के होते हैं बेटा? इनका लेवल होता है, ये डिस्ट्रिक्ट लेवल पे होते हैं। आपके स्टेट में कितनी डिस्ट्रिक्ट्स हैं क्या जानते हो? कितनी डिस्ट्रिक्ट्स हैं क्या जानते हो बेटा? कितनी डिस्ट्रिक्ट्स हैं? यूनिफॉर्म स्ट्रक्चर होता है इनका। मतलब क्या है? यूनिफॉर्म स्ट्रक्चर का क्या मतलब है? जो प्रोसेस होगा कोर्ट का, जो प्रोसेस होगा, कोर्ट फंक्शन जो है, ये हर एक डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में सिमिलर होंगे बेटा, सिमिलर होंगे। कितनी डिस्ट्रिक्ट्स हैं बता दो, कितनी डिस्ट्रिक्ट्स हैं बता दो, ये बता दो बस। एडमिनिस्ट्रेशन कौन देखता है? डिस्ट्रिक्ट जजेस। डिस्ट्रिक्ट जजेस के द्वारा एडमिनिस्ट्रेशन देखा जाता है। अब ये देखो ये क्या है, ये चार्ट है, 75 इन यूपी, करेक्ट है। और बताओ कोई स्टेट, कोई और स्टेट बताओ, कौन से स्टेट में है? चलो आगे आ जाओ। सिविल कोर्ट्स, क्रिमिनल कोर्ट्स और रेवेन्यू कोर्ट्स, ठीक है। यहां पे आपको डिस्ट्रिक्ट जज देखने को मिलेंगे, क्रिमिनल कोर्ट्स में आपको सेशन जजेस देखने को मिलेंगे। इनके बाद यहाँ पे सिविल जजेस की पोस्ट आती है, यहाँ पे मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट्स मिलते हैं आपको। फिर उसके बाद मुंसिफ कोर्ट्स होते हैं और कोर्ट्स ऑफ स्मॉल कॉजेज होते हैं। यहाँ पे मेट्रोपॉलिटन मैजिस्ट्रेट की पोस्ट होती है। फिर सेकेंड क्लास जुडिशियल मैजिस्ट्रेट्स होते हैं। ये रेवेन्यू कोर्ट्स हैं, यहाँ पे बोर्ड ऑफ रेवेन्यू होता है। फिर कमिश्नर की कोर्ट होती है, हम डाउन टू अप जाएं तो तहसीलदार की कोर्ट, कलेक्टर की कोर्ट, कमिश्नर की कोर्ट, फिर board of revenue, second class magistrate, metropolitan magistrate, chief metropolitan magistrate, session जज, एडिशनल सेशन जज। जो यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट जज होता है वो यहाँ पे सेशन जज हो जाता है, सिर्फ पोस्ट पलट जाती है। आगे आ जाओ। अब सबऑर्डिनेट कोर्ट्स में भी जो डिफरेंस है बेटा, सिविल केसेस में बेटा, सिविल केसेस में अलग मतलब अलग मैटर्स जाएंगे और क्रिमिनल केसेस में अलग मैटर्स में जाएगा। देखो सिविल कोर्ट्स में land, property, money transaction, arbitration, guardianship, marriage, divorce, इन सारे मैटर्स से रिलेटेड जो कोर्ट्स हैं उनके पास मैटर जाएंगे। ये जो है ये हाईएस्ट कोर्ट होता है डिस्ट्रिक्ट का, ठीक है, highest court of district, clear है, ये हाईएस्ट कोर्ट होता है डिस्ट्रिक्ट का। साथ ही साथ बेटा, साथ ही साथ यहाँ पे आपको डिस्ट्रिक्ट जज देखने को मिलते हैं, क्लियर है। इनकी क्वालिफिकेशन क्या होती है? इनकी क्वालिफिकेशन ये होती है कि should be advocate, should be advocate, he should be an advocate for seven years, ठीक है, फॉर सेवन इयर्स। क्लियर हो गई बात। एडमिनिस्ट्रेटिव पावर बहुत ही इंपॉर्टेंट पावर होल्ड करते हैं क्या, डेप्यूटी कमिश्नर और डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर की। Deputy minister, deputy commissioner, deputy commissioner and district collector की, ठीक है। ये जज होने के बाद भी ये एडमिनिस्ट्रेटिव पावर्स जो हैं ये होल्ड करते हैं। थैंक यू बेटा, ठीक है बेटा, ये बस सेशन एंड हो गया, आप समझ लो we are done with it. Court of civil जजेस आ गए, इनका जुरिस्डिक्शन देख लो क्या होता है। Punishable with seven years of imprisonment, जो भी मैटर्स हैं ये याद रखना, punishable with seven years, with seven years of imprisonment ये मैटर जाएंगे कोर्ट ऑफ सिविल जजेस, ये याद रखना बेटा। मुंसिफ कोर्ट्स में क्या आता है, बीस हजार रुपए से जो मैटर्स, जो बीस हजार रुपए तक के मैटर्स होते हैं वो आते हैं मुंसिफ कोर्ट्स में, और ये लोएस्ट कोर्ट्स होते हैं, these are the lowest courts, ठीक है, क्लियर हो गया। आगे आ जाओ, क्रिमिनल कोर्ट्स पे आ जाओ। क्रिमिनल कोर्ट्स में तो इंटरेस्ट होगा ना, मर्डर हो गया, मर्डर हो गया, ये सारी चीजें तो देखने में मजा ही आता है ना तुम लोगों को। क्रिमिनल कोर्ट्स पे आ जाओ बेटा। क्रिमिनल कोर्ट्स में बेटा वेरी इजी, सबसे पहले आपके आ जाएंगे court of session, sessions court आ जाता है। सेशंस कोर्ट के बारे में सुना है कभी? सेशंस कोर्ट के बारे में सुना है? क्रिमिनल मैटर्स देखे जाते हैं यहाँ पे। Judicial magistrates of first class, magistrate के बारे में सुना है?
मैजिस्ट्रेट्स ऑफ, अच्छा तुम लोग के स्कूल में पढ़ाया गया है ये चैप्टर की नहीं, ये बताओ, ये तो जानू मैं, स्कूल में पढ़ाया है कि नहीं पढ़ाया गया है? <clears throat> उसके बाद बेटा judicial magistrates of second class, second class and last but not the least the executive magistrates, ठीक है। ये हो गए आपके क्रिमिनल कोर्ट्स का डिवीजन। सेशंस कोर्ट में बेटा आपको इतना समझना है बस, इंट्रोडक्शन में आप ये समझ लो कि ये हाईएस्ट क्रिमिनल कोर्ट होता है एक डिस्ट्रिक्ट का, हाईएस्ट क्रिमिनल कोर्ट होता है बेटा ये उस पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट का, ठीक है। Important in that sense, highest criminal court होता है। सेशंस कोर्ट में और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में डिफरेंस पूछा गया है एग्जाम में, आपके पूछा गया है बेटा, ये एग्जाम में पूछा गया है, क्लियर है। यहाँ पे मोर सीरियस नेचर के जो ऑफेंसेस होते हैं वो आते हैं, और इसके अगर डेथ सेंटेंस दे रहा है तो डेथ सेंटेंस का कंफर्मेशन पहले करता है कौन, हाई कोर्ट। आगे बढ़ो, क्लियर है। ये सबऑर्डिनेट कोर्ट्स में आपको मिलते हैं, क्रिमिनल कोर्ट्स में chief, chief metropolitan magistrate, chief judicial magistrate first class और सेकंड क्लास मैजिस्ट्रेट्स, क्लियर है। अब आ जाओ डिफरेंस पे, डिफरेंस इंपॉर्टेंट है। हाईएस्ट कोर्ट क्या है, civil court, court of district जज, क्रिमिनल कोर्ट सेशन कोर्ट की आ जाती है। फिर उसके बाद डिस्ट्रिक्ट जज प्रिसाइड करता है, यहाँ पे सेशन जज प्रिसाइड करता है। डिस्ट्रिक्ट जज एंड एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जजेस आर अपॉइंटेड बाय द गवर्नर, ठीक है, यहाँ पे भी गवर्नर करेगा अपॉइंट। यहाँ पे सिविल रिलेटेड मैटर्स होते हैं, यहाँ पे आपके क्रिमिनल रिलेटेड मैटर्स होते हैं। डेप्यूटी कमिश्नर और डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर के एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शंस भी, अ, करता है कौन, डिस्ट्रिक्ट जज। यहाँ पे कोई ऐसे फंक्शंस नहीं करता है। आगे बढ़ो, आ जाओ बेटा इंपॉर्टेंट पे। लोक अदालत मतलब क्या होता है लोक अदालत का? लोक अदालत बेटा इंपॉर्टेंट हो जाती है, क्यों? क्योंकि ये पीपल्स कोर्ट है, मतलब, आ, उससे, उसके लिटरल मतलब से समझो, it is the people's court, ठीक है, इट इज पीपल्स कोर्ट, लोक अदालत इज पीपल्स कोर्ट। और साथ ही साथ ये डिस्प्यूट रेजोल्यूशन कोर्ट होती है, it is a dispute resolution, ठीक है। पब्लिक इंटरेस्ट में बेटा लोक अदालत सुनी है कि नहीं कभी? पीपल्स कोर्ट होती है, ठीक है।
ये जो होता है बेटा, यहाँ पे फीस और अगर लॉ की बात करो, यहाँ पे एक्ट की बात करो, तो यहाँ पे जितने भी स्टेट्स हैं, अथॉरिटीज हैं, उनको बोला गया है सारे स्टेट्स को, all states are required to set up, to set up Lok Adalat. Clear है? ये कौन है जानते हैं कोई बच्चे? जानते हैं कोई बच्चे? लीगल सर्विस अथॉरिटी एक्ट क्या है याद रखना, लीगल सर्विसेज अथॉरिटीज एक्ट 1987। कौन है इनको कोई जानता है बेटा? इनके बारे में बताओ पहले, ये कौन है? He is the father of Lok Adalat. Justice, justice कोई नहीं जानता है, कोई भी नहीं जानता है इनको। माई अंकल, काश ये मेरे भी अंकल होते हैं। जस्टिस पी एन भगवती हैं ये। पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन में भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है इनका। सुना है कभी नाम सुना है? अच्छा ये बता दो, कभी नाम सुना है इनका? इंसान है, नो, जस्टिस पी एन भगवती। ऐसे नहीं बोलते हैं यार बेटा, ऐसे नहीं बोलते हैं। आ जाओ पर्पस देख लेते हैं, पर्पस देख लेते हैं लोक अदालत का। इंपॉर्टेंट है, फंस जाएगा। लीगल एड प्रोवाइड करेंगे, क्विक जस्टिस प्रोवाइड करेंगे। क्या? Provide legal aid, quick justice, legal aid and quick justice. Relieve the court with backlog, जो तुम लोग ने क्रिएट करा है, बैकलॉग ऑफ केसेस क्लियर करने में मदद करता है लोक अदालत। नॉर्मल केसेस जो हैं वो सब डील कर लेगा, तो जो भरते जा रहे हैं केस वो तो बच जाएंगे। ये जो तुम लोग ने बैकलॉग करके रखा है ये पूरा क्लियर करता है। हाई कॉस्ट और एक्सपेंस को बचाने में मदद करता है। हाई कॉस्ट एंड एक्सपेंडिचर ये बता, बचाने में, पैसा खर्चा करने बचाने में मदद करता है। क्या? लोक अदालत। क्लियर है? तो यहां पे एक तो परमानेंट लोक अदालत के बारे में पढ़ना है कि नहीं पढ़ना है, ये बता दो। परमानेंट लोक अदालत के बारे में पढ़ना है कि नहीं पढ़ना है?
पढ़ना हो तो बताओ। Section 22 B of legal service authorities act इसके बारे में बात करता है 1987। परमानेंट लोक अदालत, परमानेंट लोक अदालत बेटा इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। अब इसमें क्या होता है, इसमें बेसिकली यहाँ पे परमानेंट लोक अदालत का सेटअप होता है, जैसे कि अच्छा नो कह रहे हैं बच्चे, ठीक है ठीक है, नहीं पढ़ना है तो कोई बात ही नहीं। इस तरह की बेटा देखो मोबाइल लोक अदालत भी सेटअप हुई है, नो कह रहे हैं बच्चे ना, ठीक है। तो ये हो गया मोबाइल लोक अदालत। ऐसे मूविंग वैन्स में आपके डिस्प्यूट रेजोल्यूशन मैकेनिज्म बहुत इजीली अवेलेबल है। चलो वर्किंग ऑफ लोक अदालत कौन कौन होता है, जजेस होते हैं, लॉ ग्रेजुएट्स होते हैं, यहाँ पे पब्लिक वर्कर्स होते हैं जो काम करते हैं। ये जो जजेस होते हैं लोक अदालत के, ये कंसिलिएटर्स होते हैं, ठीक है। लीगल एड कमिटीज होती हैं, सोशल एक्शन ग्रुप्स होते हैं जो इसमें मदद करते हैं। कॉम्प्रोमाइज और अग्रीमेंट जो है ये कोशिश करते हैं कि पार्टीज जो है कॉम्प्रोमाइज पे आ जाएं। पहली लोक अदालत कहाँ पे हुई थी? जूनागढ़ इन गुजरात, मार्च 14 1982, जूनागढ़ गुजरात, याद रखियो। क्लियर, खत्म कहानी, आ जाओ। ये जस्टिस, अ, पी एन भगवती का स्टेटमेंट है कि government alone will never be able to do it, it is only the people themselves who must utilize law for the purpose of bringing justice at the doorstep of large masses of your country. तो इसी ब्यूटीफुल कोट के साथ ये सेशन का आई थिंक एंड होने वाला है, एंड हो ही गया है, ठीक है, सेशन का एंड होने वाला है। पाँचों चैप्टर कवर हो गए हैं बेटा, पाँचों चैप्टर कवर हो गए हैं, हम लोगों ने पाँचों चैप्टर कवर कर लिए हैं और आई थिंक बढ़िया ही सेशन रहा है। अब बताओ कुछ बात बात करनी है कि चला जाए? इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भूल गई, इंपॉर्टेंट चैप्टर्स भूल गई। आ जाओ इंपॉर्टेंट चैप्टर्स देखते हैं बच्चों। इंपॉर्टेंट चैप्टर्स में सबसे पहले, सबसे पहला इंपॉर्टेंट चैप्टर जो है आपका History पार्ट में। History पार्ट में जल्दी से आप पहले हमें कमेंट सेक्शन में रिप्लाई इस चीज का करो कि आप फर्स्ट चैप्टर से लेकर के फिफ्थ चैप्टर तक की first war of independence, growth of nationalism, first phase of Indian national movement. एक बात रुको, एक बात करते हैं, काम करते हैं, इस तरह से करते हैं ना, इजी वे में। ये हो गया इधर और ये हो गया इधर। अब आ जाओ, अब यहाँ पे बेटा थोड़ा सा वहां पे एडजस्टमेंट कर रही थी। अब देखो चैप्टर्स की बात करी जाए, इंपॉर्टेंट चैप्टर्स, अब यहाँ पे ये बता दो, सिर्फ सिर्फ History की बात करूं कि सिर्फ Civics की बात करूं या दोनों को मिक्स करके बता दूं? जल्दी से बता दो कमेंट सेक्शन में, बता दो जल्दी से। कोल्ड वॉर ओवरव्यू कल करवा दिया है परसों मैंने, जल्दी से बताओ पहले इसके बारे में बताओ। दोनों मिक्स, ठीक है, आ जाओ। History आ जाओ पहले इधर और Civics आ जाओ इधर, ठीक है। अब इसमें जो फर्स्ट मतलब एक से पांच जो चैप्टर हैं, मतलब फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस अट्ठारह सौ सत्तावन, ये हो गया एक, फिर ग्रोथ ऑफ नेशनलिज्म जी ओ एन, फिर फर्स्ट फेज, फिर सेकंड फेज और फिर आपका मुस्लिम लीग। इसमें से श्योर शॉट एक लॉन्ग आंसर आ रहा है, ठीक है। वन लॉन्ग तो आ ही रहा है, वन लॉन्ग शॉर्ट भी, शॉर्ट भी मान लो। इतना समझ में आया कि नहीं? एक तो ये हो गया। उसके बाद जो एमजी वाला जो एरा है, जो एमजी का एरा है ना, मतलब छह से नौ, छह से नौ, छह से नौ में बेटा आराम से सवाल बनेंगे। ये चैप्टर्स मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर्स आप वन टू फाइव लो, उसके बाद सिक्स टू नाइन, ठीक है, सिक्स टू नाइन उसके बाद इंपॉर्टेंट होते हैं, इक्वली इंपॉर्टेंस, इनका इक्वल इंपॉर्टेंस है, इनका इक्वल इंपॉर्टेंस है, इन दोनों का इक्वल इंपॉर्टेंस है। तुम शुरुआत इससे करना बच्चों, तुम शुरुआत एक से नौ, एक से नौ करो, एक से नौ पहले, फर्स्ट एक से नौ, उसके बाद तुम, क्योंकि सवाल बनने हैं तुम्हारे कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड से भी सवाल बनने हैं, इसीलिए तुम कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड को बार बार रिवाइज कर सकते हो, लेकिन पहले ये कर लो क्योंकि इसमें पॉइंट वाइज तैयारी करनी है। उसमें क्या है, कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड में कहानी है, ये हुआ तो वो हुआ तो ये हुआ, फिर यूं। अच्छा हाँ, जो तुम्हारे ये चैप्टर्स है ना, तेरह चौदह पंद्रह, जो तेरह चौदह पंद्रह है, इसमें से भी सवाल बनेगा और लॉन्ग ही बन जाए, कोई भरोसा नहीं लॉन्ग बन जाए। एक तो ये भी इंपॉर्टेंट हो रहा है, ठीक है। Civics में, Civics में आई थिंक मेरे according union parliament, union parliament से बन जाएगा, ठीक है, यूनियन पार्लियामेंट से पा जाओगे सवाल। हाँ यूनेस्को है बेटा, सभी इंपॉर्टेंट है। नहीं तुम इस तरह से अगर तुम पूरा स्ट्रैटेजी बना के करोगे तो ज्यादा इजी हो जाएगा, ठीक है। एक तो ये बात हो गई। उसके बाद यूनियन पार्लियामेंट के बाद तुम तैयार करना सुप्रीम कोर्ट को, तुम सुप्रीम कोर्ट को तैयार करना, उसके बाद तुम प्रेसिडेंट को करना, प्रेसिडेंट वीपी को करना, उसके बाद तुम पीएम सीओएम को करना, ठीक है, और उसके बाद तुम ये करना हाई कोर्ट और ये वाला जो कोर्ट है सबऑर्डिनेट कोर्ट का। आई समझ में? समझ में आ गई? एमसीक्यूज के लिए सब पढ़ना पड़ेगा, एब्सोल्युटली करेक्ट एलन। मैंने तुम्हें सीक्वेंस बताया है, सीक्वेंस बताया है कि इस तरह से करो। शुरुआत ये दोनों, ये दोनों सबसे ज्यादा नंबर पाए, पाओगे, सबसे ज्यादा नंबर इसी में से मिल जाएंगे तुम्हें। शॉर्ट भी इससे आएगा, लॉन्ग भी इससे आएगा, तो नंबर मिल जाएंगे। आई समझ में? तो ये हो गई कहानी तुम्हारी। और इसी के साथ बेटा, इसी के साथ ये सेशन कंप्लीट होता है बेटा। होपफुली मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, और wishing you all the very best for your exams. History, civics बहुत बढ़िया करो, इनफैक्ट सारे ही पेपर धुआं धुआं कर दो। एक सेकेंड, तो, अ, बेटा इनफैक्ट सारे ही आपके सब्जेक्ट बढ़िया तरीके से हो जाएं, होपफुली बहुत ही धमाकेदार एग्जाम्स हों आपके। Wishing you all the very best and, uh, see you soon guys, take care and.